सर फाइनल अकाउंट वही जो की आपको 11th class से बोला जाता था कर बनाने को वही फाइनल अकाउंट है सर इसमें कोई फरक नहीं है बस आप थोड़ा सा आप concentrate करके देखेंगे न इसमें सर वहां पर तीन चीज़े बना गरती तो यहां पर सिर्फ बनेगा एक statement statement of profit and loss एक तो यह बनेगा सर यह क्या है statement of profit and loss ओल्ड बाते पुराने टाइम पे ओल्ड टाइम पे इसका मतलब सर हुआ करता था पुराने टाइम पे एक trading बनाते थे याद है और एक बनाते थे P&L लेकिन अब modern जमाना आगया है और financial statement वो जो यह trading और P&L बनाया करते थे यह बनाया करते थे अकेले वेक्ति का अकेला वेक्ति है वो अपना भई है trading और P&L बना के काम खतम अब अकेले वेक्ति का काम नहीं समानला आपको अब किसका काम संभालना है सर कमपनी का काम संभालना है अगर कमपनी का काम ही आपको संभालना है तो उसके लिए थोड़ा से स्पेसिफिक और कमपनी लौ के रूल को फॉलो करना पड़ेगा हमें सर company law के rule में बोलता है कि यह trading और P&L अब ना बनाया जाए अब क्या बनाएंगे statement यानि इन दोनों को merge करके यह बन गया है और कुछ ऐसी बात रही है खर्चे वही है wages, salary और income भी वही है sales वगरा चीज़ है बस एक specific और एक बनाएंगे सर balance sheet सर balance sheet जैसे पहले बनाते थे वैसे ही बनाने के जी हाँ balance sheet तो वही है बस style change हो गया अब यह balance sheet को define किया गया है as schedule number 3 में और schedule number 3 के part 1 में बताया गया है यह part 1 में कि कैसे balance sheet बनाया जाएगा mcq में क्योंकि last time पे मैं बोलू ना तो on earth का paper देखना कम से कम 30-35 number का mcq पूछ लिया गया था 30-35 number का और इस chapter का full flies question ना पूछ के यह सब पूछ लिया कि balance sheet बताओ कि schedule में बनता है इसको हम profit है wages कौन से account में डालेंगे तो specific तो अगर starting से आप ध्यान से बातों को सुनोगे तो बहुत आसान mcq आने वाला है balance sheet जो बनाएंगे as per rule बनाएंगे sir ऐसे नहीं बनाएंगे हम साधारन balance sheet नहीं बनाएंगे as per rule sir as per rule के मतलब जो rule के अंदर given है sir कहा गीवन है rule में यह given है sir rule के companies act में company act के अंदर और sir company act में कहाँ पे sir company act के schedule number 3 में बताया गया है कि balance sheet इस तरीके से बनाना है तो sir कोई नया तरीका है कि नहीं कोई नया तरीका नहीं हम एक एक करके सीखेंगे पहले तो हम format को बड़े detail में समझेंगे हाला कि हमें ज्यादा से ज्यादा आज का time मान के चलो format में निकल जाएगा हम detail में पहले format सीखेंगे ठीक है तो चलिए sir आप देखें आपके सामने एक balance sheet बना रहा हूँ है और ये balance sheet आपका वही पुराने वाला balance sheet है sir ये देखें वही पुराना balance sheet है sir अगर आप ध्यान से देखें न तो मैं समझाने की कोशिस करता हूँ आपको balance sheet इस side में देखें liability है इस side में क्या है liability और इस side में क्या है assets यही तो बनाते थे पहले भी balance sheet इस assets liability वैसे ही है इसका थोड़ा format change किया जाए तो format जब change करने का time आया ना तो उन्होंने पता है कैसे format change किया balance sheet में सबसे पहले हमें balance sheet ही सीखना पड़ेगा although पहले pndl तो हमें बहुत छोटा सा होता है बाद में सीखेंगे पहले हम balance sheet देखेंगे तो उन्होंने क्या कहा कि अब जो balance sheet बनेगे ना भाई साब कैसे बनेगे जो ये वाला assets है ना इस assets को अब यहां लिया उठा क्या बस मतलब इतना सा काम वह अब नहीं में बिल्कुल हाँ अब जो balance sheet बनेगा वो assets क्या करो जो इस side assets होता था उस assets को नीचे रख दो बाकी जो totaling workling का process चल रहा था वो तो चलता ही रहेगा तो अब balance sheet और पुराने balance sheet में कोई फरक नहीं है हाँ style का फरक है कहीं आप बोलो सर जब कोई फरक नहीं है तो क्या हम पुराने तरीके से कर सकते हैं नहीं नहीं शडियूल 3 ऐसे इजाजत ही नहीं देता कि हमें करें तो हमारा जो था जो एसे इस side था वह assets के side आ उठके नीचे आ गया और थोड़ा हम conservative और थोड़ा specific हो चले हैं क्योंकि पहले के time पे अगर मैं बात करूं आपके सामने यह balance sheet है मैं थोड़ा detail में भी जाओंगा मैं पूरा बनाओंगा although अभी सर्फ मैं आपको समझा रहा हूं एक हिंट दे रहा हूं ताकि आपके दिमाग में जाए कि कैसे क्या करेंगे जैसे मान लो यहां पे लिखा हुआ अगर मैंने पांच लाक रुपए लिख दिया तो यहां पे यह define करना बड़ा ही मुश्किल हुआ करता था कि यह equity share capital है के preference share capital है के हमारा क्या है यह मतलब कि clear नहीं होता था authorized capital है और पहले हमें करने की अवश्कता भी नहीं पढ़ती थी क्योंकि इक्यूटी प्रफरेंस होता ही नहीं था स्रिफ only क्या हुआ करता था capital बस और थोड़ा specific बार्वी class में हुए तो वहां पर partner's का capital अलग अलग हो जाता था एक्स का अलग वाई का अलग आप यहां पर number of आपको proper class note provide करूंगा इन सब चीजों कि इसमें घबराने आली कोई बात नहीं है तो सर चलिए यानि सर balance sheet का पहले balance sheet का जो format है balance sheet का role है पहले क्या हुआ करता था अब क्या होता है बस यह आपके दिमाग में थोड़ा सा understanding करवाना था ठीक है अब मैं balance sheet बनाने जा रहा हूं हलाकि यह बना हुआ है लेकिन इसमें मजा नहीं आता मुझे जब तक मैं खुद हाथ से ना बना लू तो फिर बढ़िया नहीं लगता मुझे ठीक तो मैं balance sheet बनाने जा रहा हूं अब balance sheet वैसे ही बनाएंगे जैसे पहले बनाते थे और इन बातों को आप जो मैं यहां पर लिख रहा हूं इन बातों को ध्यान से सुनिएगा और इसको apply भी करिएगा because of जब मैं question दूंगा balance sheet का जब हम सवाल करने आएंगे practical problem तो आपको यही format exactly exam में follow करना है अपनी मनमानी नहीं चलानी बस आपको यहां पर लिख लिखा जाएगा amount यहां पर लिखा जाएगा particular और 12 में आप लोगों ने याद किया इसको और उपर लिखा जाएगा balance sheet और नीचे लिखा जाता है as, at और जो so and date होगा यह सब डालना है नहीं तो इसके marks कट जाएंगे चलिए सर बनाना start करते हैं इसके अंदर जो roman में one आएगा one यानि balance sheet को दो हिस्से में बाटा गया है सर अगर मैं balance sheet की बात करूँ तो balance sheet को दो हिस्से में बाटा गया है वो आप भी जानते हो एक किसमें एक liability में और एक assets में तो यहां पे भी इसको one number roman में दे दिया जाता है और इसको two number दे दिया जाता है रोमन में देखा जाए तो तो roman में one यहां पे लिखेंगे थोड़ा specific equity equity and liability मैं थोड़ा short form भी use करूँगा इसके अंदर में heading आएगा यह होगे हमारा side that is क्या है यह है side मैं लिख भी देता हूं यह side है दो ही side तो होते है वैलेंशेट में इसके अंदर number one से चालोगा क्या है sir share holder fund पहला point अब इसके अंदर बड़े सारे point आते है shareholder fund की बात कर लिया अपने तो इसके अंदर क्या क्या आएगा sir अब यहां पर A B और C ऐसे चलना है तो पहला आएगा share capital क्या आएगा sir share capital फिर आएगा reserve and surplus reserve and surplus और फिर आएगा आपका शेयर वारेंट शेयर वारेंट अब आजाएंगे number two पर सर नंबर टू पर शेयर अप्लिकेशन शेयर अप्लिकेशन पेंडिंग ओन अलॉट्मेंट जिसका कभी यूज ही नहीं होना sir पेंडिंग pending allotment कभी यूज नहीं होगा इसका number three मैं इस वाली balance sheet में उन्हीं बातों को incorporate करूँगा जिसमें हमारे सवाल के अंदर यूज होने वाला है कुछ बाते जैसे कि ये मैंने लिख दिया share application मनी pending on allotment ये यूज ही नहीं होना कभी सवाल में कभी नहीं होना यूज फिर भी मैंने लिख दिया है number three long term liability long term liability नहीं long term borrowing long term sorry मैंने long term गलत सब दिस्तमाल कर लिया known current liability known current liability के अंदर भी सब हेडिंग आएंगी जैसे ए पार्ट लॉंग टर्म बोरोइंग लॉंग टर्म बोरोइंग पी पार्ट में आएगा हमारा other long term हर किसी में क्या क्या आएगा specific wise भी देखेंगे ऐसा नहीं कि सर्फ हम लिखे जा रहे हैं इसके बाद अगले point की हम बात करें number four तो number four पे जो आएगा वो आएगा current current liability current liability के बहुत important रहता है इसके अंदर क्या आएगा पहला point पहला आएगा हमारा short term borrowing बच्चों की न एक complaint रहती है इसमें chapter में के सर इतना सारा याद कैसे करेंगा है मैं नहीं कहता याद करने जो सवाल कहता हूँ आप देख देख के कर लिजिए जो सवाल को दो से तीन सवाल करेंगे याद खुद बखुद हो जाएगा आपको याद करने की कुछ जुरत ही नहीं पढ़ना long term borrowing बी पार्ट होता है हमारा trade पेबल देखो मैंने भी तो याद नहीं किया आपको पढ़ाते पढ़ाते याद हो गया मिरको C पार्ट होगा हमारा other current liability D पार्ट हो जाएगा हमारा short term provision और here यहाँ पे आजाएगा finally total यहाँ पे क्या आजाएगा finally total sir balance sheet खतम नहीं नहीं अभी तो balance sheet का सिर्फ एक ही पार्ट किया है हमने अब यहाँ पे amount आएगा note में क्या आएगा note के अंदर share capital मैंने लिख दिया मान लेते हैं 500 करोड तो अगर मैंने 500 करोड amount लिखा तो यहाँ पे ना मन के अंदर बहुत सारे doubt रह गए sir मन में कैसे doubt रह के पहली बात sir 500 करोड में equity कितना है sir preference कितना है sir for feature भी होगा क्या calls in area भी होगा क्या calls in advance भी होगा क्या बड़े सारे questions है मन के अंदर इसका जवाब अगर आपको चाहिए तो मैं इसको detailing में करूँगा note number one में sir reserve and surplus में भी खूब सारे point आते हैं क्या क्या आते है general reserve है capital reserve है DRR है CRR है बड़े सारे reserve है तो sir क्या क्या हो सकता है उसको जानकारी के लिए हम बनाएंगे note number two share warrant क्या होता है हम एक एक करके समझते जाएंगे और करते भी जाएंगे share warrant का कोई note नहीं होता मैं भी पूरा समझाऊँगा इसको एक एक करके ठीक है जब मैं इनके noting को explaining पर आऊँगा तो समझाऊँगा इसके लिए भी कोई note नाज मेंगा इसके लिए note number 3 होगा इसके लिए note number 4 इसकी detail जाननी है note number 5, 6, 7, 8 यानि liability के अंदर note number 8 है लेकिन मैं आपको एक बात clear कर दू ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको note 8 के 8 बनाने पड़ेंगे हो सकते हैं आपको दो ही note बनाने पड़े possibility है ऐसा यानि ये जो हम format कर रहे हैं न ये format maximum है maximum इससे बाहर examiner नहीं पूछेगा इतना maximum लेके चलूँगा मैं तो आप ये नहीं समझे के सर इतना सारा कैसे करेंगे maximum करा रहे हैं भाई ये सारा थोड़ी ना पूछ लेगा examiner इसमें से कुछ एक point पूछा जाएगा आपसे बस और कोई घबरानी की बात है ही नहीं जब आप practice करोगे तो आप दूसरे को सिखा दोगे ये तो चलिए सर यहाँ फिर से note और यहाँ amount और इधर particular हाला कि ये वाला point आप noting करने बैठोगे ना जब घर पे तो मैंने हाला की इधर किया लेकिन ये point इसी के नीचे जाएगा इस बात का ध्यान रखना ऐसा नहीं के यहीं करोगे ये point कहा जाएगा सर नीचे जाएगा इस बात का बहुत ध्यान रखना है मैं last में बता भी पार्ट आगया सब दूसरा पार्ट क्या आगया सद दूसरा पार्ट आ घया हमारा by एसिट एसिट के अंदर अब पॉइंट नमबर वन देखो पहले यह आए न है रोमन में दूसरा पार्ट है दूसरा है तो 2 आएगा रोमन में इसके बाद फिर से हमारा स्टार्ट हो जाएगा 1, 2, 3, 4 नॉर्मल स्टार्ट हो जाएगा नोन करेंट में आएगा बच्चे कह रहे हैं सर लॉंग ट्रम प्रोविजन भी लिख देते हैं लेकिन मैंने कहा कि जिस चीज का यूज होगा मैं वही चीज यहाँ पर लिखूँगा अगर आप कह रहे हो सर लॉंग ट्रम प्रोविजन को दरसा दिया जाए तो और डैफिनेटली फिर मैं आपकी बात मान लेता हूं और low मैं दिखा देता हूं long term यह लो कि पाट कर देते हैं चली आपकी बात मान ले है लूंग ट्रम लॉंग ट्रंड प्रोविजन सर इसके लिए नोट ही बना देते हैं हटाओ कहां नहीं आपके लिए आपने बोल दिया जब तब के लिए नोट बनाई देते हैं पांच छे साथ आठ नो ठीक है पुछ चलिए अब इसके अंदर एसेट्स में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन बन जाता है एसेट्स में कॉम्प्लिकेशन क्या बनता है जो फिक्स एसेट्स है ना मैं चीजों को समझाऊंगा अभी बहुत बच्चे एसेट्स में जो हमारा नोन करेंट एसेट्स है इसको ना कुछ ज़्यादा पार्टों में तोड़ दिया गया है इसके अंदर बेसिकली एक आता है फिक्स एसेट्स और एक आता है हमारा फिक्स एसेट्स और फिक्स एसेट्स को भी स्पेसिफिक किया गया है ऑर उसके अलावा जो फिक्स एसेट्स है उसको अलग रखा गया है अदर फिक्स एसेट्स को यानि सर यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो ये वाला जो heading चल रहा है न मैं अगर आपको बताओ तो ये होता है हमारा main head और उसके बाद क्या होता है sub head लेकिन यहाँ पे कहानी उल्टा है ये तो main head है लेकिन इसके बाद जो होता sub head ठीक है सर ये sub head है लेकिन उसके अंदर भी कुछ point आगे तो यहाँ पे sub sub head भी बन जाता है तो इसी चीज को मैं समझा रहा था यानि fix assets में सबसे पहले हमारा आएगा a point a point आएगा हमारा fix assets अब fix assets के अंदर भी काफी सारे points आ जाते हैं जैसे क्या सर fix assets के अंदर आ जाएंगे आपके रॉमन में one ऐसे डाल देते हैं one क्या जाएगा property प्रॉपर्टी प्लांट एंड एक्क्यूप्मेंट प्रॉपर्टी प्लांट एंड एक्क्यूप्मेंट इसको short form में मैं बोलूँगा पी पी ए आगे से नमबर दो इंटेंजिबल एसेट्स intangible assets इसके बाद नमबर तीन working capital working capital under development under development सर ये वाला किसी काम का नहीं है लिखिन फिर भी मैं लिख रहा हूं चौथा intangible assets under development और हाला कि आपके किताब में पूरा format गीवन है सर पूरा format बिलकुल हाँ पूरा format सही सुन रहे हो आप इसके बाद आ जाएंगे हम बी पार्ट पर बी पार्ट क्या होगा हमारा लॉंग ट्रम इंवेस्मेंट यानि नोन करेंट इंवेस्मेंट नोन करेंट इंवेस्मेंट इसके बाद सी पार्ट क्या होगा अधर अधर एक तो हमारा लॉन एन एडवांस भी होगा अधर नोन करेंट इसमें इसेट साइड में बड़ा स्पेसिफिक रहता है बहुत कम चीज़े रहती है इसेट साइड में और इसेट साइड में देखा जाए इतने कम चीज़े हैं जिसमें कि आपको बस लगेगा हाँ ठीक है भाई कर दे और इसमें मैं देखोगे तो डैफर टेक्स नहीं डाल रहा मैं और कुछ चीज़े मैं नहीं डाल रहा इसको सी के जगह है ये लास्ट करेंगे दी बस मैं वही देख रहा था कि यहां पर ऊपर है या नीचे है ती में लॉंग टर्म लोन एंड एडवांस लॉंग टर्म लोन एडवांस जी एसेट साइड खतम कौन साइसेट्स खतम हुआ हमारा समझ मैं भी बात इसमें से जो काम की चीज़ है वो भी बताई दो सरा क्योंकि इतना सारा लिख तो दिया तो मैं काम की चीज़ों पर टिक लगा देता हूँ बाकी ये सब काम का नहीं है एक इन्वेस्मेंट काम का आ जाता है आँगा तो ये नोट नमबर 9 के बाद ना इधर continue चलने वाला है सर 9 के बाद इसको देंगे हम नमबर 10 इसको 11 इसके लिए कोई नोट नहीं है इसके लिए 12 इसके लिए 13 इसके लिए दे देते हैं चलो 14 ठीक है अगला पॉइंट आएगा हमारा current assets ये simple है current assets मैं चाहता था आपको दिखा भी सकता था ये सर क्या दिखाते हैं बना बनाया दिखाती है लेकिन उसमें मजा नहीं आता ना मैं हर बाते इतनी बाते कहां कर पाता है उसमें तो बोलता देखो ऐसे ये होता है ऐसे ही होता है तो पहले से बुक में पता है आपको ताइम लगेगा लेकिन ठीक है A पार्ट आजाएगा हमारा Short Term Investment B पार्ट आजाएगा Inventories C पार्ट आजाएगा Trade Receivable D पार्ट आजाएगा Cash And Cash Equivalent और सर E पार्ट आजाता है हमारा Other यह Short Term Loan And Advance और D पार्ट E F पार्ट लास्ट Other Current Acid चलिए सर सर इसके लिए भी लिख दो नम्बरिंग बिल्कुल नम्बरिंग आपको पता है कंटीनिव जाएगा 14 के बाद यह क्या होगा 15 के बाद 16 17 18 14 15 16 17 18 19 20 यानि 20 नोट बनेंगे आप इस चेप्टर को बड़े आसानी से कर पाओगे जब आप इनके नेचर को और समझोगे जैसे मान लो किसी सवाल के अंदर नोन करेंट इन्वेस्मेंट ही नहीं तो आप लॉंग टरम लाइबलिटी को 12 नमबर दोगे ऐसा नहीं कि जिसके आगे जो नोट पड़ी आप वही रहेगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अब हम इसको समझते हैं कि सर आपको नोटिंग कैसे करना है इसको आपको नोटिंग कैसे करना है भी दिखाते हैं आपको जी सर नोटिंग ऐसे ही करना है बिल्कुल हाँ अभी बताते हैं ये हमारा है उस टेम तो मैं लिख रहा था ये देखिए ये वाला जो पॉर्सन है न आ जाओ भई नीचे मैं बताना चाहता हूँ आपको नोट कैसे करना बहुत बच्चे समझ गए लेकिन कुछ बच्चे नहीं समझ रहे होंगे उनके लिए यह यह ऐसे नोट करना और यहां लाइनिंग नहीं आएगा यह नीचे जाता रहेगा एकी लाइन में जैसे 9 के बाद 10 11 12 13 इस बात का ध्यान रखना जो नोटिंग करना है नोटिंग इसी फॉर्मेट में करना सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने साइड साइड में किया लेकिन नोटिंग उसी फॉर्मेट में करना बहुत सारे 19 और 20 अब कुछ बच्चों का मानना होता है सर यह नोटिंग करके क्या लिखा हुआ ही है जो बच्चे कहते हैं सर इसे नोट करें ना करें लिखा हुआ ही है वो हर बार यही बोलते हैं कि सर इसके सवाल नहीं होंगे हमारे बसकी बात नहीं है क्योंकि उसने पहले ही गलती क कर दी कि यह मानों लिया कि लिखा हुआ है आप अभी से लिखोगे तो लिखने से क्या होग आपको lasty Z ins.com और click अपरेंड मेड में था पता होगा क्यूंकि अभी सर्फ यह बात खत्म फ़े तो बैलinh सीट भी खत्म नहीं तो दिखान नोट पर आते हैं सर बैलिंस चीट में पहला नोट कौन सा इसा शेयर कैपिटल का चल यह सर आ जाईए शेयर कैपिटल का नोट इसको भी मिटा देते हैं वैसे मैंने समझाने के लिए करा था एक एक करके समझेंगे एक दम साफ साफ नोट करना है नीट एंड क्लीन काफी बच्चे काम करके भेजते हैं इतना गंदा गंदा लिख देते हैं क्या बोलू मैं और फिर बोलते हैं सर प्लीज चेक कर दो यह नोट नमबर वन बनाने जा रहे हैं सर किसका है नोट नमबर वन शेयर कापिटल शेयर कापिटल ठीक है सर कैसे बनेगा सबसे पहले लिखोगे यहां पर ऑथराइज कापिटल authorized capital authorized capital के अंदर क्या क्या आएगा इसके अंदर नीचे लिखा जो जाता है वो लिखा जाता है equity share capital और अगर preference share capital है तो वो सर कितने रुपे का each है और number लिखा जाता है सर number मतलब 1000, 1000, 1000, 1000, दोनों को multiply कर दिया जाता है same कहानी यहीं पे repeat हो जानी है same कहानी यहाँ पे भी repeat हो जानी है ठीक है और finally यह amount इधर लिख देते है और authorized capital का कोई काम नहीं है सरफ इसको यहाँ पैसे करके just total करके छोड़ दो बस और कोई काम नहीं है इसका यहीं totally रहता है यह इवन दो यह total जाएगा भी नहीं कहीं आगे point पे जाएंगे हम लिखेंगे issued issued आगे point पे लिखेंगे हम issued and subscribe capital Sir issued and subscribe capital क्या करने वाल एंसर इसमें इसमें equity share capital इसमें preference share capital जो भी आपका each amount है each amount और into में जो भी एक number है हमारा less कर देते हैं Sir यहां से अगर कोई false in area है और add कर देते हैं यहां पे होगा नहीं मैं बता रहा हूँ share for feature सर इनको अब totaling करेंगे इसका total यहां इसका total यहां और यह साहब तो minus होगा और यह हमारा plus होगा जो इसका total निकल के आएगा माल लेते हैं हमारा इसका total आया 5 करोड़ यह 5 करोड़ रुपे यहां दिखाना है हमने यानि इसका total पीछे जाएगा सीदिसी बात है चलिए सर नोट नमबर टू सबसे important इस chapter की जान नोट टू बच्चा इसी chapter कुछ जो बोलता है ने सर थोड़ा confusion है बस एक ही chapter एक ही note उसके मुह से निकलता है सर बस note टू समझा दो इसलिए मैंने note टू के उपर तीन-चार सवाल अलग से बना रखे हैं आपको कराने के लिए और नए वाले 10 एर में डाल भी दिये है और इस पे से मजे की बात सरिफ note नमबर टू में से साथ नमबर का सवाल आ गया था बस note नमबर टू बना दो तुम पिछली बार देखना मैंने paper solution करके डाला हुआ है जिनके पास 10 एर हो का तो उसमें बोला गया सरिफ note टू बना दी दिया और कुछ मत बनाई है और साथ नमबर का सवाल पूछ लिया हम नए वाला भी इस वीक में आपको market में मिल जाएगा वैसे आ चुका है क्योंकि मैंने जितनी correction लगा नहीं थी आपके 10 एर के अंदर लगा दी है और यह हिंदी में भी बना रहे हैं इस बार हिंदी का भी आ रहा है आप लोगा 10 एर तर नोट नमबर जिसका हिंदी में देना हिंदी में देंगे रिजर्व एंड सर प्लस ध्यान रखिएगा नोट क्या है हमारा रिजर्व एंड सर प्लस थोड़ा नीचे कर देते हैं बच्चों को दिखेगा नहीं थोड़ा नीचे कर देते हैं दिखेगा नहीं सर सलेवस में valuation and banking company हटा दिया इस बार बिलकुल इस बार banking company और नहीं है मैंने जान भूझ के छोड़ दिया यहाँ पर डैस टेक्स रहत कि बच्चे बता रहे हैं सर विज्वल नहीं है अभी करा देते हैं विज्वल और एक बच्चे ने तो क्या करा कार्थि के सर इस ओफ शेर कंप्लीट कर गए फाइनल अकांट बिल्कुल आ सकते हो कार्थि के कोई दिक्कत नहीं है वीजवल नहीं है चलिए थोड़ा नीचे कर देते हैं आपको थोड़ा वीजवल हो जाएगा चलिए ओके सबसे इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट नोट सबसे पहले क्या लिखेंगे सर जर्नल रिजर्ब प्लस एड न्यू जर्नल रिजर्ब यह जब प्रैक्टिकल करेंगे ना तो हमें समझ में आएगा अभी पॉर्मिट भी मैं प्रैक्टिकल के इसाब से बना रहा हूँ कापिटल रिडेम्शन रिजर्ब डिबेंचर रिडेम्शन रिजर्ब सिक्योरिटी प्रैम्यम सिक्योरिटी प्रैम्यम जैनल रिजर्ब को मैं फ्री रिजर्ब भी कह सकता हूँ ध्यान रहे ठीक है इसके बाद शेयर ओप्शन आउटस्टेंडिंग अकाउंट शेयर ओप्शन आउटस्टेंडिंग इस बाद पूछा गया था सवाल में शेयर ओप्शन आउटस्टेंडिंग अकाउंट इसके बाद रिडेम्शन रिजर्ब इसके बाद Revaluation Reserve के बाद क्या हो सकते है Workman Compensation Reserve मैं थोड़ा Short ले लेता हूँ आने रहा रिजर्व ये सारे रिजर्व के नाम लिखना हूं है और सारा नहीं आएगा इसमें से एक ही दो रिजर्व होता है में ली और नहीं होता जादा अब यहाँ पर लेंगे मैं अलग मार्कर से लिख रहा हूँ तो important होगा समझना Last Year Profit Last Year Profit इसमें Add करेंगे Current Year Profit इसमें से माइनस करेंगे Transfer to General Reserve इसमें माइनस करेंगे Dividend और कुछ बच्चों ने अगर पुराना बुक होगा उनके पास तो एक पॉइंट और आता है Dividend के अलावा Corporate Dividend Tax तो वो ना पूझें वो कट चुका है हमारे समेबद से किसी के पास पुरानी किताब होगी तो उसमें देखने को मिलेगा लेकिन वो कट चुका है हमारे समेबद से इस बात का ध्यान रखियेगा इन सभी को M photos Minus Plus करने के बाद finally लिखेंगे यहाँ पे तो आप समझ सकते हो इसके अंदर कुछ नई बाते हैं और नई बाते तब तक नहीं समझ में आएंगे आपको जब तक practical नहीं कर लेते हैं तो ये तो हो गया सर किसका ये हो गया हमारा format reserved sir plus का थोड़ा मैं separate कर देता हूं इसको न चलिए सर चलिए विज्वल होना चीए बाद में हम इसको स्मॉल कर दें note नमबर टू के बाद note नमबर थ्री पहले आप मुझे एक बात बता दीजिए मुझे clear and मिल जाए clarity तो हम आगे बढ़ जाएंगे क्या बात बताना है सर अभी रुखे ncq में पूछा गया था share option outstanding कहा जाएगा बताओ बच्चा घूम के रह गया ये क्या आगया तो आप बताईए सबसे पहले clear है कि note नमबर वन की जानकारी देखनी है तो note नमबर वन में जाना है अगर share capital की जानकारी देखनी है reserve and surplus की जानकारी देखनी है तो कहा जाना है note नमबर तू पे जाना है हर बच्चे को clear है ये point जो मैं अभी तक करा रहा हूं समझ में आ रहा है तो हम आगे बढ़ें नहीं तो किसी को बाद में दिक्कत हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है सर टैनियर में आपके वाले में 7 चेप्टर है जिसमें से 2 चेप्टर नहीं आ रहे हैं कार्तिक मैं बता दूँ आपने पुराने वालन लिया हो शायद देखके बता देंगे सर यहां तक क्लियर है बस बढ़ते जाओ आप आगे पर्टिकुलर अमाउंट आ जाइए अब सर यहां पर इसके लिए नोट नहीं है यह होता क्या है यह होता क्या है इसको समझते है Share Warrant ये Warrant क्या है इसको समझेंगे जिसके लिए Note नहीं है उसको समझना तो जरूरी है न देखे चलिए समझते हैं Share Warrant Sir Share Warrant क्या होता है इसके लिए आपको थोड़ी सी बातों को जानना पड़ेगा हमारे Shares के उपर Share Market के उपर यानि Shares के उपर दो लोगों का Basically Control होता है यानि जो हमारे पास Shares होता है न है Company Page पर दो लोगों का Control होता है किस-किस का होता है एक होता है Company का Company Act का यानि एक Company Law का Control होता है उसके According हमें Rule Follow करना पड़ता है दूसरा किसका सुना है नाम नाम सुना है बिल्कुल से भी सिक्योरिटी एक्सचेंज बोर्ड ओफ इंडिया और इन सभी का ये पता है कि बेसिकली इसके अंडर आता है हमारा NSE सुना है इसके अंदर आता है BSE सुना है Bombay Stock Exchange of India National Stock Exchange of India जिसे शियर बजार कहते है साधारन शब्दों में तो शियर बजार में कैसे काम चलेगा कैसे नहीं चलेगा उसका फैसला करता है से भी और कंपनी क्या फैसला करता है कि किस चीजों को क्या क्या रूल फॉलो करना है अगर आप कंपनी बनाओगे नो तो आपको दोनों की बाते माननी पड़ेगी इंकम टेक्स की भी माननी पड़ते लेकिन अभी फिलाल दो की बात करते हैं तो हम पुरानी बात करे ना बहुत पुरानी बात करे जैसे 1990memne की बात करते हैं कि बहुत पुरानी बात कर रहा हूं मैं यह आपको याद होगा एक मूवी भी थी कौनसे मूवी आई थी हरसट महता के उपर आये था मैं नाम भूल गए कि हड़ सट महता के उपर कोई मूवी आया था भी और दो तिन मूवी बन चुकिया हड़ सट महता जिसने कि अभी तक का उस जवाने में सबसे बड़ा जो उसे क्राइम बोला जाता है जब हमारे देश का परधान मंतरी कॉंग्रेस का नरसिम्बा राव हुआ करते थे वो मूवी में स्कैम 1992 बता भी दिया बच्चों ने उसको आपने देखा है तो मेरा काम आसान हो गया उस फिलम को देखके तो उसके अंदर क्या था शियर पता है कैसे बेचते थे बोली लगाई जाती थी जिस बच्चों ने देखा है एक ऐसा परचा होता था एक परचा था और उस परचे पर नाम लिखवाया करते थे डाइरी में किसको लेना है रिलाइंस का शियर रिलाइंस का शियर रिलाइंस का शियर रिलाइंस का शियर वो लिख दिया करते थे अगर आपको शियर खरीदना है तो आपको पहले वहाँ पर ओर देना पड़ता था फिजीकली जाके पर्चे में फिजिकली जाके पर्चे में उसके बाद यानि आपको शियर अगर 1990 में खरीदना था आपको शियर तो आपके पास कहानी क्या था सर 1990 में आपको अगर शेर खरीदना है If you want to buy अगर आप खरीदना चाहते हो तो आपको physical शेर खरीदना होगा और उसके लिए सबसे पहले आपको सेवी की permission लेनी होगी और company एक्टिक आपको form देगा एक एक form देगा इस form के अंदर भर के देगा बेचने वाला भी और खरीदने वाला भी दोनों signature करेगा क्योंकि बेचने वाला company नहीं होगा बेचने वाला shareholder होगा तो shareholder जैसे मैंने share खरीदा में बेचना चाहता हूँ तो shareholder भी sign करेगा और जो से share खरीदना है वो भी sign करेगा दोनों sign करके ये वाला जो form दिख रहे हैं आपको ये जो दोनों sign करके पता ही क्या करेंगे इस form को जमा करा देते थे वो जाके company के पास और company बोलते थे भाईया रुक जाओ इतनी जल्द बाजी क्या है हम दो से तीन मेने में आपको आराम से बता देंगे और आपके नाम पे share को चड़ा दिया जाएगा company के पास एक ROM हुआ करता था अगर company law पढ़ाओ तो वहाँ पे आता था registered of member और exam में important भी था company के पास ROM हुआ करता था मान लेतने ये A है और B को खरीदना है पहले A का नाम लिखा हुआ है इस register में तो आपका B भाई तेरा share तब तक नहीं हो सकता था B का जब तक company क्या नहीं करती company को एक काम करना पड़ता क्या करना पड़ता यहाँ से इसका नाम मिटा देता और यहाँ पे किसका नाम लिख देता B का तब जाके B इस share का मालिक बनता था और इस process के अंदर खो गया रस्ते में अब B को मिल गया share B सोच रहा है कि share को मैं बेच दू तो not possible के B बेच पाए उसको बेच ही नहीं पाता क्योंकि उस पर तो नाम किसका है A का है और उससे बोलेंगे तू कौन है तो वह B तब तो अधार कार्ड भी नहीं था तब तो क्या था इतने ID प्रूफ भी नहीं लगा करते थे तो भाईया नहीं बिख सकता था एक के सारे signature वगएरा सब कुछ चेक किये जाते थे तब जाके बिखता तो not possible ऐसा possible ही नहीं था फोर्ज का case नहीं होता था लेकिन बहुत लोग fraud कर लेते हैं उसकी बात अलग है अब जब company को हुआ क्या अब company act और saving ने decide किया कि भाईया हम अगर किसी ऐसे व्यक्ति को बोलें कि company के अंदर क्योंकि जितना पैसा आप company के market के अंदर लगा होगे अपनी saving को बचा होगे देखो दो चीजों से economic चलती है आपके saving से चलती है economic जितना ज़्यादा आप saving करोगे न हमें अमेरिका को भी पीछे छोड़ देंगे कर हमने saving करना खर्च करना कम कर दिया saving करना ज़्यादा कर दिया तो कैसे सर दोनों balance होना चाहिए क्योंकि जैसे आप saving करोगे आप पैसे share market में लाओगे अपने double करने के लिए तो आप consume कम करोगे जो हमारा import होता है वो consumption कम हो जाएगा और जैसे company को मिलेगा ना तो company के पास जब धेड सारा पैसा आएगा ना तो companies को spend कर सकती है export कर सकती है नए नए technology से import कर सकती है तो यह पूरा circle चलता है हमारे economic का ठीक है न तो अब से भी बोलती थी आर हम उन लोगों से पैसे नहीं ले पाते हैं जिनके पास 10 दिन के लिए पैसे हैं जिनके पास 20 दिन के लिए है और उसके double हो जाएंगे लेकिन उसको पैसे पता कम मिलेंगे ना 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 बेचते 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 उसको तीन महने का यह procedure follow करना पड़ सकता है तो मोहन मेरी company में पैसे ही नहीं लगाता अगर उसे एक हपते बाद पैसे चाहिए हो तो नहीं लगाएगा कभी भी इसी को देखते वे सेवी ने बोला कि कुछ ऐसा शेर लाओ कुछ ऐसा शेर लाओ जिसके उपर नाम ही ना हो सिर्फ लिख दें कि रुपीज दस अजार रुपे का शेर है बस ये लिख दें इसके उपर नेम क्या हो हो ही ना उसे क्या बोला गया share warrant बोला गया तो यानि sir share warrant का मतलब जिसके उपर नाम नहीं लिखा अब जिसके उपर नाम ही नहीं लिखना तो मैं आपको दे दूँगा तो बिख जाएगा यह आपको tension ही नहीं के मेरे नाम पे छड़े और यह share अगर आपका खो गया तो जिसके पास गया वैसा एकदम note के तरीके से काम करता था आप लोगों ने देखा नहीं होगा share warrant मैं दिखा देता हूँ एक बार आप google करोगे तो दिख जाएगा देखते हैं अगर मुझे मिल पाये तो share warrant share warrant यह देखिए इसके उपर आप ध्यान से देखेंगे ना तो नाम लिखा हुआ ही नहीं है share warrant पे यह format है clear नहीं है यह इतना clear नहीं दिख रहा भाई क्या करें पता नहीं क्या क्या खुल गया छोड़ो हटाओ इधर उदर ले जाता है website तो आज कर तो आप देखेंगे ना google पे आप देखना share certificate ढूणना और share warrant ढूणना तो share warrant पे नाम नहीं लिखा होगा और share certificate पे नाम लिखा होगा तो मुद्दे की बात सर यहां पे देखेंगे आप share capital में वही capital रखा गया जिसके उपर नाम लिखा गया था और share warrant में वह वाला capital रखा गया जिसके उपर नाम नहीं लिखा गया था पार्ट तो share capital का ही है यह पार्ट किसका है हमारा share capital का सर इतनी सारी बाते आपने बता दी इस पे तो exam में बड़ा important है मैं बोलूँगा no important नहीं आएगा आपके question में यह लेकिन आपको पता होना चाहिए के share warrant होता क्या है तो मैंने कहा मैं सारी बातों को discuss करूँगा चाहे exam से related है नहीं है मैं बता जरूर दूँगा है कि इसको आपको याद ही नहीं रखना के share warrant question में कैसे देगा वो नहीं दिया होता कभी भी questions के अंदर नहीं देगा चलिए sir share warrant यानि pending on allotment आप देखिए समझिएगा एक x y z limited company है ठीक है और इसने क्या करा share issue किये जैसे इसने share issue किये public ने क्या करे इसको पैसे दे दिये लेकिन public को ये share capital नहीं दे रहा इसका मतलब public का पैसा जो है वो company के पास पढ़ा हुआ है तो company के लिए क्या है liability क्योंकि share capital में तो तभी जा सकता है जब company इसको share का certificate share capital दे दे बस company ने पैसा receive करा बोला एक देड़ हपते में देंगे तो एक देड़ हपते तक कहा दिखाओगे उसे तो उसको क्या करते हैं हम नॉर्मली दिखा देते हैं share application का पैसा आ गया pending allotment का मतलब अभी उसको देना बाकी है जैसे ही हम दे देंगे तो यहां से घट जाएगा और वो कहां पहुँच जाएगा पता है share capital में कहां पहुँच जाएगा share capital मतलब सर अगर share application pending allotment यहां पे 500 करोड है और अगर हमने issue कर दिया तो यह zero हो जाएगा यह zero हो जाएगा और क्या बन जाएगा यह यहां से पैसा यहां से फ्ट हो जाएगा exam के point of view से no important no important इस पे कोई point नहीं पूछा जाएगा exam के point of view से ठीक है चलिए सर अब आ जाते हैं non current में long term borrowing note number 3 है आ जाएगे long term borrowing note number three long term borrowing sir long term borrowing में क्या आता है number one debenture अब छोटे छोटे note है number two bank loan बस यही चीजें sir number two bank loan बस इतनी चीजें बिल्कुल जी बस note number three किसके लिए था sir other other long term note number three के लाद note number four note number four other long term other long term क्या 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 आएगा सर इसमें इसमें आएगा नंबर वन trade अगर लॉंग ट्रम यहीं आ जाएगा अगर लॉंग ट्रम हुआ तो इसमें sir बस बात खतम trade payable और कुछ नहीं बस एक ही पॉइंट और exam के लिए no important अब no important का मतलब ऐसा भूल मत जाना ये चीजे मैं no important कह रहा हूँ लेकिन MCQ के लिए important है ये MCQ में पूछा जा सकता है आपका ठीक है ना तो MCQ पिछली बार आए हुए है आप देखोगे पिछला paper solve करोगे ना तो मेरे ख्याल program में थे final account का भी MCQ था कम से कम 20 number का program में MCQ था और honor का जब paper देखा था उसमें 30-35 number का MCQ आया हुआ था और MCQ ऐसा नहीं के बस बता दो हाँ कोई भी लगा दो गए सारे एकदम depth में पूसे कहते है इसलिए मैं detail में लेके चल रहा हूँ आप लोग को ठीक है ना तो आप बिल्कुल भी घबराए ना के सर जल्दी जल्दी बता दो बस note number 5 note number 5 long term provision sir क्या क्या आएगा long term provision में number one employee provident fund में short form में लिख देता हूं यहाँ आएगा नहीं EPF लिख देता हूं समझ में आई जाएगा EPF ना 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 इसमें EPF नहीं आएगा EPF नहीं आएगा EPF ऊपर वाले में आएगा EPF ऊपर वाले में आएगा प्रोविजन पोर डेप्रीशेशन प्रोविजन पोर टेक्स बस यह पॉइंट आएगा इसमें इससे ज्यादा नहीं होगा चलिए नोट नमबर सिक्स नोट नमबर सिक्स शॉट ट्रम बोरोईंग बोरोईंग सर क्या क्या हैगा शॉट ट्रम बोरोईंग में शॉट ट्रम बोरोईंग में बैंक ओबरड्राफ्ट बैंक ओबरड्राफ्ट के बाद और क्या आएगा सर बैंक ओबरड्राफ्ट कैश क्रेडिट सर कैश क्रेडिट यह होता क्या है जब कुश्चन में आएगा तो डिस्कस करेंगे हम समझेंगे जब कुश्चन में आएगा तो सर नोट नमबर सिक्स के बाद आज आईए इसको थोड़ा मैं छोटा कर देता हूँ समझें तो आई ही गया है बाकी नोटिंग के लिए ताकि मैं एक पेज़ पे दूँ तो एक पेज़ पे अपसम नोट कर ले थोड़ा है छोटा कर दिया मैंने बस और कुछ चलिए सर नोट नमबर नोट नमबर छे के माद साथ सर साथवा नोट किसका था ट्रेड पेबल सर ट्रेड पेबल में क्या आएगा ट्रेड पेबल में ट्रेडिटर बिल्स पेबल बिल्स पेबल बस दो चीज़े और क्या है नोट नमबर आठ अधर करेंट लिएबिटी अधर करेंट लिएबिटी क्या क्या आएगा नमबर वन कॉल सिन एडवांस इंपोर्टेंट है ये नमबर दो आउटस्टेंडिंग एक्सपेंस से लिखा है मैंने तो एक्सपेंस में सब कुछ आ गया इंटरस्ट विंटरस्ट सब आ गया नमबर तीन एडवांस इंकम नमबर चार अनकलेम डिविडेंड नमबर पांच डिबेंचर नमबर छे बैंक लोन छीक है सर बस इतना लिख देते हैं लेकिन एक सवाल बच्चों के मन में आएगा और ये एक्सामनर ने पूछा भी था यही सवाल पे एक्सामनर ने पूछा भी था सर सर बोला कि भईया डिवेंचर कहां आएगा बताओ तो सर बच्चे बोले डिवेंचर तो आपने यहां लिखवाया है तो यहां क्या कर रहा है डिवेंचर है ना समझते हैं माने लीजिए ये आपके पास एक लाइन है ये सेकेंड ये है ये थर्ड ये है और ये मान लेते हैं फोर्थ ये है मैंने चार साल लिख दिया है आपके सामने समझ लीजिए आप काम की चीजे हैं अब देखिए अगर डिवेंचर को मुझे लोटाना चार साल बाद है चौत्थे साल लोटाना है मैंने रुपीज एक लाख रुपे का डिवेंचर मैंने इशू किया है या फिर सपोस करो मैंने क्या लिया है सर बैंक लोन और मुझे लोटाना का बैसर चौत्थे साल में लेना है तो मेरा जो डिवेंचर है डिबेंचर है एक लाख का लोटाने का बेसर चौत्थे साल में आप एक बात बताईए मुझे क्या आपको पता है कोई भी चीजे शॉट्रम और लॉंग ट्रम किस पर डिपेंड करता है क्यूंकि इसमें यही फरक है कि यह शॉट्रम के अंदर आ गया और यह लॉंग ट्रम के कैसे डिफाइन होता है अगर पेमेंट एक साल के अंदर कर देंगे तो शॉट्रम हो जाएगा अगर पेमेंट एक साल के बाद करेंगे तो लॉंग ट्रम हो जाएगा अभी मैंने डिबेंचर लिया सर अगर आपने अभी डिबेंचर लिया हुआ है तो बहुत सीधी सी बात ह जो अभी आपने डिवेंचर लिया ये डिवेंचर का payment कब होगा बता दीजिए आप ये डिवेंचर का payment कब होगा ये डिवेंचर का payment चार साल बाद तो अभी ये है long term अब दूसरे साल में जब पहुचेंगे तो पेमिंट कब होगा दो साल मतलब तीसरे साल में तो अभी भी क्या है लेकिन सर जब हम इसको लेके जाएंगे आगे तीसे साल में तो अभी भी पेमिट एक साल के बाद करना है अभी भी क्या रहेगा लेकिन जैसे ही हम जाएंगे इसको कब लेके सर चौथे साल में तो अब पेमिट कब करना है सर इसी साल करना है अब इसका नेचर बदल जाएगा सर क्या बोल रहे हो सर इसका नेचर बदल जाएगा ये अब हो जाएगा शॉट ट्रम ये क्या हो जाएगा हमारा शॉट ट्रम हो जाएगा समझ पारे हो बात आप इसी short term को हम debenture को इसलिए बोलते हैं mature debenture अगर बोला जाए mature debenture कहां जाएगा तो जवाब mature debenture का मतलब उसी साल payment करना है तो ये किसका पार्ट माना जाएगा short term ये वाला जो debenture है ये जाएगा other current liability में और ये वाला debenture चला जाएगा non current liability के long term borrowing में समझ में आई बात आपको कि फरत बस tenure का है तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है पहले बताईए यहाँ तक समझ में आए ये debenture वाला point सवाल में पूछा जाएगा ये debenture clear है यहाँ तक trade paypal बच्चे कहा रहे हैं दो बार लिख दिया बिल्कुल हाँ एक यहाँ भी trade paypal लिखा सर और एक यहाँ भी trade paypal लिखा ये एक साल other long term liability के कोई define नहीं है मैंने कहा not important ये important नहीं है अगर आपने उधार माल खरीदा और उधार माल खरीदने के बाद बो भाई आप बोलो कि मैं 6 महने में payment दूँआ तब आज आएगा वो इस वाले creditor के अंदर तो दोनों trade paypal है creditor एक साल के बाद का payment long term में पहुंच गया और एक साल के कम का short term में पहुंच गया बच्चे कह रहे हैं debenture फिर से बता दो बिल्कुल अब देखो अब हमें इस debenture का पैसा कब देना है इसका पैसा पैसा देना है करजा लिया है न कब एक दो तीन साल के बाद after three years तो sir ये करजा मेरे पास तीन सालों तक रहेगा तो long term है अगेन इस करजे को अगर हम लेके चले अगर मैं यहां पे हूँ और मैं पूछू बताओ देना कब है तो बोलो के दो साल बाद तो again long term है अगर मैं यहां पे हूँ तो देना कब है एक साल के बाद तो again long term है लेकिन अगर मैं यहां पर आ जाओं तो मैं एक साल बाद नहीं दूँगा मैंने तीन-तीन साल लिख दिया इसमें वो by default आ गया उसकी चिंता मत करो यहां पर लिख देते हैं यह देना है हमें दो साल के बाद और यह देना हमें एक साल के बाद और यह कब देना है सर यह इसी साल देना है तो भाईया इसी साल देना है दिस येर देना है तो सर जब इसी साल देना है कोई भी पैसा करजा ले रखा है वो पीछे से भले ही long term हो और इस साल इसी साल payment करना है तो मतलब वो पहले long term रहा उससे मतलब नहीं है अब payment तो इस साल होगा ना that is mature debenture और उसको अब जिस साल payment होगा उस साल कहाँ show करेंगे current liability के अंदर और वो भी other current liability का part माना जाएगा पहले बातों को समझेए आप Sir calls in advance क्यों नहीं लिखा है share capital में? calls in advance क्या होता है? मैं बता देता हूँ calls in advance का मतलब होता है अब एक एक करके पढ़ी देता हूँ हाँ वो मैंने पढ़ा भी नहीं देखिए calls in advance का मतलब होता है shareholder से advance में पैसा ले लेना इसका मतलब यह नहीं है कि आपको share ले लेते हैं तो हम उपर भी देना पड़ता जिसे बोला जाता है कॉल सिन एडवांस पर आपको इंटरस देना है हमारे लिए हमारा होता है ठीए पहले ही यह आजिएगा आपसे अगर मैं पूरा करवा आहा है आपसे fees मैंने ले लिया है, पहले ही advance में, तो मेरे लिए liability side में दिखाऊँगा, मैं अपने balance sheet के, इसके बाद unclaimed dividend, ऐसा dividend, मैंने इस बाद dividend बाट दिया, A, B, C, D, dividend मैंने बाट दिया, चारो को, अब भाई, इसके अंदर A को भी मैंने बुलाया, आजा भाई, ले जा, B को भी दे दिया, C को भी दे दिया, D को मैं ढूंडता रहे गया, कहा है भाई, कहा है, भाई, कहा है, वो मिला ही नहीं, तो वो dividend होगया, unclaimed, मतलब D मांगने नहीं आए, तो आज नहीं तो कल आएगा न वो, तो उसको देना पड़ेगा, that's why से liability में लिख देते है, unclaimed dividend, और debenture और bank loan का है, तो मैंने same scenario बता ही दिया, चलिए सर, अगला note हमारा assets का बनता है, सर, कौन सा note बनता है, सर, assets का, assets का note बनता है, note बनता है, कहां गया, note number, sorry, liability का, note number 9, short term provision, इसी के नीचे लिएके चलते है, short term provision, note number 9, short term, provision, सर, short term provision में क्या है, point number 1, provision for tax, point number 2, पर dividend, dividend, point number 2, dividend, ये दो बातें आएंगी हांपे, बस, वैसे provision for depreciation भी आ सकता है, लेकिन वो हम discuss करेंगे, जब आएगा, तो हमने liability side के, सारे के सारे note को हमने cover कर लिया है, तो आप मुझे बताइए, सबसे पहले note में कितने बच्चों को down दे, पहले तो हमें इसे समझना ही पड़ेगा, और अगली class में note के बाद हम question कर पाएंगे, क्योंकि अभी p handle का भी note pending है, तो मैं आपके अगली class में आज तो मैं लिख के बता रहा हूँ, अगली class में side में liability वाल एसेट वाले note को न मैं मतलब print करके जैसे की, मैं बताना चाहता हूँ, मैं अगली class में क्या करूँ है, जैसे यह है, क्योंकि आपको बस understanding develop करना था, जो कि आपका हो गया है, अगर मैं चाहता, इतना वक्त नहीं खराब करता, और मैं सीधा बता देता, low जी low balance sheet हो गया, और यह total, और मैं यहां से बताता जाता, लेकिन उसमें मजा नहीं आता, आप बस देखते और फिर कोई फाइदा नहीं था, अब यहां पर देखेंगे सब चीज मैं बता चुका हूँ, जैसे कि shareholder fund बता दिया, share capital बता दिया, reserve and surplus बता दिया, money receive against share warrant बता दिया, share application pending बता दिया, non current liability के अंदर क्या बता दिया सर, short term borrowing, defer tax यह question मारक है, बच्चे पूछ रहे थे मेरे को पता है, लेकिन अभी हम नहीं करा दे इसको, other long term liability बता दिया, long term provision बता दिया, current liability बता दिया, short term borrowing बता दिया, trade payable बता दिया, other current liability और यह, यानि यह सारा point हमारा लगबग हो चुका है, अब यह भी हमने format लिख लिया, लेकिन इसके note पे अभी हमने काम नहीं किया, तो अगली class के अंदर, क्योंकि काफे सारे नए बच्चे हैं, शायद उनको habit ना हो, तो next class में इसके note को भी खतम करेंगे, और साथ के साथ P&L को भी, तो इसके note को मैं लिख लिख के ना दिखा के, मैं ऐसा ही लिखा हुआ दिखा दूँगा, और मैं समझा दूँगा जिससे कि हमारा थोड़ा सा time बचेगा, clear है, मुझे unmute कर दो, unmute कर दो, सर, new wallet 10 year आ गया, बिल्कुल new wallet 10 year न मार्किट में अभी दुकान दार पे नहीं मिलेगा, बाकी print वगेरा हो चुका है, होली की छुट्टी है, होली कब है, वेडनेस दे, फ्राइडे आपको मिल जाएगा, होफुली आपको फ्राइडे और मैं लिंक की प्रोवाइड कर दूँगा, सभी बच्चों को जो ले सकते हैं, मैंने जो 2022 का question paper है, मैंने जो है, 2022 का question paper solve करके सभी में आता है, अब देखो काफी बच्चे परिशान हो रहे हैं के 10 year, को 10 year के अंदर क्या है, बेसिकली जिसने अभी recently खरीदा है, उसमें कोई बुराई नहीं है, जो नए वाले 10 year आ रहे हैं, उसके अंदर मैंने कुछ थोड़े से question एड़ और करके नहीं print करवा दिया है, और question को थोड़ा systematic करवा दिया है, ताकि आप उसको जब करो तो दिक्कत ना हो, पुराने जिनोंने खरीद लिया हैं, जिनके पास अभी है still 10 year, उसके अंदर भी वो सारे questions मिलेंगे, लेकिन वो आगे पीछे मिलेंगे, बस थोड़ा manage करना होगा, और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस इसके अंदर एकाद question मैंने add-on करा दिया, जैसे की shop करा दिया है मैंने, तो वो चीज़े मैं आपको अलग से जिन बच्चों के पास नहीं है ना, और नए वाले 10 year में नहीं है, उनका मैं आप सभी को material प्रोवाइड करवा दूँगा, इसकी चिंता मत करो, सर नेम क्या है 10 year, देखें नेम तो सभी को पता ही आपने 3rd semester में पढ़ा होगा, सिर्फदास का 10 year आता है market के अंदर, बीकॉम के लिए basically जिसके अंदर past year के paper होते हैं, सभी को पता है, लगबग लगबग, चलिए, यहाँ पर आ जाते हैं सर, और यहाँ पर एक बार मैं overview दे दूँ, जो बच्चे नए हैं, उनको थोड़ा idea भी लग जाएगा, कि balance sheet का हम पहले format बनाना सीख रहे हैं, इसके बाद पी एंडल, chapter का नाम है हमारा financial statement, यानि final account जो वही 11 वी वाली बात चाहिता है, बस इसके अंदर format थोड़ा उपर नीचे हुआ है, जो कि हम पढ़ते पढ़ते देख लेंगे, इसके बाद देखा जाए, तो हमने क्या देखा था सर, ये सारा का सारा हमारा liability था, इस liability को एक systematic तरीके से रखा जाता है, जो कि note के format में रखा जाता है, और एक तरफ क्या था सारा assets, उसको भी note के format में रखा जाता है, ultimately मैंने दिखाया भी था कि ये इसके side नहीं होता, बलकि ये इसके नीचे होता है, मैं noting के अंदर वही चीज़े cover करूँआ, जो exam से related है, जो exam से related नहीं है, उसको सरफ discuss करेंगे, उसको मैं इसके अंदर डाल के confusion नहीं करना चाहता, जैसे कि deferred tax liability assets के बारे में, फिर हमने liability के अंदर क्या क्या आएगा, सारे notes को बड़े अच्छे से detail में देख लिया था, अब आ जाते हैं, assets पे, assets में note number 10 का starting करने वाले हैं, note number 10, note number 10, जिसका नाम था property, plant and equipment, जिसे PPE बोलने वाले हैं, property, plant and equipment, बात ध्यान रखिएगा, ठीक है, सर, property, plant and equipment में क्या करेंगे, सर, कैसे करेंगे, इसका मतलब होता है, आप साथ, simple सी बात करूँ न, तो ये fix assets है, fix assets जो किया, सर, fix assets वही जो हमने पढ़ रखा है, बिल्कुल, exactly, वही fix assets, land, building, plant, machinery, furniture, वही चीज़, तो सबसे पहले लिख लेते हैं, land and building, उसके बाद, plant and machinery, इसके बाद, आपका आजाएगा, motor car, furniture, और क्या सकता है, सर, furniture के लावा, और जितने भी any kind of etc कर देते हैं, इसको है न, क्योंकि इतना ही तो पता ही आपको, very very good evening, तो अब बोलेंगे सर, आपने जगे क्यों छोड़ा, तो भीया, जो land and इस पे न हमेशा adjustment होगा, तो यहीं से less कर देंगे हम, क्या less कर देंगे सर, depreciation, इसी पे less कर देंगे, आज हमारा format न पूरा complete हो जाएगा, depreciation, ठीक है, सर, इसमें से भी क्या less करोगे, सर, इसमें से भी depth minus कर देंगे, अगर given होगा तो, सर, यहाँ पे depth दो तरीके के होते हैं, प्रोविजन फोर depreciation और दूसरा, तो वो हम जब adjustment के topic पहेंगे न, तब करेंगे, यहाँ depreciation नहीं है, तो नहीं करेंगे, जरूरी थोड़ी हर किसे में depreciation हो, यह लोजी आगे total, और सर, यह total पता है, कहाँ पहुंच जाएगा, कहाँ जाएगा सर, सर, यह total जो है न, यह पहुंच जाएगा, हमारा जाके, balance sheet में, whatever total आजाएगा, और इसको नाम क्या दे दिया, note number 10, चलिए सर, इसके बाद आ जाते हैं, इसके बाद note number 11, note number 11, intangible, asset, सर, intangible assets में क्या-क्या होगा, देखते जाएगे, number 1, सबसे पहले आपको जो सबसे अच्छा नाम लगता है, और पता भी होता है, goodwill, number 2, patent, number 3, copyright, number 4, आपका, पॉर्मूला, number 5, trademark, number 6, आप कह सकते हो, number 6 और कह सकते हो, software, software, ये सारे हमारे, intangible assets है, सर, इन दोनों में, दोनों क्या fix assets होते हैं, जी, हाँ, इसको समझ भी लेते हैं, अगर आपने 11th standard में पढ़ा हो, याद हो तो बहुत अच्छी बात है, तो आपको clear होगा, जिसमें नहीं पढ़ा, उसको हम समझ लेते हैं, ठीक है, सर, हाँ, सर, हमारा जो fix assets है न, अगर मैं बोलू, non current assets, समझ येगा, सर, non current assets से, नाम से ही clear है, सर, ये fix assets है, लेकिन, अच्छे systematic करने के लिए, इन्होंने इसको categorize कर दिया, एक कर दिया, fix assets के पार्ट में, हाला कि थोड़ा discuss किया था, हमने, और fix assets को भी इसने categorize कर दिया, कि भाईया, इसके अंदर दो बाते होंगी, एक होगा tangible, और एक होगा intangible, सर, tangible और intangible, tangible का थोड़ा सा नाम बदल दिया, इसको बोल दिया, property, plant and equipment, और intangible का नाम, intangible ही रखा, इसके अंदर वही आ गया हमारा क्या सर, जैसे कि, जिसे हम छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, विच कैननोट सी और टच, जैसे लाइक गुड़ विल, जो हमारा ये गवन करता है कौन, AS29, अब तो वैसे इंडे एस आ गया है, लेकिन AS29 गवन करता है, और सर, इसको कौन सा AS गवन करता है, AS10 गवन करता है इसको, तो फिक्स, नोन करेंट एसेट्स में एक तो रख दिया, कैटेगरी फिक्स एसेट्स का, जो कि इधर आ गया, एक कैटेगरी हमारा किसका रख दिया, इसके अलावा भी कुछ होते हैं, जो कि हमारे नोन करेंट एसेट्स होते हैं, जैसे सर इनवेस्मेंट, जैसे सर आपका, लोन एन एडवांस, अब लोन एन एडवांस दिया है यह सर, लोन एन एडवांस जो हमने दिया है वो लिख रहा हो मैं, और जैसे other कोई भी अगर समझ में नहीं आ रहा ना और fixed assets है तो other assets में डाल दिया other known current assets तो इस तरीके से company law ने हमारे assets को categorize किया है अगर आप देखते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे हमने भी ऐसे ही किया है property plant and equipment fixed assets के अंदर फिर क्या है intangible assets तो intangible assets हमने कर लिया है इसके बाद देखते हैं सर note number 10 और 11 हो गया सर इसके नीचे कोई note ही नहीं डाला आपने working capital under development तो आप समझेगा बात को working capital under development होता क्या है चलिए सर देखो exam में कभी नहीं पूछा जाएगा लेकिन आपको पता होना चाहिए working capital under development अब मान लो मैं एक building बनाने जा रहा हूं ठीक है और उसके लिए सबसे पहले एक जमीन लिया उसके लिए सबसे पहले एक जमीन लिया मैंने लैंड अब इस लैंड के उपर पहले मैं दिवारों को खड़ी करूँ आप यह मैंने दिवार लगा दिया और यह मैंने डाल दिया जो भी बन रहा है बनने दो building इन बनानी की कोशिस कर रहे हैं यह building दिवार यह ऐसा करता है सिरा हम boundary देते हैं अब दाल यहिसा है अभी हमने सिर्फ और सिर्फ क्या करा बाउंडरी देते ठीक है और ये हो गया boundaries दे दिया, अभी बनने वाला है इसके उपर 3 sheet वगरे डलेगा तो sir, ये मैं क्या बना रहा हूँ क्या बना रहा हूँ सर पताओ building बना रहा हूँ मुझे सभी comment में बता दे, क्या बना रहा हूँ मैं ये, क्या बनाने की कोशिस कर रहा हूँ मैं, building लेकिन इसे building नहीं कहा जा सकता इसे building नहीं कहा जा सकता sir, building क्यों नहीं कहा जा सकता, क्योंकि अभी proper नहीं हुआ न ये, तो जब ये proper नहीं बना, इसे building भी नहीं कह रहे हो sir, तो क्या कहें इसको फिर sir क्योंकि इसे building नहीं कहा जा सकता जब तक ये पूरा छत ना बन जाए डोर ना बन जाए तब तक building नहीं होगा तो sir जब construction में चल रहा है है तो हमारा ही assets है तो हमारा ही assets लेकिन अगर मैंने building category में डाल दिया यानि sir अगर आपने यहां building के अंदर डाल दिया तो मतलब बन के तयार हो गया तो गलत डाल रहे हो इसका मतलब sir कुछ ऐसे buildings ऐसे काम होते है fix assets जिसको बनने में समय लगता है तो इसमें से वो वाले assets आ रहे हैं जो की complete बन चुका है अगर इसमें बनने में समय लग रहा है और यह आपका assets ही है तो इसको अलग से हम शो कर देते हैं category में और उसका नाम आ जाता है हमारा क्या working capital under development working capital under development मतलब यह पूरा assets ही ही है कुछ समय बाद जैसे ही building बनेगा तो इस working capital under development में से category में से हट जाएगा और कहां पहुंच जाएगा जाके यह बताओ अगर यहां से हटिक जाएगा यह building बनके तयार हो गया तो यहां से तो हटी जाएगा under development तो रहा नहीं फिर कहां पहुंचेगा यह जाके यह building में जाके add-on हो जाएगा work in progress building में जाके add-on हो जाएगा बिल्कुल under developing winding बिल्कुल सही बात बच्चों ने जवाब दे दिया तो इसलिए यहां पे अगर नोट को आप ध्यान से देखें तो नोट इसके लिए कोई नहीं लिखा और एक्जाम के लिए मैं बोल दू नॉट इंपॉर्टेंट सर लेकिन आपको पता होना चीए इसलिए नॉट सर यह क्या होता है अब इसका बड़ा सिंपल सा एक्जाम्पल है पहले तो बच्चों को एक्जाम्पल समझ भी नहीं आता तब बड़ी जल्दी आजाएगा जैसे कोविट का एक्जाम्पल लेलो मैं थोड़ा कोविट का सेनेरियो अगर आपको बताओं तो कोविट जो था इसका नाम क्या है? स्को विड 19 19 सर इसका 19 नाम करन क्यों पढ़ा? क्योंकि 2019 में आया था और इंडिया के अंदर 20 में आया था है न? पूरे वर्ल्ड में ये 19 में आ चुका था थोड़ा थोड़ा था, इंडिया में प्रॉपर तरीके से एपरिल 20 में आया था तो भईया 19 में तो हमने इसको कोई तबज्जू ही नहीं दे वोली एक कोविड ओविड कुछ नहीं होता है छोड़ो लेकिन 20 में जब हुआ कोविड तो हमारी हालत खराब हो गई अब 20 में जब कोविड हुआ तो ये 20 भी चला और ये 21 भी चला आपको याद होगा लोगडाउन अनलोगडाउन 1,2,3 ये सब चलता रहा था लेकिन यहां तक अगर मैं बात करूँ ना जैसे ही कोविड आया था ना तो आप अलर्ट नहीं थे लेकिन साइन्टिस जो थे यानि जो डॉक्टर थे जो डॉक्टर थे वो साइन्टिस उन्होंने अपनी तयारी चालू कर दी और 2020 में तो बहुत तयारी होने लग गई प्रप्रेशन चालू कर दी इसके लिए मतलब फार्मूला बनाने लगे कि जैसे कोविड शील्ड और या फिर कोवेक्सिन आया जो भी इसका है जो भी मेडिसंसस बन नीं पाया अभी ता इंडिया की बात नहीं करें सारी कंट्री लगी उए लगी अगी उगी उए उनको पूरा एक साल लगा इसको करने में और जब बन गया तो उसके बाद सभी को उन्होंने क्या करा जितने भी वैक्सिन से उन सभी को लगाया गया वैक्सिन तो सर इस एक साल के अंदर जो इंडिया ने एक में दो formula बनाएं cove sild और covaxin यह formula थे हमारे formula थे यह क्योंकि एक formula से बनता है science वाले बच्चे करते हैं कर फॉर्मूले वगर में तो जो यह formula था यह हमारे लिए के एसेट था लेकिन assets कौन सा था सर मैंने लिखा formula कहा जाता है हमारा intangible assets में लेकिन ये formula तब तक नहीं बना जब तक लोगों के उपर experiment नहीं हो गया तो ये जो हमारा vaccine जो था trial पर चल रहा था तो trial मतलब क्या था intangible assets तो था लेकिन under development था तो अगर ऐसा कोई intangible assets है जो की under development में है वो तो intangible assets under development के category में आ जागा और जैसे ही वैक्षिन बन गया तो वह कहां चले जाएगा यानि इस तारीख तक 2020 और 21 के बीच में ये अंडर development में रहा और जैसे ही 2021 में वैक्षिन बनके तयार हो गया not important में कहूंगा इससे पूछा नहीं जाता एन का मतलब not important ठीक है तो लेकिन हमें समझना है कि इसमें समझ में आना चाहिए चलिए सार non current investment note number 12 non current investment note number 12 non current investment क्या होता है वो एस investment जो लंबे समय के लिए कर सकते हो किसमें कर सकते हो सर आप shares में कर सकते हो अपनी company के share नहीं, किसी और company के share में, ठीक है, और किस में कर सकते हो sir, debenture में कर सकते हो, दूसरी company के, और किस में कर सकते हो sir, property में कर सकते हो, तो ये सारे आपको समझ में आ रहा होगा, कि ये investment वो है, जो लंबे समय के लिए किया जा रहे हैं, अब sir, land and building भी हो सकता है, इसके अंदर land and building में लिख देता हो, लो, property में तो आई गया न, land and building, तो बोलो के sir, land and building यहाँ है, तो फिर यहाँ क्या कर रहा है, land and building, भाई ये land and building जो यहाँ पर लिखा है न, ये तो business में इस्तमाल होंगे, और ये land and building हमने खरीद लिया, और महंगा करके बेच देंगे, तो ये land and building investment होगा और ये हमारा क्या होगा sir, assets, तो sir, depreciation लगाने की बार ही आएगा, तो किस पे लगाएंगा sir, इस पे सरिफ depreciation लगेगा, investment पे थोड़ी लगेगा depreciation, depreciation किस पे लगेगा सरिफ, इस पे investment पे depreciation नहीं लगेगा, यानि आपको अगर दो land and building लिख दिया जाए, examiner confused ब investment वाले पे थोड़ी न लग सकता है land and building पे, सिर्फ किस पे लगेगा, इस पे, वो तो मैं बता रहा हूँ कि examiner उलजाना चाहे तो उलजा सकता है, sir, note number 12 done, note number 12 done, note number 12 done, आज आते है note number 13, 13 कहता है long term loan and advance, long term loan and advance, note number 13, long term loan and advance, long term loan and advance, sir, क्या क्या आएगा, loan given to employee, double E कर रहा हूँ, employee, number 2, advance, given to supplier, sir, यह क्या होता है, यह क्या होता है, sir, right now, what can I quit this class, sir, right now, what can I do class, हाँ, यह आपको recorded मिल जाएगा, अगर आपको कोई emergency है तो जा सकते हैं, बाकि आपको मिल जाएगी है, शिवम, no, which watch previous video, आप जो बच्चे first class हैं, उनको कोई problem नहीं होने वाली, आज वाली class में, क्यूंकि यह 12 में आपने पढ़ा हुआ है, बस मैं नोटी लिखा रहा हूँ, एक class के बाद problem आगे, तो आप बने रहें, आपको कोई दिकत नहीं होगी, जितने ही बच्चे live हैं, तो किसी बच्चे को कोई दिकत नहीं होने आले, सभी के मैं doubt करके पढ़ रहा हूँ, शिवानी ने कहा vaccine, बिलकुल, मैं भूल गया था, चलिए, अब जी सर, long term loan and advance क्या होता है, यह, अब long term loan and advance, simple सी बात है, अगर current assets और non current assets के बीच के फासले की बात करें, तो एकी चीज़ होती है, 12 मैंने से अधिक के लिए long term हो जाता है, 12 मैंने से कम के लिए short term हो जाता है, अब advance, आपके पास एक employee आया, बहुत भरुसे मन्द employee आया, जो आपके पास सुरू से काम कर रहा है, जब से business start है, उसने बोला के भाईया, मुझे न, सर मुझे एक काम करिए, कि 5 लाख रुपए का loan दे दीजिए, मुझे अपनी बहन की शादी करनी है, तो company का बहुत भरुसे मन्द employee, अगर company ने बोल देता है, ऐसे थोड़ी होता है, पैसे मांग के ले जाए, तो उस employee क्या करेगा, छोड़ के जा सकता है, और आज के टाइम पर मैं बता दूना, तो सब कुछ मिल सकता है, employee अच्छा मिलना बहुत मुझेल है, आज के टाइम पर employee नहीं मिलता, क्योंकि बोलने की बात है, बेरोजगारी है, मेरे को तो इतनी समझ में आते ही, कहीं बेरोजगारी है, इतने सार करके दो top level का, ताकि company ऐसा कुछ करो, जहां job भी करो कि company को डर लगे, यह employee नहीं चले जाया, तब मज़ेगा, तो ऐसा ही कोई employee बहुत पुराना है, तो मैं तो कभी भी नहीं चाहूँगा, कि मेरे को छोड़ के जाए, क्योंकि पूरा, मेरा system ही समाल रखा है उसने, तो मैं पैसा अपने employee को as a loan दे दिया, तो मेरे लिए वो assets है, क्योंकि वो उससे मुझे वापस मिलेगा, तो वो इस category में आ जाएगा, loan given to the employee, ऐसे बहुत सारे जो होते हैं, कौन, बहुत सारे supplier जो होते हैं, वो बड़ा घमंडी होते हैं, आप समान लेने जाओगे, अगर उनका monopoly ह समान लेने जाओगे, हम नहीं देते, पहले advance दो, फिर देंगे, यहनि बिना advance के वो बात ही नहीं करते हैं, तो हमें क्या करना पड़ता है, supplier को पहले से ही कुछ advance देना पड़ता है, या फिर हम कुछ चीजे customize कराते हैं, तो बिना customization जहां भी कुछ भी product करवाओ, आपको समा मिलेगा ही नहीं, आपको बोलेगा, पहले 50% advance जबा करवाई है, तब मिलेगा, तो जो पैसे मैंने advance भी है, मान लोग मेरा customization जो assets बन रहा है, उसके अंदर समय लगेगा, तो advance हो सकता है, लंबे समय के लिए हो, तो वो कहां चले जाएगा, एडवांस में चला जाएगा, तो आप balance sheet को बिल्कुल दिमाग से लेके चले के ये नाम है और उस नाम से related ही सारे चीज़े हैं, जैसा नाम वैसा काम है यहां पर, बिल्कुल भी आप याद करने कोशिस करोगे तब तो नहीं होगा, note number 13, ये note number क्या था, 12, 13 था ये, note number 14, बड़े छोटे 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 note है य other, नहीं पहले तो, अच्छा, other, known, current assets, sir, पता है क्या, इतने सारी चीज़े होती है ना, जब lawmaker law बनाता है ना, जब कानून बनाता है ना, तो कई बार सब कुछ सोच लिया, सब कुछ ये भी होता है, वो भी होता है, सब सोच लिया, उसके बार लगता है कुछ पच गिया त फिर उसको एक other का heading डाल देते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा किस में, other, known, current assets में, ऐसा क्या हो सकता है, यहाँ पर पता है क्या क्या चीज़े आ जाती है, preliminary expense, यहाँ पर आ जाता है हमारा preliminary expense, सर, preliminary expense तो खर्चा है, नहीं, आपका अगर मान लो कि आपने 5 लाख रुपए का, सर मेरा doubt reply नहीं हुआ, सर, land and building वाला एक बार फिर, अभी बताएंगे, बताएंगे, इस note को फिर से पूरा समझाएंगे, मान लो कि आपका 5 लाख रुपए के preliminary expense है, मतलब business start करने से पहले, य जो ने कहा कि इसे एक बार में write off मत करो, इसे 5 सालों का benefit लेकि करो, तो इस साल तो हमें 1 लाख दिखा देंगा, बाकी 4 लाख तो हमें अगले साल दिखाना है, तो 4 लाख ये advance में खर्चा हो गया ना, समझो, ये 4 लाख किस में खर्चा हो जाएगा, क्योंकि 5 लाख का साल में, फिर 1 लाख अगले साल में, तो 4 लाख तो advance में खर्चा हो गया, तो वो एक तरीके से advance हो गया, और लंबे समय के लिए हो गया, तो उसे कहां डाल देंगे, हम other known current assets में, ये समझ में आया, जल्दी बता दो हाँ या ना, ये समझ में आया, comment में बता दो फटा-फट स हाँ, land and building, sir मेरा doubt, अभीशेक कश्यप, अभीशेक कश्यप को कौन सा doubt रहे गया, भाई, कौन सा रहे गया, अभीशेक एक बार दुबारा सा आप डाल दो, ये स, नहीं सर, नहीं आया समझ में, चलो दुबारा समझाते से, जिनको नहीं आया, बहुत बच्चे बोल रहे हैं, आ गया, बहुत बच्चे बोल रहे हैं, नहीं आया, तो सर देखो, land and जैसे होता है नहीं हमारा, मैं बात करता हूँ, preliminary expense, सर, preliminary expense क्या होता है, business start करने से पहले जो खर्चे होते है, preliminary expense कहते है, share capital वाले में, मैंने पूरे detail में बता दिया था, होता क्या है, preliminary expense, अब मान दो, आपका खर्चा हुआ कितने का सर, पांच लाग का, तो, but obvious सी बात है, ये पांच लाग रुपे, अगर एक बार में आप अप अपने profit and loss में दिखा होगे ना, तो आप सब P&L हिल जाएगा, हिल क्यों जाएगा, बहुत बड़ा खर्चा हीए, आपने decide किया कि इसे हम पांस सालों में दिखाएंगे, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांस साल, और अभी आप यहाँ पे खड़े हो, तो आप इस सा चार लाक रुपए उसके संभाल के रखोगे, और अगले साल फिर एक दिखाओगे, फिर तीन संभाल होगे, फिर अगले साल दो, फिर एक ऐसे चलता रहेगा, तो जो आपका यह 4 लाक रुपए आपने बोला कि अगले सालों में दिखाएंगे, तो यह assets हो गया, आपका एक एक्जाम के लिए, not very important, चीक है, चलिए सर, इसके बाद, note number 14 के बाद, short term investment, note number 15, note number 15, short term investment, क्या होता है, short term investment होता है, number one, जैसे आपने shares में पैसे लगा दिये, जैसे आपने debenture में पैसे लगा दिये, जैसे आपने कुछ भी, any kind of property में डगा दिये, सर, ये तो same हो गया, बिल्कुल, अब मैं ऐसा भी करता हूँ, आपको ये समझाने के लिए, ये low, इधर copy किया, और इधर लिया आया, चलो मैं यही वाला लिखूंगा आप तो, यानि सर, short term में भी वही आ जाएगा, बिल्कुल, जी हाँ, short term में भी यही आ जाएगा, बिल् long term और short term में जो फासला define करता है, वो करता है time, वो कौन decide करता है, ये long term होगा, ये short term, वो assets कभी decide नहीं करता, अब building कभी नहीं बोलोगे के long term, short term है, उसका time decide करता है, तो अगर आपने share market में पैसे लगा है, एक साल से कम के लिए, तो short term में आ जाएगा, एक साल से ज्यादा क के लिए लगा है, तो non current या नहीं long term क्या जाएगा, basically बात है, तो as per time, अगर question में कुछ नहीं बोलता, तो हाँ, shares हमेशा short term का पार्ट माना जाता है, कुछ ना बोला जाए तो, और debenture भी short term का पार्ट माना जाता है, property, land and building, ये long term का पार्ट माना जाता है, हमेशा, ये ध् inventory सर, inventory is कौन सी, अब याद रखना हमेशा closing inventory की बात करता है, balance sheet में हमेशा closing होगा, कौन सा होगा सर, closing, अब सर, closing inventory में पार्ट है, सबसे पहले हमारा आता है, raw material इसके बाद number 2 पे आता है, work in progress number 3 पे आता है, हमारा finished goods number 4 पे आएगा, हमारा spare part number 6 पे आजाएगा, loose tools loose tools तो यह सारा हमारा inventory का part है, सर यह जो दे रखा है, मैंने WIP और finished goods, इसको हमें एक बार समझ लेते हैं, क्या होता यह, यह समझ लेते हैं, ठीक है न? देखो, हमारे stock जो भी manufacturer है, businessmen ना दो से तीन तरीके के होते हैं, देखो, businessman की मैं बात करूं, अगर मैं businesses की बात करूं, तो basically, business को तीन category में बाटा गया है, एक तो होता है हमारा trader, एक होता है manufacturer, और एक होता है service provider, service provider क्या माल बनाएगा, इसके लिए कुछ नहीं है, ट्रेडर क्या करता है, बना बना है, समान खरीद के लाता और उसे बेच देता है, तो इसके लिए always जो भी समान होगा, वो finished goods होगा, लेकिन manufacturer का काम थोड़ा सा लग है, manufacturer क्या करता है, पहले कच्चा माल खरीदता है, कच्चा माल मतलब जिससे बनाएगा, जैसे ये pen है मेरे पास, ये plastic, तो जिसने भी बनाया होगा, जो company है, उस plastic वाले company ने पहले plastic खरीदा होगा, फिर plastic को उसने कच्चे माल को convert किया होगा, sir, convert किसने कर दिया होगा, sir, इस सांचे में बनाया होगा, design में बनाया होगा, पिगलाया होगा, तो convert कर दिया तो वो चला गए WIP, और convert करके जब उसने पूरा ही काम इसके अधर complete कर दिया, तो वो चले जाएगा, किसमें sir, fg में चला जाएगा, तो stock के तीन category है, कुछ ऐसे हो सकते हैं कि प्लाव माट्री पड़ा हुआ है तोनों घैयों च्रफ कि सब्सक्राइब सकते हैं तो ये जर्नल सी बात है और ऐसा इतना complicated कभी पूचता नहीं है, examiner ऐसा होता भी नहीं है, हम इसमें unnecessary का बस मैं समझा, detail में रहा हूँ, लेकिन फिर दिक्कत ना हो बस इसलिए और बाकी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, spare parts क्या होते हैं, छोटे-छोटे loose tools होते हैं, spare parts क्या ह इन में ज्यादा से ज्यादा use होता है, तो यह यहाँ पर आ जाएगा, अगर दे भी दे तो यहाँ, पहले यह loose tools है, fix assets का part हुआ करता था, now यह current assets का part है, यह मान के चलना है, बताइए यहाँ तक कोई down है, बिल्कुल सारा ही fix, वो आपको देखना है कि यह current assets है क्या है, वो तो नोट से चेक करोगे, वो नामी ही वो है, बच्चे कह रहे हैं सर आटा रोटी वाला example ठीक है, हाँ वो costing पे चलता है, costing या FM में चलता है, सर इसके अलावा exam तो नहीं आएगा, सर इसके अलावा, नहीं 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 आएगा, हम न 10 year के भी questions करेंगा, ऐसा नहीं है, कि सर्फ यह करके चले जाओगे, हम और अलग level की भी तैयारी में सोच रहा हूँ आप लोग, चलिए सर, यहाँ तक कर लिया note number क्या हो गया, 16, note number 16 क के बाद आगे चले, इसको छोटा करके, हमारी courses यही है, कि सारा note आपको एक जगह पर मिल जाए, asset का और एक जगह library का, ताकि noting में आपको आसान हो जाए, चलिए सर, note number 17, क्या था हमारा trade, trade receivable, इसके अंदर क्या आता है, बड़ी basic सी बात है, debtor, और bills receivable, और in fact debtor में से न बहुत सारी चीज़े minus होता है, सबसे main adjustment यही रहता है, तो debtor में से पहले less कर देंगे क्या हम, provision, for debtor, और क्या less हो जाएगा सर, beddates, जैसे पहले minus किया करते थे, इसमें से यह सारा minus करके, ultimately यहां आ जाएगा debtor, उसके बाद आ जाएगा BR, बड़ी सीधी सी बात है, यह लिखके हम फटाफट करतेंगे, सर, इसके अंदर भी दो entry होगी, बिल्कुल होगी, दो entry जैसे कि हम final account पर किया करते थे, इसके बाद आजाते हैं, note number, cash and note number 18, cash and cash equivalent, cash and cash equivalent, सर, cash and cash equivalent का मतलब, जो cash है या cash के बराबरी का है, cash तो cash ही है, bank cash के बराबर ही होता है, और एक होता है, marketable security, यह basically share सी होता है, जैसे share market में पता है, कैसे investment करता है, आज खरीदा आज यह बेच दिया, पैसे एक दो दिन में आ जाएगा, यह तो cash and cash equivalent में तो share, आज खरीदा तीन में बाद बेच दिया, यह आज आज आगा short term investment में share, आज खरीदा दो साल बाद बेच रहे हैं, long term investment, तो ऐसे category होता है, यह होता basically क्या है, तो share सी होता है, यह share सी होता है, next note, note number, note number, undis, the note number one is short term, loan and advance, तर यह क्या है short term loan and advance, तो आपको सबसे पहले, जो long term loan and advance था हमारा, यह exactly same में उठा लेने वाला हूँ, तो आपको अंदाजा लग जाएगा, समय का फरक है, किसका फरक है स्रेव, timing, क्या timing है, उसके according चलेगा यह, ठीक है, यह exactly same हा जाएगा, मतलब अगर लंबे समय के लिए होगा, ऐसा तो यह होगा, और last हमारा, other current assets, last ही है यह, तो 20 number यहाँ डाल देते हैं, note number 20, note number 20, other current assets, sir, sir, क्या क्या आएगा, इसमें, sir, इसमें जो आएगा, number 1, prepaid expense, जो सबसे ज़्यादा use होगा, sir, number 2, accrued interest, यह भी use होगा, interest, number 3, sir, number 3, number 3, और क्या सकता है, इसमें, prepaid हो गया, accrued हो गया, other लिख देते हैं, other लिख देते हैं, तो यह था हमारा total note, किसका, sir, assets का, एक एक करके, कुछ बच्चों का एक query आया था, कि sir, आपना यह वाला बता तो building, तो building के अंदर मैं दुबारा बता देता हूं, कुछ बच्चों का जो doubt था, सर, अभी तो कुछ समझ नहीं आ रहा, अकास आप अभी noting भी करोगे, तब और clarity बढ़ेगी, अभी ऐसे एकदम से तो नहीं आएगा, इस सिर्फ note करवा रहे हैं, अभी पींडल कर आऊँगा न बिल्कुल नए series से होगा, वो समझ में आ जाएगा, current assets ही है यहां, पूरा PDF format में मिलेगा तो उसकी चिंता मत करें, noting आप तब करें घर पे, जब PDF format में मिल जाएगा तो देख देखें, वीडियो pause करने की भी जुरत नहीं पड़ेगी आपको, सर दूसरी बात, कि यह था हमारा assets, तो यानि assets के अंदर कुछ बच्चों को doubt चल रहा था के सर, यहां पे building और यहां पे building, देखो मैंने एक building खरीदा, और उसके अंदर अपनी दुकानदारी खरीद, तो जो वो building खरीदा वो business के लिए कर रहा हूँ है, और अब जो depreciation उस building पे charge करूँआ, law यह कहता है भईया तुम अपने business में इस्तेमाल कर रहे हो building तो charge करो, एक साथ में plot मिल रहा था, मेरे दिमाग में आया क्यों ना उस plot को मैं खरीद लू, company के नाम पे, और फिर महंगा होगा तो बीच दूँगा, company का फाइदा तो मेरा भी फाइदा ultimately होगा, मैंने plot खरीद लिया और दो साल बात बेच लिया तो वह plot था investment परपस के लिए, तो यह building जो था वह investment परपस अब उस पे depreciation नहीं charge होगा, investment पे depreciation नहीं लगता जो business में use होता है सरफ उसके लिए लगाया जाता है, share capital वालस cost accounting, cost accounting machine पहले से cover होगा, cost accounting की क्या बात चल रही है, अभी corporate का देखते हैं, for cost का मुझे समझ में नहीं आए क्या पूछ रहा हो, चलिए सर चलिए फटा फट से, यहां पे आ गए हम balance sheet पूरा cover, यह हमारा सारा liability इससे related note और assets और इससे related note, चलिए सर, एक बार ना एकदम पूरा detail में फटा फट से, आप मेरे साथ साथ बोलिए का फटा फट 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 और आज आते हैं हम इस पे, सर, liability, liability के सबसे पहले main head की बात करते हैं, साथ के साथ सुनते जाईएगा और बताते जाईएगा, सर, liability के दो side होते हैं, एक होता equity और liability दूसरा होता है fixed assets, इसके बाद सर, liability के अंदर क्या होता है हमारे sub heads हैं, कितने sub heads हैं, 4, sorry major head कितने हैं, 4, पहला है हमारा shareholder fund, दूसरा क्या है हमारा share application money funding, तीसरा क्या है हमारा non current liability, चौथा current liability, अब shareholder fund के अंदर बात करते हैं, share capital, reserve and surplus, और share warrant, इसके बाद share application money funding allotment मैंने बता दिया था, यह किसी काम का भी नहीं है और लिखना भी नहीं है बस लेकिन बस गला हुआ है, तो है, number non current liability, non current liability में क्या आ जाएगा, long term borrowing जिसमें debenture आ गया, और साथ के साथ और भी चीज़ें आ जाती है, loan वगएरा, उसके बाद क्या आ जाएगा, other long term liability, जिसके अंदर creditor trade people वगएरा आ जाएगा, इसके बाद आता है long term provision, long term provision भी काम का नहीं है, अधर long term liability भी काम का नहीं, यह SS use नहीं होता, current liability बड़ी काम का चीज़, current liability में सबसे पहले हमने क्या लिखा था, सर short term borrowing, short term borrowing में क्या जाता है, overdraft और cash credit, इसके बाद क्या था सर हमारा trade people, trade people में क्या आता है, creditor bills people, जो हर बार आएगा, इसके बाद क्या आ जाता है, other current liability, other current liability में क्या, unclaimed dividend है, outstanding expense है, advance income है, और साथ के साथ क्या था हमारा matured जितने भी होते हैं, debenture वगरा, सब कहा आ जाएगा, हमारा current liability में, इसके बाद short term provision, provision भी काम की चीज़ है, provision के अंदर क्या क्या आ जाता है, सर, provision के अंदर हमारा आ जाता है, कई बार, वैसे अब dividend वाला पार्ट नहीं रहा, सिर्फ provision for taxi रहेगा, बच्चे पूछ रहे हैं, sir, building पे depreciation क्यों लगाते हैं, appreciation होता है, भाई, land और building दोनों अलग-अलग चीज़ है, land के उपर depreciation नहीं लगता, ASN कहता है, land के उपर depreciation नहीं लगेगा, लेकिन building पे तो ही, आप floor खरीद लो, floor सस्ता हो जाता है, देखो, आप एक करोड रुपे का floor खरीदो, अब इस साल के बाद एक करोड का थोड़ी नहीं लगेगा, तो सस्ता ही हो जाएगा, लेकिन जमीन महेंगी होती है, तो हम सिर्फ building की बात कर रहे है, जो land और building attachment है, तो depreciation allowed है, ठीक है, सर, इसके बाद फिर से एक बार देख लें, liability को, पहला point सर, पहला point, एक बार फटा फट रिवाइस करिए, पहला point liability में सर, shareholder fund, उसके अंदर share capital, उसके अंदर reserve answer plus, share warrant, उसके बाद आ जाता है, share money pending on allotment, फिर आ जाता है, non current liability, इसके अंदर long term borrowing, फिर other non current liability, फिर long term provision, फिर provision, फटा फट से ये समझ में आया सब ही को, अब आ जाते हैं, assets में, assets में क्या क्या है, sir, फटा फट से, जो याद नहीं रखना है, तो इसको याद ही मत करना, sir, इसको तुम्हें cross लगा दू, है न, हम ये वाला पढ़ेंगे, tangible, intangible, इसका ऐसे चलेंगे, ठीक है, ये वाला की, plant and equipment, और intangible assets, बात कतम, उसके बाद क्या आ जाता है, तो हमारा non current investment, इसके बाद क्या आ जाता है, long term loan and advance, फिर other current assets, ये भी काम की चीज ही नहीं, current assets की बाद कर लेते हैं, सबसे पहले हमारा जाता है, short term investment, short term, यानि current short term investment के बाद क्या आ जाएगा, हमारा inventory, inventory के बाद आ ज receivable, फिर cash and cash equivalent, और उसके बाद, short term loan and advance, और last में current liability, आप ध्यान से देखो, तो इसके अंदर देखो, इसके अंदर total 4 point है, यहाँ पे 3, यहाँ पे 3, और यहाँ पे 4, इसको बीच को तो छोड़ी दो, पहले वाले main heading में 3, फिर 3, और फिर 4, इधर आ जाते हैं, 3, 3, 4 का याद रखना है, इधर कितने हैं से 2 ही याद रखना है, और नहीं, basically A, B, C, D, पहले में 4, और इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 6, इसमें 6, 4 और 6, 10, यहाँ देखो, 3 और 3, और 4, 10, यानि 10 इधर भी, और 10 इधर भी, यह याद रखना है, बाकी आप देखो, मैं कई बार आँगा, नहीं आप याद करना, जो दे रखा है, होमवक में, उसी को करना, कोश्चन करते, करते सारा याद हो जाता है, आपको, सिर्फ, और कोई दूसरा फॉर्मूला नहीं है, पहले आप बैठो, कि यह यह होता, यह होता, नहीं, जी, कोश्चन देखा, और पहले तो दे प्रिंट आउट हो गया, एक प्रिंट आउट हो गया, या तो प्रिंट आउट निकाल लो, और प्रिंट आउट निकालने मजा नहीं आएगा, जैसे मैंने लिखा है, चोटे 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 लिख लो, और पेज पे रखो, और पूरे चार्ट के सामने रखो, कोश्चन करते जाओगे और उसमें से देख देख के ढूंडूंड के लिखते जाओगे पहली बार में आपका कोश्चन चार घंटे भी ले सकता है दूसरे बार में कम लगेगा इस को करने के लिए आपको मैक्सिम्म टाइम आधा घंटा दिया जाता है जो कि आप प्रैक्टिस करोगे हम इस के खांए अब देखो जैसा नाम वैसा काम जैसा नाम वैसा काम का मतलब सबस्थ क्या आद क्या अधार किश्यारी क्या सब्कुछ जो दिमाग में आता है इसके इसके बाद रिजर्वें सर्प्लस जितने भी कमपनी के पास फंड होते हैं सारा यहां पर आ जाता है यह याद रखना है CRR हो गया DRR हो गया CRR हो गया surplus हो गया या फिर आपका क्या कहते हैं हम वर्कमें कंपंसेशन रिजर्व हो गया एक नया पॉइंट है जो एक्जामनर पिछली बार फेवरेट था और सबको परिशान कर रहा था यह वाला कौंसा यह आउटसेंडिंग अकाउंट यह सोचे ते पता नहीं क्या आउटसेंडिंग सुनते वह लाइबलीटी में भाग जाते हैं आपका बैंक लोन हो गया पडोसी हो गया जिसके भी ले लो वो यहां पर आ जाएगा इसके बाद Other Long Term Liability बाइबलिटी में क्रेडिटर वगर आ जाता है जो कि Trade Pable और Employee Provident Fund इसके उपर हम बात कर लेगे long term provision आता ही नहीं है long term provision लंबे समय के लिए जो provision बनाते हैं provision for depreciation इसमें दिखाया जा सकता है इनके separately आप option चूज करते हो तो short term borrowing short term borrowing में दो ही चीज़ है bank overdraft और cash credit sir bank overdraft और cash credit क्या होता है अब यह समझ लेते हैं bank overdraft और cash credit दिखे bank overdraft bank overdraft सबसे पहले कहानी सुन लेजिए कहानी में ज़्यादा मुझे समझाने भी मज़ाता है और आपको समझने भी आ जाता है एक मान लेते हैं राम है एक है राम यार रामू कहलो रामू ना एक business man है और रामू को business man है और यह क्या करता है से बहुत अच्छी तहीं करतों और इसका अकाउंट की कहानी यह है कि इसक एकाउंट में डेली था toche s oke की बैंके खास बात पता ही चारेंच आप दिन में एक लाख भार जाईए पैसे निकाली यह कोई कुछ नहीं बोलेगा सेविंग्स आप चले जाओ हजार रुपे जमा करना है सो सो रुपे करके दस बार करना गीट से बाहर निकाल देंगे आपको मुलेंगे क्या मजाग थोड़ी आप पैसे जमा करने हैं ऐसे नहीं होता आप एक से दो बार ही ट्रांजेक्शन करो इन फेक्ट तो बहुत सारे बैंकों ने बो 아काउट नंबर क्या है और एक दिया इसने चेक लगाया मतलब रामू ने एक चेक इसको दिया और इस लकान में डाले उस तो जैसे इसने चेक निकालने के अउस टाइम अगलेंड़न में बैलेंस जीरो होता है और हम पैसे निकालने पहुंच जाते हैं तो चेक हो जाता है बांस चेक बांस ओने से इसकी बेज़जयती हो जाती है एक तो क्या बेज़यती आपको पैसे कम भी होना तब भी चेक देने की facility प्रवाइड करो क्योंकि हम आपके regular customer हैं तो बैंक वाले बोलते हैं ठीक है हम ऐसा आपको facility दे रहे हैं आपके account में जब भी check डलेगा ना तो उस situation में क्या करैंगे हम उस situation में आपको पैसा निकालने देंगे यानि आपका खाता किस में show कर देंगे minus में इससे आपकी बेज़ती रुख जाएगी इससे बेज़ती नहीं होगी जब minus मे करेंगे तो bank वालों ने बोला हमारा क्या फायदा बैंक वालों ने बोला हमारा क्या फाइदा तो बैंक वालों ने वो रामू ने बोला जो ब्याज बनता है वो ले लीजिए तो ब्याज कितने टाइम का एक दिन का अगर एक दिन माइनस में रहा तो एक दिन का ब्याज लीजिए चार दिन रहा तो चार दिन यानि पर डे के इ आपका खाता नंबर यही रहेगा अब जैसे ही दुबारा आप 10,000 जमा कराएंगे तो आपके अकाउंट पे 5,000 तो ओवर्ड्राफ्ट वाले खतम हो जाएंगे और बाकी 5,000 पॉजिटिव बैलेंस आपको अब सिंपल सी बास सुन लो ना मोबाइल में एक पहले हच में आया क अब तो अनलिमिटट वाला आ गया ना पहले 10 रुपए उधार ले लिया करते हैं तो जैसे हम पैसे उधार ले लेते थे ना रिचाज कर लेते हमारा बैलेंस में चला जाता था लेकिन कॉलिंग हो जाता था तो पहले कंपनी ने निकाला था क्योंकि पहले तो यह बिजनस्मेन का बिजनस्मेन अगर ऐसे बोले कि चल ठीक है मेरे को पांच लाक रुपए का उधार दे दे तो वह तो बैंक वाला डेली बेसिस पर कितने का ब्याज लेने लग जाएगा पांच लाक पे लेकिन अभी इसका माइनस कितना गया पांच हजार और मालो सेम डे ही इसके अकाउंट में पैसे आ जाई है अगले दिन तो बैंक वाला इससे ब्यास तो लेगा लेकिन किस पर लेगा पांच हजार रुपए पर तो यह फाइदा मिलता है इसे बोलते हैं बैंक ओवरड्राफ्ट की फैसलिटी या ओडी तो यह देखो बैंक का से हमने लोन लिया यह जब्तक्र है कि धेड़ी दो साल के लिये नहीं है तो इसलिए बहुत कम समय के लिए तो इसलिए प्ट से कहां चला जाता है यह शौ्ट्रम बूरोंग हो गया शौ्ट्रम लोन रहे हैं ऐसे ही होता है कैस क्रेडिट सट क्या फारक होता है इस ने बोला रामु का रामु तू थ्री फोर फाइब सिक्स और इसके अंदर हमें एक काम करते हैं पांच लाख रुपए जम डाल देते हैं तो रामिय ने बोला भाई मेरे अकाउंट में नए अकाउंट में पांच लाख क्यों बोला कोई दिक्कत निया डाल दिया क्या दिकत है तुम्हें जौरत पड़ी कि हमारे दिमाग में एक रहता है जैसे मानलू ना कि आपके कमेटी आपने डाली हुई है या फिर आपके पास कहीं से पैसे भी आने तो आप पहले दिमाग कैलकुलिट कर लो इतना तो फड़ा हुआ क्रेडिट कार्ट से मैं उसको बस फैक नहीं वाला हूं कि मतलब ना चाहके भी आप क्या करोगे ना चाहके भी और फिर बिल देने टाइम पर बहुत मन दुखता है कि भाई बिल आ गया बताओ ये कहां सागे सचा कैस नहीं होते नहीं तो सेम बैंक वाले क्या करते हैं चलाकी करना हूं तो यहां से आपको transfer यहां पर कर लेना और जितना amount यहां transfer करोगे उसी पर हम आप से क्या लेंगे डियाज लेंगे तो यहाँ वाले case के अंदर तो आपका account 0 से minus में पहुंच जाएगा यहाँ वाले case में आपको लगता है ना कि मुझे कहीं कुछ खर्च करने है और हमारे पास पैसे है ही नी तो हम क्या करेंगे इस account से यहाँ पे transfer करेंगे तो इस facility को बोला जाता है cash credit like credit card credit card में क्या होता है पहले से ही balance डालके दे देते हैं जिसे बुलता है limit तो यह फरक है हमारा cash credit और bank overdraft bank overdraft का एक ही account होता है उसी में minus plus होता है cash credit के दो individual account होते है और bank वाले अब चला की यह चल रहे है sir एक question आता है sir bank overdraft में कितना एक करोड का check भी minus में चले जाएगा फिर वो आपके stock पे lien लगा सकता है आपके stock को रख सकता है अपने पास और अपने इस पास ले जाएगा sir यहां नहीं दिये तो वही जो होता है पहले जैसा जो काम होता है सब वैसे ही चलेगा 21 note repeat ठीक है sir अभी चलते है तो यह था हमारा कुछ liability का liability के बाद आ जाते है sir assets की side assets की side आ जाते है note number 20 तक था note number 20 के अंदर दिखा जाए तो property plant equipment नाम बदल गया fix assets intangible आपको पहले से ही पता था इसके अंदर आगे आपके यह assets की बात नहीं कर रहा है यह पूरे के लिए assets है मैं लिख देता हूं नहीं तो बच्चे बोलेंगा इसके बाद बात करते हैं इसके बात करते हैं पता यह बात खतम जैसे पहले करते थे वही करना इसमें ज्यादर दिमाग नहीं लगाना कि इसके इंदर यह माइनस यह प्लस बैसे ही है सिंपल और cash and cash equivalent लिख दिया यह बाते बस cash और bank की रहेगा cash in hand और cash at bank और कुछ जादर नहीं रहेगा सिर्फ ड्राने के लिए इतनी बाते लिखी हुए short term loan and advance वही बात आगे same repeat कर दिया था और हमारा आगे note no.20 अब बच्चा एक पुछा सर note no.21 बता दो note no.21 में क्या था सर note no.21 के अंदर हमारा था sales यहाँ पे sales लेंगे माइने sales return अगर GST हुआ तो डाल दिया यह extra डाल है मैंने अभी तक slaves का पार्ट है नहीं मैंने यह extra डाल तो फिर net sales दिखा इसका कहने का मतलब यह है बड़ी simple सी बात है तो यह सारा का सारा note था और P&L भी था हमारा तो सारा note तो cover नहीं किया हमने P&L की बात कर लेते हैं P&L के अंदर points देखते हैं sir क्या point है P&L के अंदर P&L के अंदर सबसे पहले revenue from operation फिर other income फिर total आ जाएगा फ फिर tax को माइनस कर देंगे net profit after tax और यह net profit after tax कहां पहुंच जाता है रिजर्वेंड surplus के अंदर पहुंच जाता है current year वाले schedule के अंदर सर carriage inward बता दो carriage inward और outward की बात करें तो carriage inward हो चाहे outward दोनों ही खर्चा होता है कई बार carriage inward हमारा purchase का part हो जाता है क्यूं sir क्यूंकि दुकानदार बोलते हैं sir इसके साथ किराया already included है जैसे कि मान लेते हैं आप Amazon से shopping करते हो तो वहाँ पे आपको किराया देते हैं तो वो carriage inward उसी ब सकते हैं या तो आप other expense में डाल दीए या फिर आप purchase के अंदर भी include कर सकते हैं depend on क्या है आपकी इच्छा है दोनों के लिए note दिया जाएगा sir calls in advance कहा आएगा calls in advance other current liability का पार्ट है other current liability का पार्ट है calls in advance फटा फट पूछते जाएए मैं बताता जाओंगा फटा फट से बच्चे बोलते sir hand raise नहीं हो रहा है hand raise नहीं हो रहा है अभी करते हैं hand raise और थोड़ा अगली class की भी बात करते है sir pndl का six point बता दो six point प्यंडल का six point सर six point कौन सा है pndl का एक दो तीन चार पांच छे चे है profit before tax कहां से आएगा इस खर्चे में से अब देखो अब बच्चे ने पूछ लिया तो मैं करीदे तो मान लेते हैं कि दस रुपए की यह income है दो रुपए की यह इंकम है यह बारा हो गया यह एक रुपए एक रुपए दो रुपए तीन र इसमें थर्ड माइनस फूर्थ होगा थर्ड माइनस फिफ्ट मैंने गलत लिख दिया पूर्थ हां बिल्कुल सही बोल रहे हैं यहां पर गलत लिख दिया थोड़ा सा यहां पर थर्ड होगा चलिए हाज जी स्टूडेंट वेरी वेरी गुड इवनिंग चलिए स्टार्ट करते हैं अभी तक हमने क्या क्या कर लिया आज एक हम छोटा सा सवाल देखने वाले हैं और आप सभी को नोट मिल गया होगा इसका जितने भी कर रहे हैं क्लास नोट पगेरा तो हमने सभी के नोट से खरक करें तो चलिए सर एक हम को डेकर टेस्ट लेने वाले होंं मैं जिहान रखिए अगली क्लास में पर क्लास के कोउ slaves को पर एक छोटा सा टेस्ट लेने वालों मैं आपसे तो चलिए सर एक हम कुश्चन करेंगे जिससे ये कुश्चन करने का क्या मतलब है सर क्या ये कुश्चन जो आप कराओगे अभी क्या ये एक्जाम में आएगा मैं कहूंगा नहीं सर ये कुश्चन एक्जाम में नहीं आएगा ल आप ध्यान से देखोगे तो सरिफ इसमें assets और liability है आपको इसको सही जगह पे पहुचाना है यानि जो assets में जाएगा एसेट में जाएगा चलिए format बना लेते हैं और आप सभी के सामने question भी है तो इसको कर लेते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है थोड़ा से इसको क्रॉप कर लिया जाए बड़े ये क्या हुआ क्रॉप अच्छा यहां से क्रॉप होगा चलिए सर ताकि हम काम कर पाएं इसके नोट पीछे बना लेंगे हैं ना इधर बना लेते हैं बैलेंच शीट अब जिन बच्चों को ना दिखे वो बता दीजिएगा प्लीज के सर वीज्वल नहीं है तो उसके इसाब से चलिए गए ठीक है सर अब बैलेंच शीट ना आप पहले ब्लैंक बना लेंगे पूरा पूरा ब्लैंक का मतलब ऐसे तो बैलेंच शीट में बहुत सारी चीज़े लिखी थी लेकिन यहां पे कुछ चीज़े यूज नहीं हो गया तो उसको नहीं बनाएंगे एक बार पढ़ लेते हैं फ क्रेडिटर शॉर्ट तर, आपका ट्रेड फेबल डिवट्र, लोंग रम में प्रोविजन, फो ट्रेक्र, Short Zero grad GP 가지고 जर रिजर्ड बर ब्लास ळोलन फीज़े ठाल बिड़्ट, रिजर्ड प्र से लोन लिया हुआ है तो यह लोन में चला जाएगा प्रोविज़ेह क 모든 ने यह जाएगा other, known, current asset, ठीक है, store item, spare parts मैंने बताया था, store, fixed assets, PPE, capital work in progress देखा था, finished stock देखा था, यानि एक tentative idea लग गया, सबसे पहले हमारा point होने वाला है, equity, and liability, इसके बाद होगा, point number one, shareholder fund, fund, इसके अंदर होने वाला है, share capital, और एक reserve, बाकी वो वाला नहीं रहेगा बाद वाला, ना, number two, number two, known, current, liability, अब देखें, number two पे पहले आपने कुछ और लिखा था, तर यहां कुछ और लिख रहे हो, तो जब इसके अंदर item नहीं होगा ना, तो जरूरी नहीं format बनाना है, उस format बेसे उसे हटा देंगे, काम असान करने के लिए, तो अभी तो इसमें बस सीख रहे हैं हम चीजों को ना, इसमें बस long term borrowing की discussion की गई है, तो long term borrowing, ठीक है ना, long term borrowing, long term borrowing, यह आगया A part, और B ना, provision भी है, तो long term provision, बस, वैसे हाला कि अधर long term भी था तो नहीं है, तो नहीं डालेंगे जी, आ जाते हैं अगले point पे, third point, third point है current liability, है ना, current liability, अब इसके अंदर short term borrowing भी नहीं है, तो नहीं डालेंगे सर, जो जो जानकारी है, उसी का बनाएंगे, जैसे A point, अगर मैं देखूं तो सबसे पहले short term borrowing है नहीं, और फिर trade payable है, तो A part दे देंगे, trade payable, सर, B part दे देंगे, other, current liability, और C part दे देंगे, short term, यानि मतलब सर, जो आइटम दे रखा है, उसी से related यहां जानकारी बनाना है, जो आइटम नहीं है, उसको लिखना ही नहीं है, ठीक है न, clear हो रहा है आपको, तो जैसे हमें, जो information मैंने पढ़के, अंदाजा लगा लिया कि यह यह बनेगा, दो मिनट लगने हैं, पढ़ने के बाद उसके पता ही चल जाता है, चलिए सर, इसके बाद यहां क्या करने वाले हैं, इसके अंदर, एक, दो, तीन, ए, बी, सी चलेगा है न, तो सबसे पहले, ए पार्ट होगा हमारा, पी, पी, ई, अब यहां, गुडविल वगएरा भी दिखा नहीं, तो बी लिखेंगे नहीं, हाँ, यहां पे एक यह दिखिगे है, कैपिटल वर्किन प्रोग्रेस तो बी इ ठीक है, इसके बाद सर, एक और आइटम, इसके बाद इसमें कुछ है नहीं, फिर दूसरा आजाएगा, हमारा, other current, other, known, current asset, बस, that's it, second part आजाएगा, second part क्या आजाएगा, current assets, current assets, current assets के बाद, इसके अंदर, नहीं, investment short term में डालनी कमाने मेरा, second यह, ऐसे आएगा, दो number आएगा, second ठीक है ना, इसके अंदर अब एपाट आजाएगा, हमारा, short term, हमारा investment तो है नहीं, तो हम लिख देंगा, सबसे पहले क्या, inventory, inventory के बाद आजाएगा, हमारा cash and cash equivalent, C part आजाएगा, इसमें क्या, cash and cash equivalent के बाद, short term investment, अब short term investment करा है, जैसे हमने loan दिया, short term investment तो ही नहीं, पता नहीं, क्या गलत सलत बोल देते हो, कहां साएगा, short term investment, investment है कहां, question में है investment, मुझे तो नहीं दिखा, short term loan and advance, बस यही रहने वाला है, other current assets में नहीं, कहां investment है, क्या है, अरे amount क्या है, नाम क्या है, यह इदर आ गया, यह investment यहां का नहीं है, यह यहां का होगा, आप एक बार देख लीजिए, नमरिंग को भी, मैं मिटा रहा हूँ अभी, यह नमरिंग आपके उल्टी से देनी होने चीए, गलत हो माना जाएगा, फिल, एक था, दो था, ठीक है ना, यह दो है, अब तीन में आ जाएगा, नहीं गलत लिख दिया मैंने, ए, यहां पे ए है, यह ए का, यह ए पार्ट होगा, यह सेकिंड पार्ट होगा, यह बी होगा, अब सी आ जाएगा हमारा नोन करेंट इंवेस्मेंट है ना, यह लिजिए, बैलेंशीट बना लिया हमने, ओबर्विव दे दिया, है सेर इंवेस्मेंट, ठीक है, तो मैंने यहां बना दिया बैलेंशीट, सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐसे रफली बैलेंशीट बना लेना है, clear, इसके बाद नोट बनाएंगे, हमें इसमें कुछ नहीं भरना, हमें नोट बनाना है, और यहीं से देख देख के नोट बनाना है हमें, ठीक है न, तो नोट के लिए मैं अगले पेज़ पर चल ले झाल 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 न्बर वन बनाते हैं हम शेर कैपिटल का इसी कही बनता है अब देखिएगा न्बर वन में सबसे पहले क्या लिखते थे हम authorized capital सबसे पहले क्या लिखते हम authorized capital अगर नहीं दे रखा तो आप इसे दैस भी छोड़ सकते हैं या इशूड को ही लिख सकते हैं नॉम्बर दो इशूड कैपिटल और हाला कि जो मैं ये तरीका फॉलो कर रहा हूँ एकदम गलत है मैं दुबारा बता रहा हूँ क्यों गलत है सर क्योंकि हमें पहले ये नोट नहीं बनाना चाहिए ये हमें सवाल देखना चाहिए पहले क्या दे रहा है हमें Secured Loan क्या दे रहा है हमें Secured Loan दे रहा है सबसे पहले क्या करना है आपने पहले पूरा फॉर्मेट बना लियो भले लैंक format blank बनाने के बाद आपने noting करने है, note का नाम जरूर देना है लेकिन number नहीं देना law में या examiner कभी भी ऐसे नहीं बोलता है कि number one पहले होगा number two फिर होगा हमेशा क्या रहता है कि आप numbering कहीं भी कर सकते है numbering का मतलब समझेगा, जैसे मैं इसे हटा ही देता हूँ सर्थ, इसे हटा ही देता हूँ सिर्फ आपके लिए थाकि confusion ना रहे है तो सबसे पहले हमारा क्या बन जाएगा मैंने heading डाल दिया note number नहीं डाला मैंने, सिर्फ डाल दिया note और लिख दिया long term borrowing इसमें क्या आ गया, secured loan क्या गया था हमारा, secured loan पहला point जैसे जैसे आएगा वैसे secured loan ठीक है, amount कितने कैसर secured loan का 10 लाक, पटाफट से 10 लाक लिख लेना है अब इसके बाद अगले point को देखेंगे creditor, creditor कहां जाता है trade payable में अब creditor trade payable में हम तभी बनाएंगे, जब हमारे पास creditor और bills payable दोनों available हो, यानि जब तक single item है तो हमें कुछ बनाने की ज़ुरत नहीं है अगर एक से ज़्यादा item है ना, उसी मतलब के head के अंदर तो बनाएंगे हम note अब देखते हैं, यहाँ पे bills payable तो कहीं पे है ही नहीं सर नहीं था कहीं bills payable तो हम directly creditor यहाँ लिख देंगे और इसके लिए कोई note की ज़ुरत नहीं है कितने रुपे? समझे बात यानि जब दो से ज़्यादा item होंगे उसके लिए note प्रुपाई एक से ज़्यादा item के लिए note को prepare करेंगे जो single ही यहाँ पे आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है और यहाँ पे bracket में लिख देंगे creditor मैं एकदम exam के point of view से बता रहा हूँ आपको यह चलिए अब अगले point पे चलते हैं हमारा जो जो होगया टिक मार से जाएंगे, यह भी होगया debenture, debenture भी हमारा यहीं का part है तो यहीं लिख लेते हैं debenture debenture यहीं का part है, लिख लेते हैं debenture कितने percent है? 6 percent debenture, कितने रुपे? 27 लाख चलो जी debenture पर भी टिक मार लिया provision for tax, short term provision का part होता है याद अखना, provision for tax, short term provision का part होता है एक note और बनाते हैं एक note और बनाते हैं short term provision और याद रखिए का note के आगे मैं gap छोट रहा हूँ यहाँ आपको भी छोटना है, ताकि हम बाद में इसके numbering डालेंगे हम इसकी numbering कब डालने वालें पता है? बाद में बाद में डालेंगे इसकी numbering पहली बार थोड़ा सा हटपटा लगेगा थोड़ा सा लगेगा क्या चल रहा है लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि इस question को दुबारा खुद भी try करेंगे, एक बार मेरा जो system देख लिया, फिर अपने हिसाब से इसी type पर try करें, तो आपको समझ में आएगा, sir full screen show नहीं हो रहा, ठीक है मैं छोटा कर देता हूँ थोड़ा तो दिखेगा, नाव आपको अच्छे से visual हो जाएगा, don't worry about it चल यह, short term provision में क्या है, provision for text provision for text 170 अब इसको share premium, share premium किसका part होता है, बताओ, बताओ reserve and surplus, यह सबसे बड़ा note बनता है तो इसके लिए अच्छे खासे जगह रखना, दो ही note सबसे बड़ा बनेगा एक reserve and surplus, और एक बनता है हमारा other expense का उसके बाद PPE, यह ध्यान रखना, तो मैं इधर लिख रहा हूँ note और यह है हमारा reserve and surplus, reserve and surplus, short form ले लिया पहले क्या था हमारा security premium, security premium कितने रुपे, 475 चलिए सर, आगे देखते हैं, यह भी हो गया, general reserve यह भी यहीं पर आएगा बीस लाख पचास अजार, तो general reserve, सर बीस लाख पचास अजार थोड़ाई दरोदर हो रहा है, manageable loan from data, अब data किस से हैं, जिसको समान उधार देते हैं उससे हमने loan ले लिया, loan from debtor, उससे हमने क्या करा, उधार ले लिया loan from debtor से, सर अब loan from debtor लिया, तो आपका है, तो यह loan ही तो आप इस loan को कहां लिखना चाहेंगे, अब आपके पास दो option है, short term में लिख लो long term में लिख लो, और अधर long term liability होता है, जाए उसमें लिख लो, ठीक है ना, तो मैंने यहाँ पे short term borrowing नहीं बनाया, वैसे short term में, नहीं short term में तो आएगा है नहीं, मैं long term में लिख देता हूँ, अब ये assumption, बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें पता नहीं चलने वाला, reserve and surplus, reserve and surplus में चला गया, generalism में, इसमें तो कुछ करना ही नहीं, सर्फ shifting कर रहे हैं, अब loan, loan हम डालेंगे यहाँ पे सार, अब बच्चे बोलेंगे सार हमें कैसे पता चलेगा, exactly, तो आप पहले practice करेंगे ना, सब पता चल जाएगा, loan from debtor, अब देखो, ये जो loan है ना, इसके कितने category हो सकते हैं, short term loan हो सकते हैं, तो short term loan में चला जाएगा, क्योंकि आपने debtor जिसको उधार माल दिया, उससा ही कर जा ले रखता है, दूसरा आपका हो सकता है क्या सर, दूसरा long term loan हो सकता है, long term में, तीसरा आपका other long term तो कुछ specific नहीं है, तो हम यहीं पे डालके से खतम कर रहे हैं, और कोई ज़्यादा tension ले नहीं रहे हैं, कितना दो लाद, नोट जिसके लिए लगे, provision for doubtful debts, कितने का है, provision for doubtful, आपका provision for doubtful debts हमारा है, 20,200, तो सर यह जो provision for doubtful debts है नहीं यह पहले से यह है, यह old वाला है, old वाला है जी यह, तो old वाले को न हम पता है क्या करते हैं, normally हम old वाले को profit and loss के credit में दिखाते हैं, या फिर हम liability में show करते हैं इसको, कहां पे सर, long term provision में show कर दो, या short term provision में show कर दो, वो आपकी इच्छ है, कहीं भी show कर सकते हो, प्रोविजन लिखा हुआ है, तो है तो provision, या तो long term provision होगा, या फिर short term provision होगा, तो normally debtor के उपर एक साल से ज़्यादा का नहीं होता है, एक साल के बाद settlement हो जाता है, तो हम इसे short term provision में मान के कर देंगे, short term provision, provision for debtor, बिलकुल, लेकिन होता नहीं है, बीस अजार दोसो, चलिए, प्रोविजन for depreciation, इसको आप long term माने, short term माने आपकी मर्दी है, लेकिन depreciation पर provision काफी लंबे समय तक चलता है, तो ये हमारा generally long term होगा, इसलिए सरिफ अकेला यही है, long term में डालने लाए, तो मैं इसी को डाल देता हूँ, अलग से 5,00,000,000, समझे, provision for depreciation always part of long term, इसके दो तरीके हैं दिखाने के, ये भी धियान रखिएगा, एक तो मैंने यहाँ पर दिखा दिया, दूसरा मैं क्या कर सकता हूँ, उसे assets में से minus कर सकता हूँ, जैसे provision for debtor, आप बोलते हैं सर, हम यहाँ पर नहीं दिखाएंगे, तो दूसरा option भी है, अभी तो मैं liability वाला पहले सिखा रहा हूँ, दूसरा option अलग कुशन करेंगे, क्यानि सीधा debtor में से minus करके दिखा सकते हैं हम, डिरेक्ली, लेकिन अभी हम पहले यहाँ से कर रहे हैं, ठीक है, चलिए, आईए, इसके बाद equity share capital, अब share capital का बनाएंगे note, अगर अथराइस capital दे रहे हैं, अगर अगर अथराइस capital दे रहा है, तो ठीक नहीं, तो डैस दाल के छोड़ दीजिए, इसके बाद issued capital, अब issued capital में दो बाते होंगी, या एक होगा equity share capital, एक होगा preference share capital, तो अभी जैसे जैसे आता जाएगा, वैसे करेंगे, सबसे पहले दे रखा है हमें, equity share capital, तीस लाग का, या तीन लाग का, तीन लाग का, तो आप सिंपल से बात है, आप लिख दो यहाँ पर, आगे प्रफरेंश शियर भी दे रखा है 8% यह कितने का है 10 लाग का बढ़ते जाएंगे एडवांस गीवन हमने एडवांस दिया है तो या तो यह शौट ट्रम एडवांस होगा यह लॉंग ट्रम होगा अब हमें पता नहीं चल रहा हम देख लेते हैं कहाँ पर बना रहे हैं एडवांस हमने शौट ट्रम में बना रखा है शौट ट्रम में मानके खतम कर देंगे मतलब सर हम जहां मर्जी बना सकते हैं अंदा आ जाए देखो अभी यहाँ पर कोई loan and advance 10 लाग ही लिखा है कितने काई सर ये है 372 372 और आप एक चीज़ देखिया क्या है दो-दो advance से check कर लेते है advance to staff भी है दो तो अब तो बराना पड़ेगा भाई तो एक advance है सरिफ क्या नाम से था advance advance given है कितने रुपे 3 लाग और एक है advance to staff advance to staff कितने यहां गया 55 इसके बाद झाल जी अब ये भी होगे डन अभी बहुत बच्चों के माइंड में बहुत सारे कोश्चन चलेंगे ऐसे चलते रहेंगे कोश्चन चलते रहेंगे लेकिन आप थोड़ा पेसेंस रखना पड़ेगा हमने चप्टर स्टार्ट किया है इसको हम फिर खुद करेंगे यह बाद ध्यान रखना और फिर आपके मंद से जो जहां जहां पुट करके करके फिर आप चेक करोगे उसको कैश क्या बैंक का भी बैलेंस है यहां नहीं है तो सर अकेला कैश तो इसी में चला जाएगा कैश अन कैश इक्विलेंट में कितने रुपे हैं सर दो पिछ अप्तर लूस टूल्स इनवेंट्री का पार्ट होता है लूस टूल्स तो इनवेंट्री का कॉलम बना लेते हैं यहां बना लेते हैं इनवेंट्री नोट inventories सर क्या क्या है loose tools देखो मुझे याद है बाकि आपको सामने रखना पड़ेगा register कितने पचास हजार लोजी पचास हजार इसके बाद सर क्या है इसके बाद है हमारा investment अब investment हमने किया है तो ये noon current investment है जब कभी भी आपको investment देगा ना कुछ चीज़े fix होती है जैसे कि मैं लिख भी दूँआ advance short term मान लेना advance to staff short term मान लेना सिर्फ investment है तो long term investment होगा हमें सा ठीक है न तो ऐसे कुछ बाते हैं जो कि हमारा assumption रहता है तो investment अखेला है बिचारा तो इसलिए इसके लिए कोई note नहीं बनाते है दो लाख पच्चेस हजा profit and loss account और bracket में लिख दिया losses तो profit and loss reserve and surplus का ही पार्ट है तो यहीं लिख देंगे profit and loss last year last year loss कितने थे तीन लाख इसको minus में लिखेंगे है ना loss को minus में लिखेंगे इसके बाद है debtor debtor क्या होता है trade receivable का पार्ट होता है तो सर्थ trade receivable के इलावा तो कुछ है नहीं इसमें कोई adjustment है नहीं तो मैं direct लिखने वाला हूँ debtor oh my god नहीं लिखा है trade receivable trade receivable लिखा ही नहीं चलिए trade receivable c के बाद यह आता है inventory के बाद यहां लिख देते हैं cash and cash equivalent 275 और सर्थ trade receivable कितना है 12,25,000 बड़ा कर देते हैं थोड़ा चलिए सर्थ trade receivable यह सब भी हो गया यह भी हो गया यह भी हो थोड़ा उपर नीचे हो गया हो miscellaneous expenditure अब देखें miscellaneous expenditure that is तो इसको दो जगे दिखाये जा सकता है ध्यान देजिएगा या तो आप क्या करिए यह तो रिजर्वेंस surplus से minus कर देजिए क्योंकि expenditure है अगर आपको लगता है कि इसे future में हमें लेके चलना है future में धीरे-धीरे minus करेंगे पी इंडल में से तो आप directly क्या कर सकते है अधर non-current assets में दिखा सकते हैं तो मैं इसे मान के चल रहा हूँ कि इसे भविष्य में मैं लंबे समय तक लेके चलूँगा carry down तो मैं non-current assets जो है अधर वाले में इसमें दिखा देता हूँ कितने रुपे का है तीन लाग 58,000 इसके दो option है या तो आप reserve and surplus से माइनस करिए या पिर यहां दिखाईए जो भी आपको लगता है उसे सबसे कर सकते हैं store item कितने रुपे fix assets 56,50,000 कोई dap web भी नहीं है भाई साब तो एक साथ ही लिख लेते हैं 56,50,000 capital work in progress yellow लिख रख था है भाई क्या डरने आली के हवाद है यह रख कितने 2,00,000 finished goods stock ही है भाई यह डरने आली बात नहीं है stock ही है finished goods से लिख देते है 7,00,000 अभी हमें note number नहीं देंगे अभी बिल्कुल भी नहीं दे ना note number भाई साब जल्द वाजी नहीं करना अभी सबका totaling पटा पट totaling कितनी जल्दी कर सकते हो totaling सबका बात खतम एक लाख 27,29,31 लाख 17,00,000 और 20,200 17,00,000 था एक सत्तर था एक सत्तर था भाई एक नब्बे दो सो और यह माइनस का 3,00,000 आ जाएगा तो 45,00,000, 20,50,000 माइनस में 3,00,000 22,00,000 यहनी 22,00,25,000 मैं इधर लिख देता हूँ बड़ा बड़ा इसका total कर लेते हैं 75,00,40,000 चार लाग यह 75,00,200 था 7,00,200 था यह बताना FG छीक है यह 12,00,200 इधर लिख रहा हूँ चलिए 13,00,000 इसका कितने 92 यह तो 3,72 है 4,72 चलिए सथ अब हम क्या करेंगे हर किसी को अपनी जगे प्लॉट कर देंगे 30,00,000 long term borrowing 30,00,000 long term borrowing कैसे काम करना है वो देखिए इसके बाद दूसरे नोट का क्या है 1,90,200 short term provision 1,90,200 यह भी कर लिया यह भी कर लिया इन्वेंटरीज 12,200,00 इन्वेंटरी 12,200,00 चलिए यह भी डन हो गया इसके बाद शेयर कापिटल 13,00,00 इसके बाद आ जाते हैं लास्ट है सॉट्रम एडवांस चार लाक सताई सजाद शोट्रम लोन एडवांस चार लाग अब नोटिंग किसके लिए हमने करना है वो देखिया देखिये इसका नोट बनाया है एक नमबर इसका नोट बनाया है दो नमबर इसका नोट बनाया है तीन नमबर इसका तो नहीं बना इसका भी नहीं बना इसका बना है नहीं बना इसका बना है चार नमबर और PPE का नहीं बना इसका भी नहीं बना इसका भी नहीं बना इसका भी नहीं बना inventory का बना है 5 नमबर cash and cash का भी नहीं बना इसका 6 नमबर तो 6 नोट बना है अब आपको यहाँ ध्यान देना है share capital को एक number देना है तो ये रहा share capital इसको देदो note number 1 ऐसे देना है आपको इसके बाद reserve and surplus को दो number मिला है तो reserve and surplus को note number 2 इसके बाद हमारा long term borrowing को 3 number तो long term borrowing को note number 3 यानि आपका ऐसा नहीं हो के 1, 2, 3 ऐसे कभी होई नहीं पाएगा आपका सवा आपको जैसे जैसे question मिलेगा वैसे वैसे करते जाना है इसके बाद देखा जाए short term borrowing को 4 number noting हम सबसे बाद provision noting बाद में देंगे तो short term provision यह रहा 4 number इसके बाद देखा जाए तो 5 number inventory तो 5 number inventory और 6 number यह तो सबको noting number भी मिल गया exact और यहां से total करके वहां भी shifting कर दिया अब इसका total करना है दोनों साइड मैच हुआ तो ठीक नहीं तो फिर देखेंगे बहुत हैवी हैवी amount है यहागे 83,60,000 200 अभी धर का भी देख लेते हैं 56 अकेला ही ले गया यह तो trade receivable कितना है बारा लाग है या क्या है बताने एक बाक debtor 12,25,000 तो बहुत ज़्यादा हो गया 2,58,000 61,202,73 ओके 12,25,000 यह तो बानवे लाग आग है इसका total check करें एक बार सही लिखाए और गलत लिखाए total check करें इसका उपर वाले करें फिर के लगू लिटर नहीं लाएं जितने बच्चे लाइव में फटा फट टूटल करके बता दे यार है बानवे 60 बानवे 60-200 एक बार देख लेते हैं हाँ नौ लाग का कोई आइटम छोड़ दिया है है हमने यह 20 शेर प्रीमियम गलत लिखा है यह गलत लिख दिया हम अपर लाग रहा है यह शेर प्रीमियम है कितना यह ठीक था जर्नर रिजर बीस लाग पचास थे ठीक है देखते हैं कोई बच्चा लाइव में बता रहा है लांग ट्रम बोराइंग बोल रहे हैं 39 लैक का होगा 27 29 और यह 10 लाग है कैसे क्योड लोन बताईए जी 10 लाग है तो 10 और 27 37 और 2 पुन ताल आटो के मैंच पुर्ण लादे जी एस समया हुई लुटवग जीए अचलिए यद लुटवग पुट लुटवग लुटवब 92, 60, बिल्कुल चलिए, अब एक बार मैं overview देता हूँ बुक में छोड़ी है, बुक का कोई दिक्कत निया, बुक में कह रहे हैं बच्चे सर, 86, 200 है बुक वालोंने क्या कराओगा, रिज़र्वें सर प्लस में से वो जो expenditure लिखा है न, वहाँ माइनेस कर दिया पहली बात और दूसरे ये सारे provision वहाँ से adjustment मार गी है, लाइव लिटी में ना दिखा के, उससे कोई फरक नहीं पड़ता, balance sheet के total से तो सबसे पहले क्या करना है, हमारे पास सवाल given होगा, पहले हमें पूरे सवाल को पढ़ना है, अभी हमने पी एंडल नहीं बना है, स्रिफ balance sheet बना है, इसको practice करना है सबसे पहले आपने क्या बनाया पूरा balance sheet बनाया balance sheet बनाने के balance sheet को पढ़ा पढ़ने के बाद जो item requirement था वो कर लिया noting पे ध्यान देना है noting में क्या करना आपने पहले line खीच लेनी है और फटा फट जैसे मिले जैसे मुझे पहले क्या मिला साथ पहले मिला secured loan तो मैं यह नहीं कहूंगा कर note number one ही बनाऊंगा secured loan मिला तो भाई या long term borrowing का पार्ट है न तो लिख दिया यहा long term borrowing इसके बाद दूसरे number पे क्या मिला मुझे creditor, creditor अकेला था तो direct लिख दिया debenture यह भी long term provision for tax तो दूसरे number पे यह पहले number पे यह बनाए या फिर यह बनाए लेकिन note number इसका क्या है? 3 और इसका 4 है ऐसा जरूरी नहीं है जो पहले number पे बनेगा उसी का note number होगा noting तो हमारा balance sheet के accordingly चलेगा इस बात को आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है बच्चे पूछने कौन सा चेप्टर है? final account चेप्टर है unit 2 book में 8 चेप्टर है जो भी हो 7, 8, जो भी whatever name हो भाई मैंने पहले ही कहा कि जो बच्चे कह रहे हैं सर्कुछ नहीं समझ में आ रहा कोई बड़ी बात नहीं है आपको पहले दो तरीके के बच्चों को समझ में नहीं आ रहा होगा जिसने पहले पिछला noting नहीं किया उसको तो कुछ नहीं आएगा जिसने noting किया है उसे 100% समझ में नहीं आएगा ऐसा हो ही नहीं सकता 50% आ रहा है 30% आ रहा होगा तो जब तक इसे आप दुबारा नहीं करोगे तो आपको definitely फिर से नहीं आने वाला फिर से नहीं आएगा इस बात का ध्यान रखना है आपको तो एक बार जैसे मैंने ये कराया है एक बार ये पूरा noting करोगे फिर इसे बिना देखे करना है एक बार आपको कुछ एक point है जहां confusion होता है जैसे investment हमेशा long term में डालिएगा debenture हमेशा long term में डालिएगा वो practice करते करते आपको आ जाएगा ऐसी बात नहीं है बच्चों का कहना amount कैसे डाला देखिए पहले इसका total किया ये total किसका है sir long term borrowing आ गए लिख दिया long term borrowing इसके बाद ये total किया ये किसका है short term provision ये ही total मैंने कहां लिख दिया short term provision ये देखिए इसके बाद अगला क्या है ये sir reserve and surplus तो मैंने कहां लिख दिया ये जाके same reserve और इस तरीके से डाला है मैंने बिल्कुल प्रोविजन देखो प्रोविजन बच्चे कह रहे है sir long term मैं आगा short term दोनों में आ सकता है भाई depend on के किस पे है depend depend का मतलब sir अगर मैं मान लो कि मैं accountant हूँ आप मेरे मालिक हो मैं पूछ लूँगा भाई साब ये provision कितने सालों के लिए आपने बोला तीन साल का है पागली ये तीन साल का है तो मैं long term में डाल दूँगा और आपने बोला कि भाई अभी दो मेहने में तो खदम कर देंगे इस provision को मैं short term में डाल दूँगा तो जब हमसे कोई बताने वाला होगा तब तो हम अपने knowledge के इसाब से डालेंगे जब कोई बताने वाला नहीं हो तो अजम्शन के इसाब से डालेंगे आप short term में डालिए चाहे long term में डालिए final account को करने से पहले हमें कुछ adjustment समझ लेना चाहिए अब जितने बच्चे भी नए जोइनिंग है उन सभी बच्चों को मैं बोलना चाहूँगा कि इस chapter को आप starting से class देखिए और इस chapter में आप continue हो सकते हैं और जो previous chapter है वो recorded format में आपको मिला हुआ है sequence है और उसको आप recorded format में देख सकते हैं दोनों चीजे मैंने बता दिया है अगर जो बच्चे आज first class ले रहे होंगे तो आज वाली class समझ में आ जाएगा ऐसा नहीं है कि नहीं समझ में आएगा simple सी बात है ठीक है न तो वो भी आप जुड़े रह सकते हैं लेकिन पुरानी classes भी देखेंगे सर class का notification नहीं आता है आँ notification के लिए मैं ये कहूँगा scheduling हम लगा रहे हैं पहले और अभी मैंने 6 बज़े की class की हुई है although तो 6 बज़े की class ले रहा हूँ आज 6 से जो भी time आगे चलता है पहले commitment करते हैं तो पूरा नहीं होता अब आगे देखते हैं कहा तक खीच पाते है आज की class ठीक है तो चलिए sir देखो सबसे पहले आप समझना बातों को फाइनल अकाउंट कहलो या कहलो आप confidential statement या कहलो financial statement बात एक एट अगर मैं accounts के process की बात करूँ ना process of account घ्यान देना अगर मैं process of account की बात करूँ Process of Account तो Accounts के अगर मैं Process के Accounting की कैसे जाती है उस Process से Related समझ लेते हैं कैसे करते हैं सर अकाउंट के अकाउंट करने के लिए सबसे पहले तो आप के पास Transaction होना चाहिए Transaction का मतलब सर यानि जो काम किया है वो होना चाहिए जैसे ही आपके पास Transaction आया आप उसे कर देते हो Journal Journal के Format में ले जाते हो जैसे ही आपने Journal की असर हम इसे क्या करते हैं हम इसे Laser में Convert करते हैं जैसे ही हमने Laser में Convert कर दिया देन हम Trial Balance बनाते हैं और Trial Balance एक ऐसी चीज है जिसके अंदर हमेशा Debit is equal to Credit बनता है Debit is equal to Credit का मतलब हम ये मान लेते हैं लगबग लगबग के हमारा ये सारा प्रोसेस एकदम ठीक चला है अगर हमारी गलती किसी भी प्रोसेस में रहती है तो उस वज़े से हमारा ये वाला systematic जो हमारा rule है Debit is equal to Credit होगा ही नहीं कभी पहली बात समझ रहे हैं बात को अब यहां तक तो ये क्या है हमारा accounting का एक प्रोसेस अब Trial Balance कैसे बनता है सर Trial Balance बनाने का बड़ा simple सा funda है आप सभी ने पहले देखा भी होगा और आपने बनाया भी है ऐसा नहीं के नहीं बनाया है सिर्फ देखा ही है और ये बाते जो Trial Balance वाली में बात कर रहा हूं ये चीज़ें आपको 11 भी class के अंदर सिखा दिया जाता है कुछ ऐसा Trial Balance होता है और इस Trial Balance के अंदर एक होता है हमारा debit और एक होता है हमारा credit उपर लिखा होता है Trial Balance और मैंने मानलों यहां लिख लिए particular और यहां पे आपकी detail लिखी होती है जैसे 1 2 3 suppose capital है तो यहां capital लिखा होगा capital पांच लाग का है तो then पांच लाग लिखा होगा अगर asset है assets लिखा होगा 4 लाग का है तो 4 लाग लिखा होगा cash का balance है तो cash का लिखा होगा 1 लाग है तो 1 लाग लिखा होगा इस तरीके से हमारा इसका total पांच लाग रुपे और इसका तोटल पांच laag रुपए, ये टोटल हमेसा मेंच हो जाता है, तो हम ये मान लेते हैं हमारा trial balance बनाना confirm हो गया मतलब कि trial balance हमारा ठीक है, और ये sir, ये trial balance बनता किसकी मदद से, ये trial balance ऑलवेज बनता है, laser की मदद से, याणी इस laser की मदद से इसके बाद बाद बच्चे कहरे हैं voice नहीं आरी एक बार बता इस आ री है नहीं आरी सभी बच्चे बता दें कि नहीं तो फिर मैं यहां से increase करूं एक बार बता इस झाल है या नहीं सर आ रही ओके ठीक है नहीं तो मैं यहां से अगर इंक्रीज करता हूं कई बार वोइस क्या हो जाता है वह बहुत ज्यादा लाउड हो जाता है बच्चे परिशान हो इसलिए मैं मीडियम रहता हूं ठीक है तो यह ट्राइल बैलेंस इतनी कहानी जितनी भी मैंने आपको आज पताया है इस डिसकेशन में जितना भी अभी तक डिसकेशन हुआ है इसमें कोई नई बात नहीं है कॉमर्स वाले बच्चे के लिए हां आर्ट और साइंस वाले बच्चों के लिए हो सकता है बिल्कुल नई बात है तो सर यह सारी बाते आपको पता है और आपने 11 क्लास के अंदर और फर्स्ट य र के अंदर और 12 क्लास में भी कई बार किया हुआ है अब मुद्ध की बात आती है कि अब हम इसकी मदद से इसकी हेल प से हमें एक अकाउंट तयार करना होता है सर इतनी हमने क्यों अपनी मतलब दिमाग लगाया ये करो वो करो ताकि हम इसकी मदद से बना पाएं अपना profit and loss और ताकि इसकी मदद से हम बना पाएं अपना balance sheet क्योंकि accounts का एक ही objective, main objective देखा जाये तो to prepare financial statement for calculating profit and loss and financial statement इसको हम financial statement भी बोलते हैं final account को तो हम एक ही मुददा रहता है कि हम correct profit and loss निकाले और correct balance sheet बना पाएं इसलिए हमने इतनी ज़्यादा यहाँ पे जितना भी ये इतनी कहानी और इतने पापड जो मैंने बेले हैं वो इसलिए बेले हैं ये ताकि मैं वहां तक पहुँच पहूँ profit and loss और balance sheet तर लेकिन profit and loss और balance sheet आपका गलत आ जाए तो आपकी इतनी मेहनत पे क्या हो गया पाने फिरिया सर अगर मैं बोलू के सर ये जो भी निकाला है आपने गलत है तो इसका मतलब क्या हो गया ये तो सारी कहानी इतनी मेहनत में दिक्कत हो गई करने में क्या फाइदा जैसे मैं एक मज़े की बात बताओ ना मैंने एक लाग रुपे का उधार माल खरीदा था जो मैं ट्राइल बैलेंस में लिखना भूल गया जर्नल भी करना भूल गया लेजर भी करना भूल गया तो एक लाग का उधार माल खरीदा था तो उसको मैं नीचे नोट में लिखू कर दें अगर ये बाते जो कि हम trial balance के अंदर incorporate करना भूल गए हैं और बाद में हमें ये बाते लिखी हुई मिलती और अपने financial statement में incorporate कर देते हैं तो हमारा financial statement तब गलत नहीं माना जाएगा क्योंकि इसके impact को मैंने यहां पर क्या कर दिया है reflect already कर दिया है तो sir ये वाले जो points मैं यहां पर बताएं ये क्या sir इसे कहीं भी reflect नहीं किया होगा हमने जी हाँ इसको हमने कहीं भी reflect नहीं किया होगा तो sir इसका मतलब इस जो भी point को हम यहां पर reflect करेंगे हमेंसा दो जगह लेके जाएंगे एक debit में लेके जाएंगे और एक कहां लेके जाएंगे credit में लेके मतलब क्या होता है adjustment का मतलब होता है जो चीजे हम trial balance के अंदर या पहले किसी जो हमारा process of accounting है वहाँ पे हम करना भूल गये थे और बाद में अचानक से याद आया उसको नीचे point बना के लिख दिया that is called adjustment और adjustment की हमेंसा double entry होगी क्योंकि accounting double entry bookkeeping पे इसको मैंने आज से पहले कहीं लिखा ही नहीं तो कहीं ना कहीं तो debit और कहीं ना कहीं credit करना पड़ेगा तो हमें इस trial balance हमें always given होगा और इसके साथ कुछ point भी given होगे जैसे point 3 जैसे मैंने लिख दिया suppose closing stock जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पर मान लेते हैं depreciation तो बहुत सारे point आपके यहाँ पर लिखे होते हैं सभी बच्चे aware हैं कि इस तरीके के आपने questions किये हुए है soul proprietor के तो यह हमारे adjustment होते हैं तो हमें पहले जो adjustment हमने किया था वो as per the old format balance sheet के हिजाब से देखा था कि मैंने ब गोला simple liability में जाएगा और एक expense में add हो जाएगा यही सीखा हुआ है closing stock कहां जाएगा सर ट्रेडिंग में जाता और balance sheet में जाता है लेकिन अब ना तो trading है और ना ही balance sheet है balance sheet है तो लेकिन वो क्या है पूरा categorize तो अब जो मैं adjustment बताऊंगा कि exact कहां पे जाएगा उसके हिसाब से बात करेंगे तो इस chapter के अंदर आगे बढ़ने से पहले आपको adjustment की knowledge होने चाहिए मैं दिखा भी देता हूँ मेरा मन तो कर रहा है कि मैं आपको यह सवाल करा दूँ और that is आपको देखो debit or credit क्या given है यह trial balance given है trial balance के नीचे बहुत सारी information given है total 10 no information given है और यह जो information given है इसको adjustment जो कि हम सीख रहे हैं तो इस adjustment को कैसे handle किया जाएगा किस जगह पर minus किया जाएगा किस जगह पर plus किया जाएगा पहले उसके हम कुछ 10-12 जो भी note बनते है में में वो note बना लेंगे उस note को बनाने के बाद फिर हम इस chapter के अंदर start करेंगे इसको करने के ठीक है न तो चलिए आईए मेरे साथ यहां तक आपको clarity होनी चाहिए कि हम क्या पढ़ने वाले हैं तो आते हम आगे सर note बनाने के लिए यानि सर adjustment स्टार्ट करते हैं हम पहले और यह adjustment आपको भी मैं कहूँगा एक ही जगा रखें ताकि आगे दिक्कत ना हो adjustment की बात कर रहे हैं तो adjustment number मैं one लिखने जा रहा हूँ सर सबसे पहला adjustment कौन सा है? adjustment number one लिखने जा रहा हूँ यह है closing stocks related जिसको closing stock के दूसरे शब्दों में आप inventory भी कह सकते हो इसको क्या कह सकते हो? inventory अगर मैं closing stock की बात करूँ तो यह दो जगे हमें देखने को मिल सकता है सवाल के अंदर सवाल में दो जगे और इसको अगर दो जगे देखने को मिला तो किस तरीके से tackle करना यह भी पता होना चाहिए आपको या तो यह आपको given हो सकता है trial balance के अंदर या तो trial balance के अंदर given हो सकता है या फिर आपको यह given हो सकता है कहां adjustment में सर मतलब क्या हुआ इसका मतलब बिल्कुल आप ठीक सोच रहे हो अगर मैं trial balance की बात कर रहा हूँ तो trial balance के अंदर कौन सी बात होती है और adjustment में कौन सी बात होती है यह दिखा देते हैं अगर मैं बात करूं कभी ऐसा भी हो सकता है possibility के आपको closing stock इसके अंदर देखने को मिले और कई बार ऐसा भी हो सकता है के closing stock कहां देखने को मिले बाहर जैसे कि यहाँ पर closing stock आपको बाहर देखने को मिल रहा है तो that is adjustment में given है और अंदर given है तो यह given है हमेशा life में याद रखना जब भी trial balance के अंदर entry आएगा तो हम इसका कभी भी कुछ नहीं करते हैं इसको हम सिर्फ only transfer करते हैं transfer या तो balance sheet में करते हैं या P&L में करते हैं that is मतलब इसको यहाँ से उठा के या तो balance sheet का item है तो balance sheet में ले जाएंगे और P&L का item है तो P&L में ले जाएंगे आपको पता चली गया होगा सर अगर adjustment में given होगा तो very clear तो कितनी entry होंगी यहाँ पर adjustment में given हुआ तो sir 2 entry होने वाली adjustment में given हुआ कहां कहां adjustment में given हुआ दो entry होगा क्योंकि पहले trading account होता था अब तो trading account नहीं है अब balance sheet है तो एक तो चला जाएगा हमारा कहां पे sir balance sheet के अंदर एक तो balance sheet के अंदर चला जाएगा और एक चला जाएगा statement profit and loss के अंदर ठेक है न एक चला जाएगा balance sheet में और एक चला जाएगा profit statement और येकीन मानिएगा ये आपके बहुत helpful रहेगा सारे adjustment को हम यहां कर लेंगे और ज्यादा adjustment नहीं है बस थोड़े से हैं वो assets में जाएगा और current assets के अंदर आगे section आता inventory inventory current assets में जाएगा और आगे section क्या आता है हमारा inventory आता है लेखिन सर अगर profit and loss में हुआ तो कहां जाएगा ये जाएगा हमारा change in change in inventory ये change in inventory में जाएगा लेखिन सर अगर सिर्फ और सिर्फ balance sheet के अंदर trial balance के अंदर ही हुआ तो क्या करेंगे आप तो very simple trial balance में हुआ तो एक ही entry होगा सिर्फ जाएगा balance sheet के अंदर और balance sheet में भी कहां चला जाएगा ये सिर्फ और सिर्फ current assets के inventory section में समझ में आई बात आपको यानि trial balance के अंदर है तो मैंने भी समझाया आपको sir trial balance के अंदर है तो उसकी दो entry नहीं करनी उसकी तो बस transfer entry करनी होती तो एक ही जगा गया और adjustment में है तो कितनी जगा चला गया सेम जगा चले गया आगे देखते हैं अब कई बार examiner क्या करता है जो closing stock को गवन करता है ना closing stock को या किसी भी stock को गवन करता है वो as2 करता है तो as2 हमें कुछ ग्यान देता है कुछ सिक्षा देता है as2 as2 accounting standard 2 वह कहता है कि भी आगर आपको कभी भी आपके stock की value दो नजर आए stock की value दो नजर का मतलब आपने खरीदा है वो अलग एक value है लेकिन उसको market में अगर valuation लगाए जाए तो उसकी value एक अलग है तो आपको हमेशा books of account में which ever is lower होगा उसे record करना चाहिए ना की जितने का खरीदा है आपने या फिर ना की जितने का market value है तो note section यहाँ में डालने जा रहा हूँ sir क्या note है note की अगर बात करें तो closing stock को लेके note when when market value और इसी को realizable value भी बोल देते हैं जर market value market price बोल दो when market value and cost price both are given जब market price और cost price बोथ are given then we will be taken हम कौन सा लेंगे sir whichever is is lower whichever is lower जब दो value दे दे तो हमें कौन सा value चुनना चाहिए sir whichever is lower value को हमें चुन लेना चाहिए जो बड़ी CDC बात है आपे ठीक है sir इस समझ में नहीं आया एक example हो जाए तो ज़्यादा बढ़िया समझ में आएगा तो चलिए मैं example ले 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 लो मान लेते हैं मेरे पास closing stock given है मैं cs लिखूंगा closing stock 50,000 और इस 50,000 के मैं bracket में लिख रहा हूं market price जो है उसका है 40,000 तो हमें अब adjustment में है तो दो जगए दिखाना है लेकिन 50,000 लेके चले हैं 40,000 तो whichever is lower का मतलब जो दोनों में से कम है तो here answer जो हम amount लेके चलेंगे that is 40,000 एक और example देखिए अगर मैंने कहा closing stock का value मेरा 50,000 है बट इसी का same का market price जो है मेरा वो कितना है सर 60,000 तो अब बताइए हम answer में क्या लेके चले कौन सा amount लेके चले तो that is आपका जवाब होगा सर अब 50,000 लेके चलना होगा अब चलना होगा आपको 50,000 रुपीज लेके पहला adjustment हमने done कर लिया इसे separate एकदम separate लेके चलिएगा mix मत करिएगा question के बीच में क्यूंकि मैं पहले सारे adjustment कराने वाला उसके बाद हम सवान पर आएँगे तो पहला adjustment हमने done कर लिया किसी बच्चे को इसमें कोई problem है तो बता सकते हैं किसी बच्चे को इसमें problem है तो बताईए मुझे लगता है यह अच्छे से clear होना चीए कि बहुत पहले भी हमने यह करा हुआ है कई बार करा है एक बार नहीं किया हुआ है ठीक है ना चलिए सर outstanding और मैं बात करूँगा outstanding expense की और इसके कई नाम है outstanding को हम area भी बोलते है या फिर हम इसको unpaid भी बोलते है या फिर हम इसको due भी बोलते है या फिर हम payable भी बोलते है तो देखिए कितने सारे नाम है इस outstanding के जो different different तरीके से हर जगह जगह बोले जाते हैं जो कि मैंने लिखा है अब देखिए outstanding के इतने सारे नाम है अब अगेन मैं कहूंगा इसके अंदर सर आपको outstanding दो जगह देखने को मिल सकता है पॉसिबल है कि आपको outstanding देखने को मिले अपने trial balance के अंदर और ये भी possible है कि आपको outstanding देखने को मिले कहां अपने profit and loss के अंदर सरी आप adjustment के अंदर दो जगह की बात करें तो या तो देखने को मिल सकता है आपको कहां सा trial balance में या फिर आपको देखने को मिल सकता है अजिस्मेंट या trial balance या sir adjustment सर अगर trial balance की बात करें तो इसकी entry कहां होगी सर अगर trial balance में given हो तो इसको हम ले जाएंगे कहां ले जाएंगे sir other current liability सीधा इसका कोई ऐसा नहीं है या तो मैं पूरा ही लिख देता हूँ अधर current liability जो है वो आपको याद होना चीए कहां जाता है current तो अगर आपका outstanding given हो तो आप समझ में आया कैसे करेंगे इसको current liability के other current liability के अंदर आपको लिखना है इसको ठीक है ना current liability के other current liability में लेकिन adjustment हुआ तो अगेन आपको पता है कितनी entry करनी है adjustment के केस में sir दो entry करनी है sir दो entry कहां जाएगी एक तो as a t's हमारा same आ जाएगा जो हमने यह लिखा हुआ है sir एक तो same sir दूसरा दूसरा यह चला जाएगा हमारा एड हो जाएगा in expense add हो जाएगा in expense sir कौन से expense में एड होगा जिससे related outstanding होगा तो वह एड हो जाएगा अगर interest हुआ तो finance cost के अंदर एड होगा अगर wages हुआ तो employee cost में एड होगा अगर journal expense हुआ तो other expense में एड होगा यानि जिस expense से related है वहाँ पे जाके यह क्या हो जाएगा जाके सीधा added हो जाएगा यह तो यह क्या था हमारा outstanding लेकिन कई बार सवाल आपको problem कब create करता है जैसे कि आपको न कई बार यहां पे कुछ loan के उपर कई बार बात करता है loan की बार में बात करनेंगा पहले यहां तक देखिए हम basic basic से लेके चल रहा है इसमें किसी को doubt है तो बताईए यह clear है किसी को doubt यानि मैं दोनों section लेके चल रहा हूँ अगर ऐसे ट्राइल में हुआ ट्राइल का मतलब क्या कह रहा हूँ कि अगर इसके अंदर हुआ तो तो सीधा आप जाना एक current liability में अधर current liability में लिखे देना लेकिन adjustment हुआ तब तो दो entry करने पड़ेगे ठीक है कि किसी को दिक्कत इसमें नहीं थार्ड अजिस्मेंट हो जाते हैं hidden adjustment या hidden को एक साथ लेंगे prepaid या फिर unexpired expense अगर मैं बोलूं prepaid या न एक्सपैड तो आपको अच्छे से पता सर यह asset होता है ठीक है सर अगेन यह दो जगह देखने को मिल सकता है कहां कहां देखने को मिल सकता है दो जगह एक तो trial balance में देखने को मिल सकता है और सर कहां देखने को मिलेगा और सर balance sheet में देखने को मिल सकता है तो trial balance में हो सकता है trial balance को shortcut में TV लिखे देता हूं और adjustment को में shortcut में ADJ लिखे देता हूं ठीक है ना adjustment में देखने को मिल सकता है trial balance में देखने को मिल सकता है चलिए सर अगर adjustment की बात करें तो कहां जाएगा और trial balance की बात करें कहां जाएगा पहले adjustment पढ़ लेते हैं सर अगर adjustment में गया तो दो entry सर दो entry कहां कहां नमबर बन प्रीपेड है यह सर तो यह एक तो चला जाएगा हमारा statement profit and loss में एक मैं चोटा सा back करना चाह रहा हूं मैंने यहां पर लिखा नहीं मैंने बस कह दिया कि add हो जाएगा other expense में लेकिन सर where is other expense other expense in the कहां पर statement profit and loss तो मैं यह थोड़ा बताना भूल गया था तो मैं यहां पर correct कर देता हूं फिर वापस आ जाएगा यह statement profit and loss के other expense में चीक है आगे चलते हैं सर statement profit and loss सर statement profit and loss में कहां जाएगा सर यह खर्चा less हो जाएगा less हो जाएगा from from expense less हो जाएगा from expense सर less हो जाएगा from expense का मतलब क्या है अगर आपका prepaid हुआ salary employee cost में चला जाएगा employee benefits जो है अगर interest हुआ तो finance cost में चला जाएगा अगर आपका मान लेते हैं कोई और other expense हुआ जिससे rent हुआ तो कहां चला जाएगा other expense में तो जिसका जो जगह है वहाँ पे जाके यह क्या हो जाएगा minus हो जाएगा दूसरा चले जाएगा यह balance sheet के अंदर कहां चला जाएगा यह balance sheet में sir balance sheet में क्या होगा इसके साथ balance sheet के अंदर यह आ जाएगा हमारा current assets में जाएगा current assets में जाएगा सर current assets के कहां जाएगा ये current assets के अंदर एक section ओता है other current assets other current assets वहाँ चला जाएगा other current assets ये G F या G के आसपास बनता है हमारा तो ये रहेगा लेकिन सर अगर trial balance में given है तो सिर्फ एक ही जगा जाता है सर अगर trial balance में given हो ना तो उसको सिर्फ और सिर्फ इसके according सोच के हम कर देंगे मतलब सर trial balance में given हो तो सिर्फ और सिर्फ जाएगा वो current assets other balance पहले देखे कोई डाउ trial balance में given हो तो उसको assets मान के हम खतम करेंगे तो अभी हमने तीन देखा adjustment एक देखा closing stock देख लिया एक हमने क्या देख लिया प्रिपेड और एक देख लिया चलिए अब आगे चलते हैं depreciation depreciation अगर हम depreciation की बात करेंगे तो यह बहुत ज़्यादा typical concept आ जाता है बच्चों के लिए क्योंकि depreciation दो तरीके के होते हैं सर दो तरीके के कौन से depreciation होते हैं depreciation दो तरीके का होता है एक होता है हमारा सिर्फ depreciation और एक होता है provision for depreciation एक होता है provision for depreciation ध्यान से देखिए गाई इसके अंदर मैं थोड़ा आगे detail तक लेके जाओंगा concept को क्योंकि मैं दो दो करके ज़्यादा लंबा ने कीचना चाता इसको अगर depreciation की बात करें तो अगेन ये दो जगे गीवन हो सकता है सर दो जगे कहां गीवन हो सकता है maybe possible है आपको देखने को मिले trial balance में और maybe possible है आपको ये देखने को मिले adjustment में ज़्यादा से ज़्यादा आपने adjustment में देखा होगा तो possibility है ये देखने को मिल सकता है trial balance में और ये भी possibility है ये देखने को मिल सकता है आपको adjustment में अगर हम trial balance की बात करें और adjustment की बात करें तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि trial balance की कितनी entry एक और adjustment की कितनी entry दो तो adjustment की दो entry कहां जाएगी adjustment की दो entry होगी एक तो चला जाएगा हमारा statement profit and loss में statement profit and loss में और statement profit and loss के अंदर एक heading होता है depreciation amortization of depreciation के नाम से तो statement profit and loss के अंदर जाएगा हमारा depreciation amortization या सरफ depreciation heading में depreciation head में चला जाएगा सरी है और अगर हम बात करें अगले point के दूसरी entry कहां चला जाएगा ये सर ये चला जाएगा balance sheet में सर always balance sheet में जाएगा हां जी बिल्कुल always कहा जाएगा सर ये balance sheet में और balance sheet में क्या होगा, यह less हो जाएगा, less कहां से हो जाएगा, less from, asset, और किस assets में, जो property, plant and equipment के अंदर given है, उस assets का नाम कुछ भी हो सकता है, वहां से क्या हो जाएगा sir, यह less हो जाना है, वहां से जाके यह, तो यह हमारा कहां जाएगा, यह, लेकिन sir, अगर adjustment में given हुआ, तो क और वो entry क्या होगा, सरफ और सरफ statement profit and loss के अंदर दिखा देना है, तो चलिए फिर मैं दुबारा repeat कर दूँ, मैं क्या बोलना चाहरा हूँ, अगर हमारा depreciation हुआ, सिर्फ simple वाला depreciation, only depreciation, not accumulated depreciation, और provision for depreciation, अगर simple depreciation हुआ, तो दो जगह चला जाएगा, या तो हो सकता adjustment, या त जिना पढ़ेगा, ठीक है, repeat expense का, expense in advance मतलब prepaid ही होता है, वो एक तरीके से, अब provision for depreciation के एक और नाम है, जो कि मैं आपको बता दूँ, इसको हम accumulated depreciation के नाम से भी जानते हैं, accumulated depreciation के नाम से भी, दोनों का मतलब एक ही है, अब सर, एक बात बता देगे, यह फरक क्या है, इन में, accumulated depreciation में, प्रोविजन for depreciation में, ऐसा क्या फरक है, तो आप ध्यान से example को देखेगा, आप समझ जाएगा, इसमें फरक क्या है, थोड़ा detail में जाएगे, ध्यान से देखेग आपके सामने एक balance sheet बनाएगा, ये balance sheet ही, और मैं आपके सामने एक नहीं, मैं दो-दो balance sheet बनाएगा, और दो क्यों चार बनाएगा, एक ये बन गया, एक ये बन गया, सर दिखनी रहा, कोई बात नहीं चार balance sheet है आपके सामने चारों में मैं अपनी अलग-अलग बाते रखूँँगा आप समझ जाना है कौन सा method क्या है मैंने एक assets खरीदा मैंने एक assets खरीदा और मैंने यहां लिखा एक लाग का इसके उपर 10% depreciation है तो मैं यहां ना मैंने यहां दिख दूँगा depreciation और कितना लिखा मैंने 10,000 एक तो यह तरीका हो गया दूसरा मैं एक लाग रुपे का अगर मैंने कोई assets लिया है तो एक तो तरीका यह हो जाता एक लाग का अगले साल अगर कम बात करें तो फिर से हमारा जो assets होगा ना इस situation के अंदर वो तो हमारा आजागा एक लाख ही और depreciation हमारा पुराने वाला आजाएगा हमारा 10,000 और एक और depreciation इस साल का आजाएगा that is new depreciation वो आजाएगा हमारा कितने रुपे का 10,000 का समझ पारे हो बात और दूसरा इधर की लेकी चले तो हमारा क्या आजाएगा इस जो आजाएगा वो 90,000 आजाएगा मैं SLM लेके चल रहा हूं और फिर से कर देंगे depreciation सर 10,000 और यहां पर आजाएगा 80,000 दो साल का मैंने data सामने रखा है अगेन इस वाले methods के अंदर मैंने क्या करा assets में से depreciation 80 दिखा दिया और इस account के अंदर total amount reflected amount कितना 80 है इस account को भी ध्यान से देखोगे तो reflected amount कितना है हमारा 80 है यानि depreciation लगाने के दो methods है, दो provisions है, दो तरीके से कर सकते हैं एक बोला गया भी या तू asset से minus करता जा बात चलेगी दूसरा कहता है, asset से minus मत कर, एक काम कर तू अलग से दिखाता जा अब बाद में आप तू हिसाब लगाएगा तो वही बात बैठेगी जो asset से minus करके बन रहा है तेरा तो इस वाले method को जो अलग से लिखते जाते हैं इसको that is हम बोलते हैं provision for depreciation और इस वाले method को बोलते हैं simple depreciation simple depreciation ये जो मैंने बताया वो simple depreciation का तो मैंने बोला था भईया किस से minus कर दो, आप asset से minus कर दो लेकिन अगर मैं provision वाला लेके चलूँँगा तो मैं कभी भी नहीं बोलूगा ऐसेट्स से माइनस करो इसके अंदर कहा बोला जाता है कर दो आप उसमें से माइनस ना करके आप कहा दिखा दो उसको लाइबली की साइड में अलग से दिखा दो ठीक है नब तो आपकोूकफूली समझ में आया होगा कि provision for depreciation और simple दोनों है एक ही चीज बस उसको दिखाने का style अलग-अलग है इसलिए इसका नाम अलग पड़ गया समझ मैं आई बात आपको इस वाले में क्या था इधर की side दिखा अगले साल भी जाओगे तो यहां पे 70 बचेगा और यहां पे कितना हो जाएगा 20 पुराने वाल जो यह नए वाला होता है ना यह नए वाला जो depreciation होता है ना यह पीएंडल में भी जाता है पीएंडल के अंदर भी जाता है ठीक है ना और यहां पे यह वाला depreciation पीएंडल में जाता है यानि जो नए वाला है यही तो नया है पीएंडल में जाता है हमारे पहले यहां तक तो तो कोई दिक्कत नी है सर इस पे लगाते जाईए और जिंदगी भर लगाते जाईए दस सालों तक खतम नहीं होगा लेकिन WDV है WDV क्या हमें बताता है WDV बोलता है कि भईया तुम depreciation लगाने से पहले पुराने depreciation को minus करना दें depreciation लगाना अगर हम अगले साल WDV की बात कर लें तो अगले साल अगर मैं सेम method को लेके चलू WDV के साथ में तो मैं यहां पे एक लाग तो दिखाऊंगा लेकिन यहां पर depreciation यहां पर 10,000 है और यहां पर depreciation 10,000 है एक साल का दो साल का हो गया लेकिन तीसरे साल का depreciation हम यहां 10,000 नहीं दिखा पाईगे क्योंकि मैंने बोला मैं तीसरे साल में WDV लगाना चाहता हूं तो WDV कैसे लगाओगे पहले इस एक लाक में से पुराने 20,000 माइनस करोगे देन लगाओगे जो की आएगा हमारा कितना 8,000 रुपए समझ रहे हो बात तो आप सिंपल सी बात है लेकिन इस वाले मैथट के अंदर परिशानी नहीं है SLM हो चाहिए WDV आप क्या करोगे एसेट का जो भी वेल्यू दे रखा है आपका 80 और इसी सी के उपर सीधा 8,000 रुपए माइनस कर दोगे दोनों देखो तो बात एक ही है इसमें अकाउंट में भी 72,000 और इस अकाउंट के इंदर भी 72,000 जिसमें कोई फराग है नह करना है यह चोटा सी आपने वाले हैं Сरा काउंटिंग ट्रीटमेंट में क्या करोगे या यह बाद में आपने नूटिंग कर लेना है जी हाँ वोईस नहीं आ रही थी कोई बात नी अब आ गई है वोई कुछ बच्चे बोल रहें सर क्लास कितने बज़े तक चलेगा आप इन सब चीजे बातों पर ध्यान मत दीजिए सफीर ये देखिए कि आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा मुद्दा ये है अगर आप ये सोचेंगे क्लास कितने बज़े तक चलेगा ये कितने बज़े तक चलेगा तो आपका फिर मतलब ध्यान नहीं है आपको ये सोचना है कि जब तक आपको समझ में आता रहेगा न मैं कराता रहूँ आज आप चिंता मत परो चलिए सर, provision for depreciation या accumulated depreciation यानि सर, अगर ये भी दो जग़े given हो सकता है सर, दो जग़े कहां कहां given हो सकता है सर, ये, ये दो जग़े given हो सकता है हाँ जी इधर देखने board पे बाते बाद में हो जाएगी दो जग़े हो सकता है सर सर, दो जग़े कहां पे एक हो सकता है ये हमारा trial balance के अंदर given हो और दूसरा हो सकता है हमारा adjustment में given हो अगर मेरी पुरानी बाते समझ में आई होगी तो इसको समझने में कोई दिक्कत नहीं अगर पुरानी बातों का आपने ध्यान नहीं दिया होगा तो फिर बोलो कि सर ये topic समाजी नहीं आया हमें मैं सीदिधी बात बोलूँगा अगर trial balance में given है तो अब trial balance में given है तो इसके दो तरीके हैं दो जगह नहीं जाएगा, दो तरीके हैं या तो ये कर लो, या तो ये कर लो देखो एक होता है कि adjustment में given है तो दो जगे जाएगा मतलब यहां भी जाएगा और यहां भी जाएगा और दो तरीके का मतलब होता है यह कर लो यह यह कर लो आपके इच्छा है तो अगर ट्राइल बैलेंस में गीवन है तो उसके दो तरीके हो सकते हैं सर दो तरीके क्या हो सकते हैं दो तरीके आपके यह हो सकते हैं, नमबर वन और नमबर टू, सर, नमबर वन तरीका यह हो सकता है, कि इसे आप बैलेंस शीट में दिखा दो, और सर, बैलेंस शीट में तो जाएगा, यह बैलेंस शीट में जाएगा, हाँ, और balance sheet में कहां दिखाएंगे सर balance sheet में आप इससे दिखादो liability side में liability side liability side में कहां दिखाएंगे liability side में दिखादो non current liability में non current liability में non current liability में तो बहुत सारी बाते हैं वहां कहां दिखाएंगे आप इसको दिखादो long term provision में long term provision वहाँ दिखा दीजिए दूसरा तरीका है balance sheet में दिखाईए सर फिर से balance sheet में विलकुल लेकिन दूसरा तरीका ज़्यादा असान है आपने क्या करना है less कर देना है less from asset less from asset तो जो भी आपको तरीका समझ में वो कर सकते हैं आप दोनों ही एक जैसा ही है यह मैंने लंबा लिख दिया तो मतलब लेंदी नहीं है liability में तो लिख नहीं है जाके फटा फटा लिख दोगे या तो less from assets कर दोगे या फिर दिखा दोगे कहां से आप balance sheet के liability जैसे कि एक हमने देखा था है यहां दोनों मैंने करके दिखा है तो एक तो हम liability liability में लिख रहे थे और एक क्या कर रहे थे less from assets कर रहे थे सर दूसरी बात अगर बात करें adjustment में तो यह दो जगे जाएंगी सर दो जगे कहां कहां जाएंगी एक तो चला जाएगा statement profit and loss में इसमें तो कोई दो राई नहीं है कि statement profit and loss में कैसे जाना है कैसे नहीं जाना एक तो चला जाएगा statement profit and loss में ना सर और statement profit and loss में किदर जाना है सर statement profit and loss में जाना है इसको यह उपर कैसे जाएगा Statement Profit and Loss में जाना है इसको Depreciation Head के अंदर Depreciation Head में Sir ये Depreciation Head में बार-बार ना अपने language देना चाह रहा हूं इसको लेकिन थोड़ी बहुत confusion ना हो जाए इसलिए चलिए मैं दिखा भी दो आ जाएए ये आपका Statement Profit and Loss है याद होगा आपको ये आप सभी ने note किया होगा इमानदारी सो तो बिल्कुल याद होगा Statement Profit and Loss है इसमें देखिए एक पार्ट था Depreciation और इसी Depreciation की बात कर रहा हूं यहाँ चला जाएगा एक तो समझ मैं आई बात आपको एक तो यहाँ चला जाएगा जो कि मैंने दिखाया दे ओके सर इसके बाद दूसरी Entry भी बता दे दूसरी Entry की अगर मैं बात करूँ तो दूसरी Entry कहां जाएंगे सर यह Adjustment Number कौन सा चला रहा है चार दूसरी Entry चला जाएगा अब दूसरी Entry के अंदर Balance Sheet में जाएगा सर Balance Sheet में सर Balance Sheet में अब यहाँ पे मैं बोलू तो Balance Sheet के अंदर दो Style है सर Balance Sheet के अंदर दो Style का मतलब Same Same का मतलब सर वही Balance Sheet में दो Style है दो च्टाइल कौन सा या तो आप कहां दिखा दिजिए लाइबलिटी में और जब कुश्चन आएगा तो और बहतर समझ में आ जाएगा या तो दिखा दिजिए आप बैलेंस शीट के मैं शॉट लिख रहा हूँ थोड़ा सा लाइबलिटी साइट लाइबलिटी साइट बैलेंस शीट में लाइबलिटी साइट सर बैलेंस शीट के लाइबलिटी साइट कहां पे लाइबलिटी साइट कहां पे लाइबलिटी साइट कहां पे सर लॉंग ट्रम प्रोविजन लॉंग ट्रम प्रोविजन और लॉंग ट्रम प्रोविजन में या फिर आप दिखा दिजिए बैलेंस शीट के ही एसेट साइड में सर एसेट साइड में कहां दिखाना है आपको लेस करना होगा लेस फ्रम एसेट आपको एसेट में से लेस कर देना है वो आपकी चैप कहां दिखाना चाहते यानि सर हम क्या करें जब मैं दो आप्षन दे देता हूं तो बच्चे परिशान हो जाते हमें क्या करना आप वो बता दिजी हम कर लेंगे तो बड़ी सीदी सी बात है मैं अगर रिकमेंडेशन करूं कि आपको क्यार लेकर चलना चाहिए तो मैं हमेशा आपको बताऊंगा कि आप ये वाला फॉलो करिए और इस साइड में ये वाला फॉलो करिए मैंने टिक कर दिया जो मेरा ओपीनियन है बाकि आप दोनों कर सकते हैं क्योंकि मैं दोनों और सारे ऑप्षन इसलिए देता हूं आपको क्योंकि कई वार बच्चे बुक्स को चेक करते हैं बुक्स के अंदर बोलेंगा सर वहां तो उनको ध्यदर डगना ठीक है बाकि का क्लियरिटी कुस्ट्ण को करने के बाद मिलेका हमें बाकी की क्लियरिटी ऑन आप हमिको संप करने के बाद मिलने वाला है छीक है ना चलिए सर एक और एड़्जस्मेंट देखें कितने अड़्जस्मेंट हो गया स्टो अभी तो स्टार्ट ही किया है नमबर बन क्लोजिंग स्टॉक नमबर टू आउटसेंडिंग नमबर थी प्रिपेंड नमबर चार डप्रीशियेशन है नेक्स अडिस्मन डिविडेंट सर डिविडेंट पहले आप समझेगा डिविडेंट होता क्या है अगर हम डिविडेंट की बात करें तो पहले समझ लेते हैं कि what is the dividend मान लेते हैं एक कंपनी है xyz limited एक कंपनी है xyz limited इसने अपना मुनाफ़ा कमाया 50,000 ये 50,000 इसका profit है और इस कंपनी के शियर होल्डर 500 है 500 शियर होल्डर है तो ये 50,000 profit कितने में बढ़ जाएगा 500 में और हर हिस्से के में कितना आ गया 100 रुपय that is called dividend इसको क्या बोलते है dividend इसको बोला जाता है dividend यानि जब कंपनी अपने profit को अपने शियर होल्डर के बीच में distribute कर देती है that is called dividend लेकिन dividend के भी types होते हैं सर अगर dividend की बात करें तो dividend के भी types हैं सर कौन-कौन से dividend के types हैं और क्या है dividend का types रहते dividend एक होता है final dividend एक होता है proposed dividend एक होता है recommended dividend एक होता है interim dividend ये कुछ नाम है काफी बच्चों को न ये point clear नहीं होता बस इतना पता होता dividend अब समझते हैं किसका नाम क्या है किसका नाम क्या नहीं है उसकी accordingly हमें अच्छे से समझ में आएगा हाला कि मैं dividend की बात करूँ तो सबसे पहले dividend होता कैसे है दिया कैसे जाता है ये समझना पहले company के background को समझो कि dividend कैसे दिया जाता है हर एक company को ना dividend देना है profit होगा तो dividend देती है वो तो सबसे पहले company जो है ना dividend जो देगी वो दो लोगों को दे सकती है सर दो लोगों को dividend जी हाँ एक दे सकती है preference shareholder को और एक दे सकती है हमारा equity shareholder को एक preference shareholder को और एक equity shareholder को सर जो preference shareholder को dividend जाता है ये पहले से तै होता है ये पहले से तै होता है fix होता है ये पहले से तै होता है that is fix होता है तो पहले से अगर तया है, जैसे मैंने लिखा 10% preference share capital, तो इसका मतलब अगर मैं 1,00,000 रुपए लिख रहा हूं, तो company जो है 1,00,000 रुपए पे 10,000 रुपए का dividend paid करेगी, यह पहले से decided हैं, लेकिन जब company को profit होगा तभी देगी, loss की case में company generally preference share holder को भी dividend नहीं देती है, ठीक है accumulated depreciation फिर दुबारा आजेंगे, मैं सारा एक बार फिर से revise करा हूँगा, चिंता मतलब, equity share holder को जो dividend दिया जाता है न, वो पहले से तै नहीं होता, वो पहले से fix not fix, वो पहले से fix नहीं होता, पहले से fix नहीं होता, क्या मतलब, कि वो profit आएगा, फिर हम बाटेंगे, कितना profit आएगा, वो तो uncertain है, कोई भी नहीं जानता कि पहले से कितना profit आएगा, तो company सबसे पहले ये दो तरीके के लोगों को distribute करती है, अब इन दो लोगों को distribution कैसे किया जाता है dividend का, dividend का distribution करने के लिए company का अगरती एक meeting बुलाती है, हर एक company को न, अपने हर साल में 30 September, 30 September, 30 September, 30 September त दो meeting बहुत परमुख होती है, जो कि company law के अंदर इतना important रहता है कि एक्जाम में पूछा ही जाता है, एक होता है हमारा journal meeting, एक होता है annual journal meeting, journal meeting का मतलब क्या होता है, कि ऐसे ही बुला लो, जम मन करे बुला लो, annual journal meeting का मतलब क्या होता है, कि हमारे balance sheet को तयार होने के बाद बु बुला देना चाहिए, तो यह कौन से वाला journal meeting हो गया, annual journal meeting, journal meeting के अंदर सारी बाते रखी जाते है, अगर मैं थोड़ा सा आपको image दिखाऊ, जर्नल मिटिंग की, तो आपको भी थोड़ा सा idea हो जाएगा, जर्नल मिटिंग में क्या-क्या होता है, जर्नल मिटिंग, कोई अच्छा सा image मिल जाएगा, चलिए, इसी को ले लेता है, यह तो देखें नहीं रखोएगे, कोई जर्नल मिटिंग, इंडियन जर्नल मिटिंग टेख लेते हैं, ओओ, ओ, बैक जाना पड़ेगा, जर्नल मिटिंग, जर्नल मिटिंग, चलो, अब तो कुछ पता ही नहीं चलो रहा है, चलिए भाई, इसी को ले लेता है, कोई इंडियन तो मिल नहीं रहा हूँ, अगर मैं थोड़ा से जर्नल मिटिंग को बताऊं आपको के जर्नल मिटिंग होता क्या है, आपके सामने एक ये इमेज देख रहा है, ठीक है, ठीक इसी तरीके से दिल्ली के अंदर जो जर्नल मिटिंग होती है, या एन्वल जर्नल मिटिंग होती है, जाता से जाता हॉल के अंदर होता है, होल का मतलब, इनका एक होल बनाते हैं, या फिर जैसे कि आप देखोगे स्रीपोर्ट होल है, जहां पर सारे मीटिंग को और्गनाईज किया जाता है, जैसे बैंकेट होल में साधी किया जाता है, तो ऐसे बैंकेट होल को भी कई बार बुक कर लिया जाता है, कि जहां पर हम म हुआ है अगर आपने एक रिलाइंस का खरीदन है share तो आपको एक direct आएगा और आपको लेटर आएका और आपको बुलाए जाए जाएगा तो आप यहां बैठेंगे देख रहे हैं यहां इस सब free रहता है कोई पैसा नहीं देना होता और दूसरा देख रहे हो ये इसको देख रहे हो ये कौन है इस meeting का मुख्या जिसको हम बोलते हैं chairman of meeting और generally जो ये meeting का मुख्या है न ये director ही होता है ये कौन होता है सब डारेक्टर ही होता है ये director है ये आपको अपनी company के बारे में या यहां पे और भी होते हैं ये खाली है अभी लेकिन और भी यहां पे होते हैं लोग एक नहीं समालता कभी भी और पूरा hall भरा हुआ होता है इसके अंदर आपसे कुछ पर्मीशन ली जाती है पर्मीशन जैसे कि हम company का नाम बदलना चाह रहे हैं ये कुछ भी decision लेना है तो आप से पूचेंगे तो आप फैसला सुनाओगे तो फैसला आप कैसे सुनाते है तो अब यहां पे यह जो है balance sheet बन चुका है अब आप सभी को इसने क्या करा एक balance sheet पकड़ा दिया पढ़िए अप सभी को balance sheet मिल जाएगा एक hard copy format में मिलेगा इसके बाद इसने क्या बोला कि ह या हमारी company ने इस बार दिन दुगनी चार रात चौगनी तरक्की की है और उसके इसाब से देखा जाए तो company का net profit जो है वो 100 करोड रुपे का आया है इस बार इसने बोला कि company का net profit कितना है सर 100 करोड रुपे का net profit इसने बताया है और बोला हम सोच रहें कि आपको dividend दें हम सोच रहें कि आप कितने लोग हो आप 1000 लोग हो या 100 लोग हो तो यह 100 करोड रुपे हम 1000 लोगों में बाटने वाले हैं तो इसने बोला कि हम आप से पूछ रहें कि क्या ऐसा काम करना चाहिए तो इन्होंने किस से पूछा इन सभी लोगों से पूछा और यह सब बैठे हुए इसको क्या बोलेंगा सर शेयर होल्डर है यह कौन है शेयर तो इससे पूछा किसने पूछा चेयर में ने पूछा किसने डिरेक्टर ने पूछा कि हम इतने अब अगर यह सब ने बोल दिया हां तो फिर मिल जाएगा अगर इन सभी ने किसी ने मान लेते हैं कि इसमें से साट परसंट वेक्ति ऐसे बोलते हैं सर इतना डिविडेंट मत दो और पैसे बचा लो 50 करोर ही डिविडेंट दो 50 करोर कंपनी के ग्रोथ पे लगाओ तो वो dividend नहीं दिया जाएगा फिर 50% ही मिलेगा यानि सर dividend देना dividend कितना मिलेगा shareholder को यह सारा फैसला end में decide होगा balance sheet बनने के बाद balance sheet बनने से पहले नहीं होगा balance sheet बनने के बाद और dividend भी company के लिए एक तरीके से kind of profit distribution है जो कि पहले ही हमारा statement profit and loss में चला जाना चाहिए हमें dividend देना है एक तरीके से आपको पता है हमारा prudence principle क्या कहता है कि अगर in case of आपको लगता है future में कोई खर्चा करने वाले तो आज ही record कर लो उससे provisioning कर लो तो आपको पता ही है कि profit होगा डिविडेंट देंगे तो प्रोविजिंग कर लो पहले इसी हिसाब से law चलता था लेकिन AS4 आया AS4 ने इस law को चेंज कर दिया AS4 accounting standard 4 क्या कहता है बोलता है कि डिविडेंट एक ऐसा है जो कि uncertain है और वो न शियर होल्डर के उपर अगर आपको सवाल में बोलता है कि purpose dividend पाँच लाक रुपए से कहां दिखाएंगे नहीं दिखाएंगे सर क्यूकि यह तो पर्पोस्ड है यह दिया थोड़ी न गया यह क्या है पर्पोस्ड है तो पर्पोस्ड डिविडेंट की बात करें तो इसकी कोई यह दिखाते हैं अब डिरेक्टर ने बोला भी है कि हम पर्पोस्ड डिविडेंट एक करोड है और फाइनली एकसप्टिड भी हो गया है यानि फाइनल भी हो चुका है वो इस सभी ने बोल दिया चिला के जी हाँ डिविडेंट दे दिया जाए तो वह कौन सा उसको इतना पैसा मिलना तैह है एक रिकमेंडेशन डिरेक्ट जो पर्पोस करता है ने सी को बोला जाता है रिकमेंडेशन डिविडेंट यह तो बैलेंशीट बनने के बाद बुलाया गया कई बार डिरेक्टर साल के बीच में भी बुला लेता है बैलेंशीट बना नहीं है और डिरेक्टर ने बोला कि हमें लग रहा है कि इस पर हम पांच करोड रुपे प्रॉफिट कमाएंगे और आपको डिविडेंट देना चाहा रहे हैं क्या बताओ दे दे तो कंपनी जो जितने भी शेयर होल्डर है इन सभी शेयर होल्डर ने बोला भाई आभी तो बैलेंच बनने से पहले ही मांट दिया जाए उसको बोला जाता है इंट्रिम डिविडेंट उसको क्या बोला जाता है इंट्रिम डिविडेंट तो डिफ्रेंस समझ में है प्रपोस डिविडेंट और इंट्रिम डिविडेंट डिरेक्टर क्या करता है आप ध्यान से देखना आप पह पाइनल डिविडेंट और इसी डारेक्टर ने एक मीटिंग पहले भी बुलाई थी और इस मीटिंग में बोला था कि हम चार रुपए डिविडेंट दे रहे हमें लग रहा है कि कंपनी का बहुत मुनाफ़ा होगा देट इस आपका बैलेंस शीट बनने से पहले मीटिंग होगा जैसे कि क्या रिकम्मंडेशन और पर्पोस सेम होता है अभी मैं इस पर बात कर लेते हैं ठीक है तो पहला क्या था हमारा इस डिरेक्टर ने इस मीटिंग में खड़ा होके बैलेंस शीट सबके पास पहुंच गिया है बैलेंस शीट सैयार है फिर बोला हम देनी की देक्टर ने एक बार मीटिंग बुलाया था और वहां पर चार रुपए का रिकम्मंडेशन दिया था तो इसको कौन सा डिविडेंट बोलेंगे हम इंट्रिम डिविडेंट अब देखो यहां पर डिरेक्टर ने 10 रुपए बोला है तो इसका मतलब यहां कंफ्यूजन है क भाई 10 रुपे तु कैसे बता रहा है ये बता क्या 10 रुपे पिछले वाले चार को जोड़ के बता रहा है या पिछले वाले चार को जोड़ा नहीं है तुने अगर ये बोलता है भाई ये 10 रुपे टोटल क्योंकि प्रॉफिट निकलने के बाद तुमारे हिस्से के 10 बन रहे तो डारेक्टर क्या बोलेगा भीया तुमारे हिस्से के 10 बन रहे हैं और 4 हम पहले दे चुके हैं तो और कितना देंगे आपको 6 होगा तो ऐसा भी हो सकता है कि जब interim और आपका final dividend हो तो उस case में final dividend हो सकता है कि interim dividend को include करके बताया जा रहा हो यानि अगर मैं यहाँ पे आपसे पूछूँ बड़ी simple सी बात कि बड़ी simple सी बात बताये interim dividend कितना है तो मैंने बोला sir interim dividend कितना है हमारा 4 रुपे और final dividend कितना paid होगा sir तो आपका जवाब होना चाहिए sir 6 रुपे paid होगा लेकिन final dividend जो 10 वो ला हुआ है तो वो include है मैंने word sentence सुनना मैं क्या बोलता हूँ final dividend declared by the board of director रुपी 10 including interim dividend मैंने कहा final dividend जो board of director ने recommendation किया 10 रुपे करा including interim dividend इसका मतलब 10 रुपे जो बताया जा रहा है वो interim dividend को include करके बताया जा रहा है मतलब 4 तो पहले ही मिल चुका है और अब कितना मिलेगा हमारा 6 अगर मैं यही line sentence change कर दिता हूँ कि जो मैं 10 रुपे dividend declare कर रहा हूँ excluding interim dividend इसका मतलब sir 4 यह तो मिली गए थे दस हम और देना चाहते हैं दस हम और देना चाहते हैं आपको तो पहले फरक समझ में आया आपको dividend की entry करनी है लेकिन वहाँ पे साफदानी बरतनी है अगर दोनों dividend आ जाए interim dividend और final dividend तो ऐसे situation में हो सकता है final dividend आपका exit सारा आ जाए reserve and surplus में से माइनस हो जाए हो सकता है कि final dividend से पहले interim dividend माइनस हो और फिर वहाँ पे जाए समझ मैं ही बात आपको तो हमारे 3-4 तरीके के थे तो final dividend मतलब भाईया इन ने बोल दिया yes purpose dividend डिरेक्टर ने बोला भी आप propose कर रहे है आप बता दो देना है या फिर नहीं देना और इसी को recommendation भी बोलते है interim मतलब हमने आप सबको बुलाया तो है लेकिन balance sheet तयार नहीं हम अंदाजे से आपको dividend दे रहे हैं साल के बीच में that is called interim dividend तो मेरे हिसाब से आपको ये दो जो छोटे-छोटे से points है ये समझ में आया होगा कि क्या interim dividend है और क्या purpose dividend है और इसको किस तरीके से tickle किया जाएगा अब इसकी हम accounting treatment देख लेते हैं कि सर इसका accounting treatment क्या करने वाले हैं पहले इसमें देखे इसमें कोई किसी को doubt और हलाकि आप लोगों ने अगर उसमें पढ़ा हो law के अंदर बड़े ध्यान से company and compensation law के अंदर तो ये chapter तो था ही और उसके according चल रहा था बताईए मुझे सर, final, purpose and recommendation same होता है, no, final dividend मतलब का होता है कि आपको मिलेगा ही मिलेगा, पक्का हो चुका है, acceptance मिल गया है, purpose का मतलब ये final नहीं है कि आपको मिलेगा है यह नहीं मिलेगा रिकमंडेशन का मतलब भी फाइनल यह नहीं मिलेगा बोड़ डिरेक्टर ने बोला कि भाईया हम सोच रहें कि इतना डिविडेंट देंगे आपको देना चाहते हैं यह परफोस है या रिकमंडेशन है शियर होल्डर ने बोला जी दे दो अब डिरेक्टर किसी को दिख्कत है किसी को डिविडेंट में अभी तक हाँ परसंटेज में बोला तो सारी चीज़ें देखेंगे कुश्चन में परसंटेज में बोला तो हमेशा सेयर कैपिटल आभी मैं तुम बता रहा हूं अकाउंटिंग आसपक्स तो मैंने बात ही नहीं किया है अभी तो सिर्फ और सिर्फ थेयरोटिकल आसपक्ट में हमने बात किया है चलिए सर अब आ जाते हैं हम अकाउंटिंग आसपक्स की तरफ डिविडेंड तो तरीके से बोला जा सकता है और दो तरीके से बोले तो सर दो तरीके कभी हो सकता है एक हो सकता है एक हो सकता है हमारा फाइनल अब बताएं इंतरिम डिविडेंड जो है वो बैलेंशीट बनने के बाद होता या बैलेंशीट बनने से पहले होता है बताईए interim dividend balance sheet बनने के बाद होता है या balance sheet बनने से पहले होता है balance sheet बनने से तो balance sheet बनने से पहले अगर सीज़े हो चुकी है तो डेफिनिटली वो trial balance में भी आ गया होगा तो interim dividend always आपको always always आपको एक ही जगह दीखने को मिलेगा और वो मिलेगा आपको trial balance में मिलेगा और trial balance में अगर आपको given interim dividend इसको क्या करना है सर इसको less कर देंगे less from reserve less from और detail लिख देते हैं less from current year profit in reserve and surplus note अब समझ येगा मैंने इसको एक statement में लिख दिया ज्यादा tabler form में नहीं लेके गया मैंने कहा अगर आपको interim dividend देखने को मिले तो आप इसको minus कर दीजिएगा जो की current year का profit होता और current year का profit जो भी जाता है कहां reserve and surplus में वहाँ से जाके minus करिएगा आपने balance sheet अभी बनाया था और वो अगर मैं आपको balance sheet थोड़ा सा याद दिलाऊं तो ये देखिए आपने balance sheet बनाया था और इसके अंदर reserve and surplus आया था तो इसके अंदर दो पार्ट आया था एक last year का profit एक current year का profit तो जो last year का profit था न यहीं से minus कर देते हैं जो भी whatever होता है तो हम minus कर देंगे इसमें से ठीक है अगली बात सर अगर final dividend हुआ तो तो final dividend तो बताओ क्या हमें trial balance के अंदर given होगा कभी होगा given सोचो simple सा जवाब है सर अगर trial balance के अंदर given है तो इसका मतलब balance sheet बनने से पहले ही आपने dividend declare कर दिया और यह possible नहीं है क्योंकि मालिक से तो पूछना ही पड़ेगा तो यह always given होगा adjustment में यह कहां given होगा adjustment में मैं हल लिक भी देता हूँ सर यह always given होगा adjustment में लेकिन question में अगर आपको given होता है trial balance के अंदर तो आप उसमें कोई नराजगी नहीं दिखाना आपको simple जो यह treatment बता है यही करना है ठीक है ना वैसे होता नहीं है normally यह होगा हमेज़ा कहां पर adjustment में यह होगा always adjustment में सर अगर adjustment में हुआ तो दो entry होगी फिर तो फिर तो सर आप दो जगह दिखाओगे इसको जी हाँ दो जगह दिखाओगे एक तो हम balance sheet में दिखाओगे और सर balance sheet में कहां दिखाओगे balance sheet में दिखाओगे less कर देंगे from current year surplus सर लेस कर देंगे from current year surplus क्या समझ रहे हैं बात आप balance sheet में less कर देंगे कहां से current year के surplus में यानि same, दूसरा कहां दिखाओगे सर दूसरा भी balance sheet में ही जाएगा क्यूंकि ये dividend paid करोगे क्यूंकि ये dividend paid करोगे less from cash and cash equivalent cash and cash equivalent एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखिए का मैं इस पर star बना रहा हूँ इसका एक और treatment है वो treatment मैं आपको तब तक नहीं बता पाऊंगा जब तक कि एक practical aspect ना हो जाए मैं practical aspect की बात कर रहा हूँ तो इस सवाल में भी देखिए आपको dividend देखने को मिलेगा देखिए एक dividend देखने को मिला है कहां मिला है आपको balance sheet के अंदर 6,00,00 रुपे का और एक बाहर भी dividend देखने को मिलेगा कहीं ना कहीं कहां मिला है dividend बाहर देखते हैं कहीं बोल रहा है ये question में कहां कह रहा है ये रहा है no final dividend declared by the company यानि इसने बोल दिया कि company final dividend देना ही नहीं चाहरी तो इसका कोई मतलब भी नहीं रह जाता सिरिफ और सिरिफ यहाँ पर दे रखा है तो इसकी एक entry कर देंगे ऐसा ही एक दू कोश्चन और देख लेते हैं चलिए क्योंकि बिना dividend की company कैसे चलेगी यहाँ पर भी देखे क्या interim dividend देखने को मिला है तो सर यहाँ नहीं है तो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा क्या कहता है सर the board of recommended payment of dividend 15% per annum कहता है कि 15% per annum इसने क्या करा recommendation किया है 15% dividend हला कि मैंने नहीं वाले 10 यर में recommendation की जगह पर final करवा दिया है इसको काट के final करवा दिया है तो the board of director बोड ने final payment of dividend कितना करा है 15% कर दिया है अब final मान देजिए तो सर इसके दो entry final payment करा है तो एक तो क्या होगा reserve and surplus में चला जाएगा और एक चला जाएगा cash and cash equivalent से minus इसके और भी aspect है जो कि साथ के साथ करेंगे लेकिन सर ये percentage समझ में नहीं आया सर ये 15% जो निकाला जाएगा ना वो हमेशा share capital पे निकाला जाएगा सर share capital का मतलब जो question में capital given होगा उस पे that is ये रहा ठीक है ना ये रहा हमारा जिन बच्चों को नहीं दिखना मैं इधर कर देता हूँ अगले class में इसको सही से type करा लें ठीक है यानि आपको dividend का जो होगा न amount भी दिया जा सकता है और percentage भी दिया जा सकता है तो अगर हम amount की बात करें न note लिख देता हूँ in case note in case dividend given in percentage term then calculate on paid up capital paid up capital चलिए इसके example भी हो जाए तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा सर ज़्यादा हमारे लिए clarity आ जाएगी एक्जामपल दे रहेते हैं त्यान दीजिए एक्जामपल सुनिए मैंने कहा हमारा यहाँ पर डिविडेंट आएगा आपको very simple एक लाख के उपर 20% that is 20,000 रुपीज एक और एक्जामपल लेते हैं यहाँ बच्चे गलती कर देते हैं paid up 8 रुपीज यह रुपीज 8 माल लो 8 रुपे का पेमेंट हुआ है और जो डिविडेंट गया है that is 10% आप मुझे बताइए क्या डिविडेंट हुगा अगर आप पूछते हैं share capital कितने का तो एक लाग का है 10,000 अगर है तो share capital कितने का एक लाग है अगर आप पूछते हैं share capital holder ने पैसे कितने दिये तो that is 80,000 यह दिये है तो आपका डिविडेंट किस पे निकलना चाहिए आप profit किस पे कमाएंगे जितना business में पैसे लगाएंगे उस पे कमाएंगे या फिर जितना सोच रहे हैं उस पे कमाएंगे लगाओगे तो लगाया कितना ultimately देखा जाए तो यहाँ पे final जो पैसा लगाया गया वो 80,000 यह लगाया गया है तो इस 80,000 पे ही 10% निकलेंगे that is आपका 8,000 रुपे समझ मैं आई बात आपको यानि आपको अगर share uncalled capital मिलता है या फिर calls in area भी होता है in fact तो वो minus करके जो पूरा पैसा आपके पास आया है सिर्फ उसके ओपर यह percentage calculate करना है ना कि जो दे रखा है total 10 से multiply करके calculate करना है ठीक है तो सही जवाब आ गया काफी बच्चों का लगबग सभी का यह आ गया कि 8,000 इसका answer होगा clear किसी को कोई दिक्कत नहीं तो चलिए सर यह dividend का point खतम हुआ adjustment number क्या था मैं एक बार लिख देता हूँ नहीं तो आप भी भूल जाओगे जब noting करोगे तो adjustment number 2 adjustment number 3 adjustment number 4 adjustment number 5 अब आते हैं adjustment number 6 hidden adjustment सर यह hidden adjustment क्या है इसकी क्या कहानी है मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले क्या समझाए कि सर adjustment का मतलब होता है जो कि trial balance के बाहर गीवन होता है उसे बोलते हैं adjustment लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि trial balance के अंदर ही गीवन होता है हमारा adjustment उस adjustment को trial balance के जो बाहर है वो तो दिख रहा है साफ साफ तो that is simple adjustment और जो trial balance के अंदर है जिसके बारे में बताया भी नहीं जाएगा उसको मैंने नाम दे रखा है hidden adjustment सर वो किस तरीकी का हो सकता है एक बार मैं उसके बारे में बता देता हूँ कैसे हो सकता है देखने में कैसा लगता होगा ये तो देखने में सर ऐसा लगता होगा जैसे की जैसे की मैंने लिखा 10% bank loan मैंने यहां bank loan लिख दिया आप debit credit विल्कुल typical मत जाएगा बस मैंने लिख दिया ये क्या है हमारा सारा trial balance trial balance के अंदर अगर उसके आगे percentage लग गया ये भी adjustment का part है एक तो बाहर भी लिखा हो सकता है लेकिन अंदर होगा तो वो भी पर्चस्मेंट देखो जैसे की यहां पे debenture है इसके आगे क्या लगा हुआ है ये adjustment है समझ रहे हो तो बाहर तो नहीं बताया है लेकिन आपके दो चीजों पर हो सकती है मेजरली व्यासक तीन चीजों पर होगी या तो आउस्टेंडिंग से रिलेटिड होगा या तो आउस्टेंडिंग आउस्टेंडिंग एक्सपेंस रिलेटिड या तो आउस्टेंडिंग से रिलेटिड होगी आउस्टेंडिंग इंकम से रिलेटिड तो अजय् decorated लिखने आउस्टेंडिंग का मतलब अगर मेरा इंखम बकाया औगर मेरा इंकम बकाया है अगर outstanding मेरा income बकाया है that is हमारे लिए ये क्या है assets लेकिन अगर outstanding expense बकाया है तो ये हमें देना है तो क्या है हमारे लिए liability इसी outstanding बकाये को हम एक और शब्स के जानते हैं क्या है दूसा नाम इसको हम जानते हैं accrued accrued income या फिर interest कह लो ठीक है accrued income या फिर interest कह लो मैं slash करके interest भी लगाई दू क्योंकि ज़्यादा popular ये interest से है ज़्यादा popular interest से है outstanding expense ये हमेशा given होगा outstanding expense किस पे सर loan पे या फिर सर debenture पे या फिर सर preference share dividend पे या तो preference share dividend पे हो सकता है या loan पे हो सकता है advance income पे अभी आएंगे हम debtor budgets पे भी आएंगे अभी चिंता मत करो सारी बातों को discuss करेंगे चिंता मत करो अभी तो लंबी class लेंगे थोड़ा सा पर उसको देखते जाओ अभी तो सारे adjustment मैं सोच रहा हूँ कि आज ही खतम करूँ तो outstanding expense भी होगा outstanding income भी होगा outstanding expense की बात करें या तो debenture पे हो सकता है या फिर आपका bank loan पे हो सकता है या फिर प्रफेंशेयर dividend पे हो सकता है चलिए सब अगर हम इसकी बात करें आपके सामने इसको तीन तरीके से रखता है माने लीजिए एक प्राइल बैलेंस है आपके सामने इसकी बात करेंशेयर आपके सामने तीन तरीके से समझेंगे हम मैंने बोला तेन परसेंट डिबेंचर एक लाथ एक तो यह है दूसरा तेन परसेंट डिबेंचर एक लाथ इंट्रस्ट और डिबेंचर पाँच हजार या छे हजार एक और मैंने बोला त्वेल परसेंट डिबेंचर एक साथ तो हजार बाईस और यह एक लाथ है इंट्रस्ट इंट्रस्ट तीन हजार यह तीन जानकारी आपको दी गई है और इस ट्राइल बैलेंच के बाहर कोई भी आपको जानकारी नहीं दिख रही होगी लेकिन मैं फिर भी कहूंगा यह एक अजम्शन लेते हैं बहुत छोटी सी पर क्या अजम्शन लेते हैं कि इसके उपर अगर इंट्रस्ट दिया होता अगर इस 10% का मतलब है हमें ब्याज देना है अगर ब्याज दिया होता तो ट्राइल बैलेंच में रिफलेक्ट होता जैसे इस वाले एक्जाम्पल में 10% था लेकिन अंदर ट्राइल बैलेंच में इंट्रस्ट भी रिफलेक्ट हो रहा है मतलब इस डिवेंचर पे ब्याज दिया गया है और यहाँ पे भी देखोगे तो यहाँ भी ब्याज दिया गया है और यहां पर देखो गे तो यहां पर ब्याज दिया गया तो सर यहां पर जो interes है वो नहीं दिया गया interest को paid ही नहीं किया interest not paid तो सर अगर आपने interest नहीं paid किया तो as per a cruel concept हमें interest को paid करना चाहिए तो सर interest paid करेंगे तो δो जगह चला जाएगा हमारा सर सर अगर हम इंट्रस्ट पेड करेंगे तो दो जगे कहां कहां जाएगा सिंपल सी बात है जो आउटसेंडिंग का ट्रीटमेंट था यानि एक चला जाएगा सर स्टेट्मेंट प्रॉफिट एंड लॉस में और एक चला जाएगा बैलिंच शीट में स्टेट्मेंट प्रॉफिट एंड लॉस में किस दर जाना है कोन बताएगा ये स्टेट्मेंट प्रॉफिट एंड लॉस में बताओ कहां जाता है स्टेट्मेंट प्रॉफिट एंड लॉस में कहां जाता है finance cost expense तो सबको पता है नहीं कहानी क्या बताई आपने जो बच्चे बोल रहे है expense में जाएगा ये तो फिर answer नहीं हुआ आपका कहां जाएगा ये finance cost में ठीक है ना जो बच्चा है expense सोच रहा हो मन में समझ लो तुक्के वाला बच्चा है उसे नहीं आ रहा balance sheet में कहां जाएगा balance sheet के liability side और liability में कहां बताओ liability में कहां liability में कहां कौन बताएगा other current liability other current liability ठीक है यानि अगर trial balance में गीवन है 10% तो एक तो इसका मतलब है कि हमने interest पेड़ी नहीं किया अब सर उस interest को हमें finance cost में भी दिखाना है और उसे हमें कहां दिखाना है balance sheet के liability में लेकिन सर how much interest amount तो interest हम calculate करेंगे interest is equal to एक लाख रुपय के उपर 10% that is आपका 10,000 रुपय समझे बात आप कोई दिक्कत दूसरे adjustment ऐसा दिया हो सकता है इसका मतलब है सर आपने एक लाख रुपय का था आपका loan debenture लेकिन उस पे आपने debenture पे interest भले ही paid किया है आपने paid कर रखा है लेकिन यहां पे भी paid का अगर हम calculation करेंगे सबसे पहले हम हमारा 10,000 लेकिन हमने ध्यान से अगर इस question को पढ़ा और देखा अगर situation को तो हमने क्या पाया इंट्रस तो 10,000 बन रहा है लेकिन इसमें payment कितना किया है मात्र 6,000 रुपय इसका मतलब यहां पे भी interest नहीं दिया है इसने यहां पे भी interest नहीं दिया है और यहां पे भी interest नहीं दिया है लेकिन दोनों में फरक है यहां पे पूरा ही interest नहीं दिया और यहां पे interest का कुछ पार्ट नहीं दिया सेम अज्जस्मेंट होनी है सर सेम अज्जस्मेंट हाँ बट अमाउंट क्या जाएगा चार हजार और यहां भी चार हजार हाँ कॉर्परेट टेक्स बिल्कुल इंकम टेक्स होगा और कॉर्परेट टेक्स की अलग से अज्जस्मेंट की क्लास लगाई जाएगी आपकी उसकी चिंता मत करिये बताईए इसमें क्योई दिक्कत अब तीसरे वाले पार्ट में देखिए तीसरा वाला पार्ट आपको ऐसे भी गीवन हो सकता है और साथ के साथ तीसरे वाले पार्ट में एक और छोटी सी बाते जानकारी जोड़ी जा सकती है कि डिबेंचर इशू ओन एक साथ दो हजार बाईस यानि आपको जो डेट है अब ध्यान से देखिएगा तीसरे वाले पार्ट की बात कर रहा हूँ यह थोड़ा सा मिक्स मत करिएगा बसा तीसरे वाले पार्ट में देखिएगा कहता है डिबेंचर एक लाग का है और इस तारिक आधिक का मतलब है कि यह जो debenture हमने लिया हुआ है यह debenture हमने साल के शुरू से चल रहा है यह तो पूरे साल का ब्याज है लेकिन यहां पर clearly question ने इसमें भी कह दिया या हो सकता है आपको बाहर कह दे clearly पता चल रहा है एक साथ को लिया गया तो एक साथ का मतलब आपका देखा जाए तो साथ का मतलब जुलाई अगस सेप्टेंबर अक्टूबर नौंबर दिसमबर जनवरी फर्वरी मार्ट पूरे नौ महिने तक आपने इसका ब्याज इस्तमाल किया है अब नौ महिने तक इस् खाए मैंने इसलिए यहां पे इन्टू नाइन बाए हंड्रेड जैट इस नो हजार क्या निकल के हमारा नो हजार अब हमने क्या पाया कि भाईया हमारा टोटल भी आज बनता था नो हजार जिसमें से सवाल के अंदर ही तीन हजार रुपे का पेमिंट किया हुआ है तो अब कीमाउंड चेंज हो जाना है अब है अब बस आमाउंड चेंज हो जाना है इस चार हजार की जगह पे क्या जाना है अब का 6,000 कोई दिक्कत कोई परिशानी बताइए कोई दिक्कत कोई परिशानी 9 by 12 मैंने 9 by 12 9 by 100 कर दिया 9 by 12 चलिए सर यह भी कर दिया देखिए एक बार मैं पूरा बता दूँ एक बार विज्वल लाइज एक ही जगह कर देते हैं कोई जी हाँ सर मैंने कहा कि आपको आउट्सेंडिंग देखो पहले ही मैंने करवा दिया था अड़्जस्मेंट टंबर आपको याद हो तो दूसरा ही मैंने आउट्सेंडिंग का बताया है लेकिन ये भी आउट्सेंडिंग उसी का ही पार्ट है अगर ऐसा trial balance given है तो इसका मतलब सर इसके उपर ब्याज कितने time का बाकि है पूरे साल का ही है और बाकी बोल रहा हूं है outstanding बोल रहा हूं क्योंकि कहीं भी trial balance के अंदर interest given नहीं है तो simple सी बात है interest not paid है तो हमने statement profit and loss में as a finance cost के अंदर दिखा दिया और balance sheet में liability में दिखा दिया सर यहां कितना amount आएगा total यहां पर आएगा amount पूरे 10,000 रुपे समझ मैं दूसरे वाले example के अंदर सर लोन तो लिया लेकिन उसके उपर 6,000 ब्याज भी तो दिया है अब दूसरी बात आपको सोचना है कि भाई यह लोन पूरे साल इस्तमाल किया जब कुछ नहीं बोला तो अजम्शन ने पूरे साल इस्तमाल किया होगा हमने पूरे साल के हिसाब से यहां पर interest निकाल दिया और इसको फिर से वही दो जगे ले गया जब कि 6 पहले दे रखा था, 4 बन रहा था, 10 बन रहा था, तो 4000 आउट्सेंडिंग के नाम से चला गया अगले में देखा जाए तो अगले में सर लोन तो लिया लेकिन पूरे साल नहीं इस्तमाल किया तो जितने साल टाइम इस्तमाल किया तो उसका ब्याज बन रहा था आपका 9000 रुपए सर अगर उतना 9000 बन रहा है तो क्या पहले कभी पेमिंट किया है चेक करो तो हाँ सर 3000 दे रखे तो 6000 का हमारा क्या बन गया यहां पर अट्जिस्मेंट बन गया चलिए इसी वाले सवाल में देखते हैं जो कि यहां पर गीवन था हमारा सवाल आप बताईए यहां पर डिवेंचर है 3 लाग अब हमें चेक करना है कि यह तीन लाग पर अगर 30 लाग है अगर इस 30 लाग की बात करें अभी मैं comment इसका hendries का doubt नहीं लूँगा आप जो भी doubt है यहाँ बताइए मैं 30 लाख रुपे की बात करूँ तो that is अगर मुझे बोला जाना है interest निकालने को तो 30 लाख इंटु में 12% 3.60 का ब्याज आ जाएगा निकलके अब हमें ये भी चेक करना है कहीं ब्याज तो payment नहीं कर रखता है मैंने मैं चेक करता जाओंगा क्यूंकि ब्याज payment हमें सा debit में मिलेगा रेटिट में मिलेगा नहीं मिल गया पहले ही मिल गया कितना एक असी इसका मतलब सर 3.60 था उसमें से एक असी का तो मिली चुका है payment कर चुके हैं तो हमारा जो outstanding होगा कितना होगा और हम transaction कितने की deal करेंगे अब accounting treatment कितने की करने वाले हैं एक लाख असी अजार तो इसका मतलब सर इस असी अजार को भूल जाएंगे नहीं इसने तो बस transfer करना है और उसको हम करेंगे और हाला कि नीचे यहां पर भी इसने बाते बता दी कि आधे साल का interest भी हुए है तो वही तो बात आ गई तीन साथ पूरे साल का था आधे साल का कितना था एक असी अगर यह adjustment हमें नहीं भी देता तो हमारे लिए कोई समस्या नहीं था हम कर सकते थे इसको समझना ही बात आपको चलिए सर एक और अगले point में देखते हैं यहां पर कोई debenture है क्या कुछ नहीं है चलिए सर इसमें आया है नहीं debenture बाकि आगे जितने भी questions आते जाएंगे तो फिर हमें और ज्यादा मज़ा आएगा करने में अभी तो हम इसका दूसरा aspect कवर कर रहे न सर ऐसा हमारा हो सकता है investment पे भी तो investment सबसे पहले ही मैंने लिख दिया सर investment जो होता है हमारे लिए क्या होता है assets होता है अगर investment assets है तो कैसे treatment किया जाएगा तो कैसे treatment किया जाएगा सर treatment बिल्कुल सेम होने वाला है इसे यहाँ पे भी तीन तरीके से हो रखता है लेकिन इतना ज्यादा complicated नहीं होता मैं बड़े simple तरीके से बता देता हूँ कहां कहां treatment होगा आपको interest निकालना तो आही गया होगा इंटरस कैसे निकालेगा अब दो जगा कह जाएगा एक तो चला जाएगा statement profit and loss में और दूसरा चले जाएगा balance sheet में सर statement profit and loss में statement profit and loss में कहा जाएगा कॉन बच्चा बताएगा यह चला जाएगा हमारा other income में कहां जाएगा अधर क्योंकि investment किया है आपने तो आपको व्याज मिलेगा और दूसरा कहां चले जाएगा आपको व्याज अभी मिला नहीं है आपका आजाएगा यह अधर करेंटेश इस्ट में मैं आपके सामने एक एक्जामपल ले रहा हूँ आप मुझे जवाब दीचेगा मुझे पता चल जाएगा आपको समझ में आया या फिर नहीं आया सपोस करिए मैंने आपके सामने एक trial balance लिखा है और मैंने लिखा 10% investment रुपीज 1 lakh यह trial balance है trial balance में आपको 10% investment गीवन है 1 lakh इसका मतलब हम क्या समझे और कुछ भी नहीं गीवन है क्या यह adjustment है हमारा इसका मतलब क्या है आपने कहीं न कहीं 1 lakh रुपे investment किया है और उस पे आपको 10% का ब्याज मिलना है तो क्या आपको कहीं भी 10% का ब्याज मिलता हुआ दिख रहा है इसमें इसका मतलब यह totally आपको 10% ब्याज नहीं मिला है जब आपको नहीं मिला है तो यह बन गया किसका part? adjustment का और जैसे ही adjustment का part बना दो जगा ले जाओगे एक तो statement profit and loss के other income में और दूसरा balance sheet के other current liability में कितने amount से लेके जाओगे एक लाग रुपे के उपर 10% देट इस 10,000 रुपे चलिए थोड़ा से इसमें variation कर दें अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ एक दस अब आपका जवाब क्या same होगा या बदल जाएगा कौन बच्चा बताता है इसका जवाब क्या होगा कितना interest कहां जाएगा आपका answer same होगा या बदल जाएगा अब आपका answer definitely बदल जाएगा अब क्या आएगा आपका answer यहाँ पे 5,000 क्योंकि आपने जो investment किया है that is आपका एक 10 को किया यानि साल के बीच में किया है तो 10 का मतलब आपका होता है October, November, December, January, February, March सिर्फ 6 महिने के लिए आपने कहीं पैसे लगाए हैं तो 6 महिने का ही ब्याज मिलेगा और वो कितना आएगा आपका 5,000 और 5,000 की treatment यही होना है समझ कितना मिलना चाहिए सर्थ 6 महिने का ब्याज हमें 5,000 रुपे मिलनाचाहिए जिस में से हमें कितना मिल चुका है 2,000 का अब कितने की Entry करोगे 3,000 रुपे की अब entry करेंगे जिसको हम हर दिगा क्या करने वाले है reflect कर देंगे बिल्कुल ठीक निशा का जवाब आ गया और भी भावेश का जवाब आ गया सार्थक सभी ने जब लगवग लगवग राज लक्षमी नंदनी गौतम इराम सभी ने जवाब दे दिया बिल्कुल सही तो क्या मैं मान लू के आपको ये वाला concept पूरा समझ में आ गया इस तरीके का अगर होगा तो आप इसको टेकल कर सकते हो हमारे सवाल के अंदर ठीक है ना चाहे आपका interest लेने वाला point बने चाहे देने वाला बने वह हम कर सकतें ठीक है अगले adjustment पर चलते हैं आप हम ये adjustment number था क्वण सा था ये adjustment number 6 सर बेड़ेट्स भी दो चीजों पर हो सकता है सर बेड़ेट्स भी दो चीजों पर हो सकता है एक गीवन हो सकता है हमें कहा ट्राइल बैलेंस में और एक भी गीवन हो सकता है अट्जिस्मेंट में अगर हम ट्राइल बैलेंस की बात करें तो आपको पता है ट्राइल बैलेंस में तो सिंगल एंट्री जाना होता है ट्राइल में बैलेंस में गीवन होगा तो चला जाएगा स्टेट्मेंट प्रॉफिट एंड लॉस में सर कहां जाएगा statement profit and loss में चला जाएगा other expense में कहां चला जाएगा हमारा other expense में लेकिन सर अगर adjustment में given हुआ तो बड़ी simple सी बात है दो entry adjustment में given हुआ तो दो entry एक चला जाएगा statement profit and loss में और एक चला जाएगा balance sheet में सर statement profit and loss में कहां चला जाएगा again other expense में और सर बैलेंस शीट में कहां जाएगा सर यह चला जाएगा हमारा current assets में और current assets के अंदर जाएगा trade receivable में और trade receivable के बाद less हो जाएगा from debtor क्या हो जाएगा less from debtor मैं सीधा भी बोल सकता था मैंने थोड़ा सा आपको हिराकी बता दिया कि भाईया ये क्या line रहेगा minus plus करने का आपको थोड़ा easy होगा इसके समझ मैं ये बात आपको ये क्या था हमारा बेड़ेट्स चलिए एक और adjustment दिखते हैं जब हमारा provision for bed debt और हमारा एक और bed debt मर्ज हो जाता है कौन सा provision for bed debt और ये simple वाला bed debt दोनों मर्ज हो जाए तो क्या करेंगे ठीक है ना चलिए आजाते हैं ये बहुत simple था जो आपको आता भी था adjustment number कौन सा है 8 bed debt चलिए और simple करते हैं इसको चलिए कोई बात नहीं simple ही करते हैं जब आपको गीवन हो प्रोविजन फोर bed debt जब गीवन हो आपको प्रोविजन फोर bed debt तो सर इसका क्या इसका क्या करना है अगेन कहानी गोम फिरके वहीं आ जाती है किसकी दो एंट्री हो सकती है सर दो एंट्री क्या हो सकता है या तो हो सकता है trial balance में गीवन हो या हो सकता है आपका adjustment में गीवन हो तो कितनी एंट्री एक और इसको करने के दो तरीके हैं इसको करने के दो तरीके हैं समझेगा मैं एक simple सा तरीका और simple सा method लेके चलूँगा आपको वही follow करना है बुक वालों ने क्या कर रखा नहीं कर रखा design matter ठीक है तो हम क्या करेंगे इसे other income में दिखाएंगे कहां दिखाएंगे सर हम इसे सर ये income कैसे है इस सवाल का जवाब थोड़ी दिरबाद मिल जाएगा और adjustment में हुआ तो adjustment में हुआ तो तो जाएगा ये एक चला जाएगा statement profit and loss में और एक चला जाएगा balance sheet में सर statement profit and loss में कहां जाएगा other expense में हलाकि मैं इसे थोड़ा और detail कर दूँ ये other income अगर मैं आपको याद दिलाओं तो सर other income कहां होता है ये statement profit and loss के अंदर होता है ठीक है तो ये जाएगा statement profit and loss के other expense में ध्यान से देखिएगा मैं कुछ भी गलत नहीं लिख रहा हूं एक जगा income में लिखा और एक जगा expense में लिखा है balance sheet में क्या होगा less from less from debtor less from debtor less from debtor समझ पा रहे हैं ये बात यानि सर अगर ट्राइल बैलेंस में हुआ तो वह कहां जाएगा सर हमें लिखना पड़ेगा कितने adjustment हैं हां जी आपको सारा लिखना पड़ेगा रिवाइंड भी करना पड़ेगा नोट्स बनाने हों गए सर बुक में balance sheet में non current assets fixed assets की सब heading नहीं दी है direct non current assets में ही fixed assets बुक को छोड़िए राकेश जैसा कर रहे हैं करने दीजिए साहे सारा नए patent source की चिंता मत करी हम नए amendment के साथ कर रहे हैं बुक के अंदर क्या है नहीं है उसको हम बाद में analysis कर लेंगे अभी आपको ऐसे ही चलना है और यह सारा आपको sequencing से नोटिंग करना अभी तो और भी adjustment बागी है तो अगर provision for beddates है तो यह जाएगा trial balance के income side में statement profit and loss के income side में लेकिन अगर adjustment में है तो जाएगा expense side में ध्यान दिजेगा एक जगा other income है और एक जगा other expense है यह मैंने गलती से नहीं लिखा यह ठीक लिखा हुआ है और दूसरा कहा जाएगा less from debtor दूसरी side पुराने वाली की बात करें तो अगर होगा तो पी एंडल के other expense में और adjustment में हुआ तब भी other expense में जाएगा दोनों को दिमाग में रखिएगा सर अगर provision for doubtful debts हुआ तो trial balance वाला तो income में चला जाता है लेकिन adjustment वाला expense में होता है लेकिन अगर bed debts हुआ तो trial balance वाला expense में होता है और adjustment वाला भी कहा होता है सर expense में ही होता है इस बात का ध्यान रखिएगा चलिए सर अब थोड़ा और interesting बना बेड़ेट्स एंड प्रोविजन पोर बेड़ेट्स जब आपको दोनों जानकारी एक साथ वो बहाद बच्चे सवाल पूछते हैं इसको उसका सिर्फ एक ही कारण है स्टार्टिंग में वो ध्यान से नहीं देखते इसलिए उनको बाद में बाकी बहुत डाउट आता है और तो कोई दूसरा reason नहीं लगता मुझे इसी में थोड़ा और बढ़ा दिया जाए एंड डिस्काउंट एंड डिस्काउंट वही जब तक माइक चार्ज है तब तक क्लास चलता रहेगा चिंदा मत कुरें अब तीन बातों को जोड़ा है तीनों बातों को समझेंगे हैं पहले concept समझ लेते हैं फिर नूटिंग कर लेंगे चलिए देखिए मान लेते हैं एक्स वाई जड लिमिटेड कंपनी है ध्यान दीजेगा एक कंपनी है जो की कौन है साय सर एक्स वाई जड लिमिटेड एक कंपनी है ठीक है और इसने बहुत सारे लोगों को उधार दिया हुए है इसने बहुत multiple लोगों को उधार दिया हुए खिस-किस को उधार दिया है मैं सारी बाते बता देता हूँ इसने A को दिया माल लेते हैं इसने जो उधार दे रखा है वो A को दे रखा है B को दे रखा है और C को दे रखा है और D को दे रखा है तर कितने रुपे का इसको 10,000 रुपे इसको 5,000 रुपे इसको 3,000 रुपे और इसको 7,000 रुपे कुछ ऐसे उधार बाते हुएं इसने ओके तो सर अगर हम A की बात करें B की बात करें तो सबसे पहले इतने सारे जो डेटर है कमपनी इस सभी डेटर को नाम A, B, C, D है लेकिन इस सभी को कमपनी जो रिकॉर्ड करेगी वो रिकॉर्ड करेगी संडरी डेटर संडरी डेटर कितने रुपे का डेटर रिकॉर्ड करेगी कमपनी बोले कि 10 A से लेने है 5 B से लेने है 15 हो गए और 3 इस से लेने 18 हो गए और 7 इस से लेने है तो कितने हो गए यानि कमपनी के हिसाब से सर 25,000 का डेटर है ठीक है अब 25,000 के डेटर में कुछ यहां पर ऐसे डेटर भी हो सकते हैं जो की बेकार डेटर हो जो की ऐसे डेटर हो जो की पैसे ना दे समझ रहे बात कुछ ऐसे डेटर हो सकते हैं जो की पैसे ना दे और कुछ ऐसे डेटर भी हो सकते हैं जिससे हम पैसे ना ले पाएं ना दे और ना ले पाएं में दोनों में फरक है अगर मान लेते हैं एक डेटर मेरा यह है और ये डेटर अब रहा नहीं दुनिया में ये चला गया तो हम इससे पैसे नहीं ले सकते हैं यह debtor रहाई नहीं, यह debtor चला गया, इसकी death हो गई, तो अब हम इससे पैसे नहीं ले सकते हैं, बाकी यह, जो बाकी के debtor है, यह हो सकता है, इस में से कुछ ऐसे debtor होंगे, जो पैसा देना ना चाहे, तो जो ये चला गया डेटर हमारा जो आप ये देख रहे हो कि ये डेटर हमारा चला गया है तो ये जो डेटर जो चला गया है इस डेटर को हम क्या नाम देंगे इस डेटर को हम नाम देंगे सर बेड़िट्स इस डेटर को बोलेंगे बेड़िट्स इस टेटर को नाम दोगे आप सर बेड़िट इस टेटर को बोलोगे आप बेड़िट तो सबसे पहले तो बेड़िट का मतलब क्या होता है कि वो पैसा कभी भी आपको रिकवर्ट जनरली नहीं होगा यह मान लेते हैं हम हो सकता है इसके परिवार वाले दे दे वो अलग बात है नहीं होगा रिकाबर अब जैसे ही आपका बेड़ेट्स होता है ना आपके साथ कोई घटना होता है तो आप घबरा जाते हो तो मान लेते हैं कंपनी के जो अकाउंटेंट सा वो घबरा गया उसने बोला कि अब एक काम किया ऑसार में से उसके लगधा है कि आपको नहीं मिलेगा कितनाहीं मिलेगा तो मैंने हैं और जाता है एक हमारा accounting principle क्या कहता है future में होने वाले losses को अगर लगता है आपका हो सकता है तो उसका एक percentage amount निकाल के पहले ही अलग कर लो तो मैंने सोचा कि मान लिया जाए अगर बहुत ही मेरा नुकसान होगा तो 10% से ज़्यादा का नुकसान नहीं होगा that is मैंने एक assumption ले लिया कि 10% मेरा डूब जाएगा तो जो कि मेरा 2200 रुपे डूब जाएगा और अब जो मेरा बचेगा वो बचेगा 19,800 19,800 जो है उसे मैं नाम दूँगा good debtor का क्या good debtor समझ पा रहे हैं क्या होता है good debtor good debtor क्या होता है हमारे जो कि सभी पैसे हमें देंगे अगर मैं discount देने की बात करूँ तो discount किसको दिया जाएगा जो अच्छे debtor है मैं इसको discount देके क्या करूँगा दे सकता हूँ कि मैं इसको discount जो मर गया उसको क्या discount देना अब जो पैसे मेरे नहीं दे रहा है उसको क्या discount दो हो तो वैसे लेके भाग रहा है मेरे पैसे discount करके तो हम discount हमेशा किसको देते हैं जो की एकदम good debtor होता है जो की अच्छा debtor होता है हम उसको क्या देते हैं discount देते हैं, अब मेरा एक सवाल है, अगर मैं इसी calculation को थोड़ा मैं अपने तरीके से करूँ, मैंने मान लिया जाए, मैंने बोला कि मैं आपको discount भी दूँआ और वो मैं दूँआ 10%, जो कि आएगा हमारा 198, 1980 रुपे, इसी को discount मिलेगा, इसी calculation को मैं दूसरे अपने तरीके से कर हमारा 2500, बातों को समझ येगा, 2500 बनाने का मतलब, अब मुझे लगता है कि मेरे 25,000 रुपे के debtor है, उसमें से 10% मेरे पैसे नहीं मिलेंगे, यानि इस 25,000 पर मुझे doubt हो रहा है, तो आपका doubt ही गलत है, सर ये तो पहले ही मर गया, इसको हटाओ आप, आप doubt उसी पर कर सकते ह जो की जिन्दा है, जिससे की पैसे आपको मिलने की उमीद है, जिससे पैसे मिलेंगे, उसी पर doubt करोगे, 25,000 पर doubt करने का मतलब, आप इसके उपर doubt कर रहे हो, कि साइध इससे पैसे डूब जाए, तो गलत तरीका हो गया, तो यानि सर जो भी debtor होता है, उसमें से पहले provision minus कर चीए, उसके बाद क्या minus होना चीए, कोई बच्चा बोलेगा सर 10-10% तो दोनों यह कोई भी उपर नीचे minus कर दो भाई, फरक आ जाएगा न, यहाँ पर discount देखो न, 1980 आ रहा है, अगर पहले आपने discount minus कर दिया तो कितना आ जाएगा, 22, तो गलत हो गया हो तो, तो आपको ध समझ में आया है कि इसका sequencing क्या है, अब सर, यह जो provision है, क्या यह provision आपका do भी जाएगा, अब आप इस साल की accounting करने जा रहे हो, आप इस साल की accounting करने जा रहे हो, ठीक है ना, आप accounting कर रहे हो, आपने क्या लिखा सर, bet debts, ओके, कितना, 3000, आपने लिखा PFD, provision for debtor, कितना लिखा आपने, 2200, और आपने discount लिखा, discount कितना लिखा, 1980, और सब कुछ कर कुरा के आपका net profit माल लेते हैं, सपोज करो 10,000 आ गया, माल लेते हैं, इस साइड में कोई amount, XYZ गीवन है, ह हो गया, इसका मतलब सर, इसका मतलब सर, आप proof के साथ कह रहे हो, कि हमारा profit 10,000 है, और 10,000 के अंदर हमारे 2200 रुपे डूब जाएंगे, लेकिन ऐसा सचा ही नहीं है, जब actual हम next year में गए, तो next year में हमें एक बात पता चली, कि जो हम मान रहे थे के 2200 रुपे डूबेगा, ल इस साल का जब हम बनाएंगे अपना statement, इसका मतलब सर, अगर मैं बात करूँ, मान लेते हैं, ये 2022 की बात कर रहे हैं, अगर मैं 2022 में खड़ा हूँ, तो मेरा P&L 100% ठीक है, लेकिन जैसा ही मैं 2023 में आऊँगा, और मुझे ये सच्चा ही पता चल जाए, तो मैं बोलूँगा 2022 का P&L गलत है, क्यों गलत है, क्योंकि सर, ये 22 सो नहीं डूबे थे, कितने डूबे थे स्रिफ, दोस्तों, इसका मतलब P&L क्या है, जब मैं 22 में खड़ा हूँ, तो मैं बोलूँगा, मेरा P&L ठीक है, क्योंकि actual नहीं पता, और जैसे 23 में मुझे actuality पता चल जाएगा, मैं बोलूँगा, वो P&L गलत हो गया था, क्यों गलत हुआ था यहाँ पे आपने 2000 रुपे का extra expense दिखा दिया था, प्रोविजन का, और ये वाला प्रोविजन जो extra दिखा दिया था, अब इस साल 23 में भी क्या उस गलती को सुधार नहीं सकते, बिल्कुल सुधारेंगे 23 में ज साल का अपना profit मैंने upgrade कर दिया, उसी से जिस amount से error आ था, तो क्या हमारा पिछले साल की गलती को इस वाले में सुधार लिया गया, definitely सुधार लिया गया, तो ये so and continue चलता रहता है आगे तक, इसलिए मैंने कहा था कि जो हमारा पुराने वाला, जो trial balance के अंदर हमारा provision for doubtful debts होत होता है, जो कि कभी हुआ ही नहीं था, उसलिए उसको income मानके हमें खत्म करना होता हूँ, ठीक है न, उसे income मानके हम क्या करते हैं, खत्म करते हैं, चलिए सर, आते हैं आगे इसके treatment ले, accounting treatment, हो सकता है ये trial balance में given हो, सर अगर trial balance में given हुआ, तो क्या करेंगे, सर, trial balance में तो तीनों चीज़े given होगी, सर, trial balance में क्या given होगा, एक ये, और क्या, एक ये, और क्या, एक ये, यानि सर, trial balance के अंदर benefits भी हो सकता है given, सर, trial balance में PFD मैं short form में लिख रहा हूँ, provision for doubtful debts, और trial balance में हमारा हो सकता है, discount भी, सर, अगर ये, trial balance में given हुआ, तो क्या करेंगे इन सभी गांद, trial balance में given हुआ, तो ये चला जाएगा, statement profit and loss में, सर, ये भी जाएगा, statement profit and loss में, और ये भी जाएगा, statement profit and loss में, क्यानि सभी statement profit and loss में जाएगा, जी हाँ, ये provision है, अलागी, सर, ये चला जाएगा, हमारा other expense में, ये चला जाएगा other income में, सर, ये भी चला जाएगा, हमारा other income, प्रोवीजन है, वो दिया नहीं है, question एक valid है, किसा discount है, तो हमारा income कैसे हुआ, discount तो provisioning है, तो हम debtor को बताएगे नहीं, क्या पता है कोई debtor बोले कितना payment देना है, अगले साल उसे income में determine करना पता है, अब अगर सेम बात करें, ये सब कहां हो, adjustment में, सर ये सब बाते कहां लिखी हो, adjustment में, तो adjustment में जब लिखा होगा, तो सबसे पहले मैंने लिखा debtor, अगर adjustment में given हो तो दो जगा जाएंगे, सर एक जाएगा statement profit and loss में, एक जाएगा balance sheet में, सर स्टेटमेंट profit and loss में जाएगा एक balance sheet में, पहले balance sheet में कहां जाएगा ये, ये चला जाएगा हमारा trade receivable में, मतलब सर, ये trade receivable के heading में चला जाएगा, मतलब ये है, जैसे एक मैं example भी लेजी लेता हूँ, फिर एक और example लेंगे, मैंने बोला debtor, ये लिखा, ये लिखा कि amount ले लेते हैं specific, जैसे debtor, 10,000, minus सबसे पहले क्या किया जाए, less कर देंगे हम, bed debts, bed debts कितना है, 10%, that is, मैं 1000 रुपे ले लिया मैंने, 10%, मत समझना है, इसको मैं, 100 रुपे ले ले लेते हैं, बचा कितना, अब minus करेंगे हम, provision, और provision कौन सा, discount ये debtor, debtor, माल लेते हैं, 10%, that is, 99, 990, अगर 990, हम minus करतें, इसमें से, that is, 89, 10, अब क्या minus करेंगे सर, अब discount, माल लेते हैं, discount भी 10%, तो, 891, अब जो minus करेंगे, 10%, 891, वो बढ़ जाएगा, 8019, अभी जिसको दिखनी रहा, मैं अभी दिखा देता हूँ, कुछ बच्चे कह रहे हैं, के सर, अभी class थोड़ी से, तो कोई बात नहीं, वो तो चलता रहता है, देखो, खा लेंगे, खाना फिर, जी हाँ, अब इसकी double entry की बात कर रहे हैं, सर, double entry में, statement profit and loss में जाएगा, जी जाएगा, मैंने कब मना किया नहीं जाएगा, जाएगा, एक तो ये जला जाएगा, एक ही ये भी जाएगा, एक ही ये भी जाएगा, बिल्कुल जाएगा, ये statement profit and loss के other expense में, सर, सारा का सारा उठके, other expense में पहुँच जाएगा, मज़े की बात देखो, कितना जाएगा सर, ये 100, कितना जाएगा सर, 900, कितना जाएगा सर, ये सब पहुँच जाएगा, other expense के अंदर, लेकिन यहाँ ध्यान रखना, जो adjustment वाला है, वो तो other expense में जाता है, चाहे provision हो, चाहे bad dates हो, लेकिन जो trial balance वाला है, प्रोविजन चला जाता है, other income के अंदर, बाकी का part चला जाता है, bad dates हमारा other expense के अंदर, ठीक है, एक example हो जाएगा, तो ज़्यादा बहतर है इस पर, recorded class पता नहीं कब आएगी, पहले live तो ले लो, एक example लेके बात करते हैं, वैसे अभी time बहुत है, चिंता मस्कूर, अभी एक बस example लेने दो, बस छुटे इसके बादे एक example लेने दो, एक example, मुझे इस हफ्ते में मैं सोच रहा हूँ, कि आपका final account निप्टा दिया जाए, Monday से मैं नए chapter स्टार्ट करना चाह रहा हूँ, मैं आपका internal reconstruction, जो मेरा target है Monday से, आपके छोटे भाई, बहन, दोस्त, जो भी है, second semester के अंदर भी corporate account आ गया है, चाहे प्रोग्राम हो, चाहे honors हो, नए जो syllabus आया है, उसके अंदर second semester में ही डाल दिया corporate account को, चाहे प्रोग्राम का बच्चा हो, चाहे honors का बच्चा हो, तो Monday से हम नए chapter स्टार्ट करेंगे, चिंता की बात नहीं है, मेरी कोशिस है कि संडे तक इसको निप्टा दिया जाए, इसलिए मैं थोड़ी थोड़ी लंबी class ले रहा हूँ, अगली class भी अगिन सेम ऐसा ही schedule पे रहने वाला है, लेकिन अभी first day है, आप बोल रहे हैं, दो गंटे class हो गई है, तो कोई बात नहीं, अब हम देख लेते हैं, example, यह आपके सामने एक trial valence है, देखिए सर्थ, debit, credit, जो बच्चे बोटे थे नहीं समझ में नहीं आए, अब इसके बाद तो समझ में आ जाएगा, जिन बच्चों ने बोला सर्थ, अब समझ में नहीं आ रहा, उनके लिए example, सर्ड़ डेटर, एक लाख, बेड़िट्स, दो हजार, अबर बेड़िट्स, च्छेय सो विएखिए थे लाख, प्रोविजन, पर डिस्काउंट, चार सो अच्छेस्मेंट क्या क्याता है नमबर वन मेक प्रोविजन अन डिटर अन डिटर 10% बेड़ 2000 प्रोविजन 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 10% अब देखिए बच्चो का पता सबसे बड़ा confusion और सबसे बड़ी problem वाली बात क्या रहता है इसमें बच्चो का सबसे जादा problem स्ट्ρाइल वीलिंज में भी प्रोविजन बहर भी प्रोवजन त्राइल वेलिंज में भी डिस्काउंट बहर भी दिस्काउंट यहाँ भी बैछ इसका क्या treatment होगा वो भी देख लेते हैं सर क्या treatment करेंगे इसका देखे ध्यान से एक तो जाएगा balance sheet में एक चला जाएगा statement profit and loss में अरे एक जाएगा balance sheet में एक जाएगा statement profit and loss में समझेगा बहुत आसान है यह मैं balance sheet के लिए बना रहा हूँ trade receivable और यह बना रहा हूँ other income और यह मैं बना रहा हूँ other expense और फिर यह जो भी whatever number note का हो यह note उठके चला जाएगा आपने करा एक पुशन उस तरीगे से सबसे पहले हम trial balance के आइटम को खाली करते हैं trial balance में debtor है तो sir balance sheet में आएगा assets में trial balance में debtor है तो मैंने लिखा सुंदर सुंदर लिखा debtor और sir debtor कितने का है एक लाख रुपे का sir trial balance में bed debts है तो मैंने फटा फट से लिखा other expense में bed debts कितने रुपे का दो हजार रुपे का trial balance वाला कर रहा हूं मैं trial balance में provision है तो अब income में आ जाएगा pfd और trial balance में provision for discount भी है 400 आप मुझे फटा-फट से बताईए मैंने अभी बिल्कुल ना तो छेड़ा है ना ही हात लगाया है आप मुझे जवाब दीजे क्या आपको समझ में आ गया है trial balance की क्या treatment कर नी है आपने सिर्फ मैंने trial balance की item को इधर उधर किया है यह समझ में आ गया है सभी बच्चे बोल रहे हैं बिना सूचे समझे सब आ रहे हैं अब अड़्जस्मेंट कर लेते हैं चलिए चलिए अड़्जस्मेंट में कहता है तीन है नमबर वन, नमबर टू, नमबर थ्री तो इस नमबर के हिसाब से नहीं चलना रूल क्या बोलता है, सबसे पहले क्या माइनस करो बेड़्ट, तो पहले हम माइनस करेंगे बेड़्ट बेड़्ट, बेड़्ट देखो कितना है हमारा 2000 अब बचाईए 98 अब जो बैलेंस हमारा बचाईए अब क्या माइनस करना है, पी एफडी सर पी एफडी कितने परसंट, 10% अब फिर से बचेगा बैलेंस सर बैलेंस कितना बचेगा डबल इट तू डबल जिरो फिर माइनस करना है, डिसकाउंट डिसकाउंट 10% है और ये भी 10% है ये आगे 7,9 3,8,0 ये ट्रेट बेबल के नोट में चला जाएगा अब डबल एंट्री, जितने भी हमारे अडजस्मेंट के पार्ट से इस सभी का डबल एंट्री कर लिया जाए सर कहां कहां जाएगा डबल एंट्री पहले तो इस बैडडेट को बताए कहां लिखे एकस्पेंस में तो पहले से एक बैडडेट से सर एक बार और आएगा हाँ इसे लिखेंगे further budget further budget ये कौन सा है new वाला है ये further budget किपने रुपे का आप ये मस समझेगा इत्ताफाकन amount दोनों जगा same आ गया है आप ये मस समझेगा इसको मैं 3 कर देता हूँ फिर तो फूरा उल्टा फूल्टा हो जाएगा इसको तीन कर दिया जाए ठीक है इसके बाद अगला पी एफ डी ये कहां जाएगा ये भी यहीं जाएगा प्रोविजन फॉर्वेट डिट्स 9800 discount कहां जाएगा ये भी यहीं जाएगा discount on data 8820 अब ये जो टोटल होगा ये टोटल चला जाएगा हमारा statement profit and loss के जो हमारा other expense का पार्ट होगा ये टोटल चला जाएगा statement profit and loss के जो other income का पार्ट है और ये चला जाएगा balance sheet के current assets के अंदर trade people के अंदर समझ में आई बात आपको समझ में आई समझ में आई तो ये समझ में आया सारा, कुई केक बार revision कर लेते हैं, चिंता मत करिए, ये समझ में आया, आ गया ये, कि इसके अंदर के item को कैसे transfer किया जाएगा, अब हमारा adjustment लगेगा हमेशा debtor पे ही, पहले minus करेंगे bed debts, फिर minus करेंगे provision, फिर minus करेंगे discount भी सिखा, bed debts को भी other expense में ले जा अधर income में चला जाएगा, और दूसरा जो discount है, वो भी कहां चला जाएगा, अधर income में चला जाएगा, ठीक है, आते हैं, अब, सर किस पे आ जाते हैं, चलिए, हम आ जाते हैं, अब नाव, अगले adjustment पे, सर अगला कौन सा adjustment करेंगे, prepaid, outstanding हो गया, हला कि मैं questions के बीच बीच में adjustment कराता रहूं, यह चलिए, एक adjustment और देखें, adjustment कितने हो गए थे हमारे, 9 हो गए थे तो, last class के बाद 9 कर चुके हैं, अब 10 पे आ जाते हैं, 10 किस का लिखें, adjustment number 10, सर, adjustment number 10 में क्या है, चलिए, income tax, और या फिर corporate tax, दो बाते हैं यह, मतलब एक ही बात है यह, और इसके अलावा एक बच्चा मेरे से पूछ सकता है, सर, corporate dividend tax, मैं आप सब को बताना चाहूँगा, कि corporate dividend tax, पहले लगा करता था, हमारे finance minister ने, जो हमारा FM है, और निर्मला सीता रमन, इन्होंने कर दिया, जिसको short form में CDT बोलते हैं, हम, इसे बोल दिया गया, अब नहीं लगा करेगा, तो जब उन्होंने मना ही कर दिया, कि अब corporate dividend tax होगा ही नहीं, तो ये वाला हमारा, slayvus का पार्ट अब नहीं है, तो कोई बच्चा जैसे बोलता है, कि सर, इसका क्या करना है, तो मैं बोलूँगा, slayvus का पार्ट के अब ये exist ही नहीं करता, ये probation, तो इसको देखने की भी जूरत नहीं है, पहले dividend पे लगाये जाता था, हाँ, जिनके पास पुराने 10 years वगेरा होंगे, उसमें सवाल में देखने को मिलेगा, तो मैं आप सभी बच्चों को कहूंगा, इग्नूर कर दिजेगा उसको, ठीक है, जिसने पुराने दे रखा है, पहले बता देता हूं ताकि आपको थोड़ी clarity बनी रहे, चलिए सर, अब आते हैं हम income tax या corporate tax, ये दोनों फरक है, नई, income tax और corporate tax और corporate dividend tax, corporate tax को income tax कहते हैं, सर ऐसा क्यों, पता है क्या, जो company बगरा होती है न, बड़ी बड़ी company, जैसे कोई बहार से company आती है, काम करने के लिए, बहार से क्या मतलब, मतलब foreign वाली company इंडिया में काम करते हैं, तो उसको एक हम क्या नाम दे देते हैं, MNC दे देते हैं, Multinational Company का नाम दे देते हैं, है न, ऐसा नया modern name, ऐसा ही जो हम लोग tax भरते हैं, income tax, और जो company होती है न, सारी company को हम corporate बोलते हैं इस तरीके से, company को क्या बोलते हैं, corporate, तो अब company जो tax भर रही है, तो उसका नाम एक corporate tax रस दिया गया, एक standard format में, वैसे income tax ही है वो, बस लोगों की नजरिया change है इसमें, तो सर अगर आपको income tax या corporate tax दे रखा होगा, सर कहां दे रखा होगा, it is given, दो ज़धे आपको given हो सकता है, और साथ के साथ इतना ही नहीं, यहाँ provision for tax भी बोला जा सकता है, यहाँ पे provision for tax भी बोला जा सकता है, प्रोविजन for tax भी बोला जा सकता है, सर, तो सर दो ज़धे given होगी यह फिर से, सर यहाँ हो सकता है, trial balance में given हो, यहाँ सर given होगा adjustment में, और मैं बता हूँ आपको, 99% मानलो adjustment में होगा, 99% adjustment में होगा, trial balance में given होगा, तो यह चला जाएगा short run, सर फिर मैं पूरी line ही लिख दूँ न, यह चला जाएगा balance sheet के, और balance sheet के किस side में, liability side में, और liability side में कहा, short term provision, short term provision, मगर, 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 अगर adjustment में हुआ तो सर, दो जगे जाएंगी, सर दो जगे कहां जाएगी, एक तो चला जाएगा balance sheet में, यानि सर कहने का मतलब है, सबसे पहले, एक तो हो जाएगा हमारा statement profit and loss में, और यह less हो जाएगा, from profit before tax, जो profit before tax वाला हिस्सा है, वहाँ से यह क्या हो जाएगा सर, वहाँ पे less हो जाएगा, दूसरी entry सर, दूसरी entry चला जाएगा, यानि, liability side, जो यहाँ लुखा है, ठीक है ना, जो liability side, चला पहलेगा, तो provision for tax, या फिर corporate tax, या फिर income tax, ऐसे situation में, trial balance वाला short term provision का part होगा, adjustment भी होगा, तो पहले जो profit निकालते हैं, मैं दिखा देता हूँ, सर profit कहां निकालते हैं, आज आईए भाई, आपको format कराये था ना मैंने, तो उस format के अंदर मैंने बताया था, तो यह देखिए, जो यह वाला profit आएगा ना, यह वाला profit इसमें से माइनस कर रखा, income tax, वही income tax है हम जिसकी अभी बात कर रहे हैं, तो यह income tax एक यहां से हो गया, कहा profit before tax और उसमें से माइनस हो गया, एक तो यहां चला गया, और दूसरा चला जाता है balance sheet में, और balance sheet के note भी आपने किये हैं, तो उसमें भी दोर आए नहीं है, देखिए यहां पर, आपका short term provision, यहां पर आगया provision for tax, यहां पर डिविडेंट मैंने लिख रख था है, लेकिन आता नहीं है dividend, मैंने पता नहीं क्यों लिख दिया, चलिए देखेंगे बाद मैं इसको देख लेंगे, अब मेरा मानना है, कि adjustment के pages छोड़ देने हैं आपने, ठीक है, adjustment के pages छोड़ देने हैं, मतलब सर pages छोड़ने का मतलब क्या है, कि हमने देखो 10 adjustment किया, exam के time पर इस chapter के अंदर, दो ही बाते आपको पता होनी चाहिए, 15 नमबर पक के, नमबर बन, आपको adjustment का treatment पता होना चाहिए, नमबर दो, आपको पूरे balance sheet और statement profit and loss का पूरा format अच्छे से पता होना चाहिए, कि क्या item कहा जाएगा, और इसके अंदर, मेरा मानना है, कि आपके exam में, सिर्फ statement of profit and loss भी बनाने को आया सकता है, जैसे कि पिछली बार आया था, सिर्फ statement profit and loss बनाना, और उसके अंदर भी note number two बनाना, ठीक है, तो चलिए sir, हमना एक सवाल देख लेते हैं, basic सा, हलाकि exam में आया हुआ सवाल है, तो एक सवाल हम ये देख लेते हैं, इसको पूरा करते हैं, और ये adjustment जैसे मैंने कितने करा दिया, 10 करा दिया न, तो आपने न, कम से कम 4 से 5 pages छोड़ देने, 5 pages जो आगे noting करोगे न, 5 pages छोड़ देना, ताकि मैं 11 वी adjustment जब करा हूँ, तो फिर से back में कर सकती हैं, तो ये सवाल आपने आगे करना है, ठीक है, ये सवाल आपने आगे करना है, स्राज कब स्टार्ट हुई, अभी जस्ट स्टार्ट हुई, अभी तो बस मैं स्टार्ट करना ही जा रहा हूँ, सर परपोस डिविडेंट का treatment क्या होता है, सर नोटिफिकेशन नहीं आए, नोटिफिकेशन नहीं आए, मैंने recently schedule लगाया और फिर किया मैंने, या था आप नोटिफिकेशन एक बार चेक कर सकते हैं, कहीं all notification बंद ना हो, वैसे ऐसे तो करते नहीं हैं, बच्चे बंद ना हो, फिर application में कुछ bugs हो सकता हैं, कुछ बच्चे के पास जा रहा है, और फोन फोन के भी ना features और facility की बात होती है, कई बार नहीं जा पाता बच्चो के पास, चलिए सर्थ, हम सवाल पहले पढ़ लेते हैं, अच्छे से पढ़ लेते हैं, फिर हम करेंगे, दिमाग में पूरा सवाल होना चाहिए, और मैं आप से पूस्ता भी जाओंगा, आपको बताते भी जाना है, उसी के साबसे करेंगे हम, ओके सर्थ, सर्थ, सबसे पहला word है, primacy, primacy, पहला ही खतरनाक word दे दिया, primacy, तो primacy क्या होता है, पता है आपको, ये होता है हमारा, intangible assets, और जिसे हम PPE कहते हैं, तो ये तो यहाँ चला जाएगा, मैं लिख भी रहाँ इसके अंदर, और आप भी मतलब कि मन में बोलते जाएगा, ये यहाँ जाएगा, सर्प्लांट, ये भी कहाँ जाएगा, सर्पी पी ए में जाएगा, स्टॉक कहाँ जाएगा सर्ये, अब यहाँ स्टॉक के आगे न, डेट नहीं गीवन है, कि कौन सा स्टॉक है भाई साब, तो ये जब डेट ना गीवन हो, तो हमेशा मानना है ओपनिंग स्टॉक, टेटर कहाँ जाएगा, ट्रेड, रिसीविबल, गुड बिल कहाँ जाएगा, इंटेंजिबल, एसेट, याद रखना, बैंक कहाँ जाएगा, कैश and cash, equivalent, कॉल सिनेरियर कहाँ जाएगा, शेर, कापिटल में, इंटिर्म डिविडेंड कहाँ जाएगा सर, interim dividend less हो जाएगा sir यह less कहां से sir less हो जाएगा हमारा कहां से profit and sorry reserve and surplus से इसके बाद sir purchase कहां जाएगा purchase तो purchase में ही जाएगा statement profit and loss में preliminary expense कहां जाएगा इसके उपर तो नीचे adjustment हो सकता है तो हम इसे बाद में पढ़ेंगे wages कहां जाएगा employee benefit journal expense कहां जाएगा other expense आपको अपने सामने format रखना है और मन में पढ़ना है salary कहां जाएगा employee benefit bed debt कहां जाएगा other expense यह कहां जाएगा finance cost equity share कहां जाएगा share capital में debenture कहां जाएगा non current liability में यह हमारा पुराना वाला है reserve and surplus तो जो पुराने वाला जो statement profit and loss होगा always trial balance के अंदर आपने given होगा तो वो पुराने वाला है ठीक है इसके बाद हमारा क्या है bills payable कहां जाएगा current liability में जो की हमारा trade payable का part है यह भी same चला जाएगा trade payable में general reserve कहां जाएगा reserve and surplus में sales कहां जाएगा revenue from application में provision for bed dates यह कौन से वाला है सर यह old वाला है तो यह कहां चला जाएगा हमारा other income में other income में provision अभी सीखा था ना हमने तो वो नीचे adjustment कहते है depreciation plant and machinery बिल्कुल एक तो plant and machinery पर डेप लगेगा और दूसरी entry कहां पर ले जाएगे हम statement profit and loss में जैसा सीखा है bed dates right of बिल्कुल कर देंगे हम preliminary expense कहता है कि bed dates right of क्या कहता है right of sorry bed dates नहीं है right of 5,000 preliminary expense तो सर 5,000 रुपए जो preliminary expense का है वो कहां चला जाएगा अभी मैं adjustment number 11 जो है वो cover कर लूँगा इसी question को करते करते ठीक है जो कि मैं इसके बारे में बता दूँगा half year का interest on debenture due है ठीक है सर create 5% provision on debtor doubtful debts तो debtor में से minus हो जाएगा अब कहता है provide income tax तो अभी सीखा था ना income tax कैसे निकलेगा हमारा और दो जगाए entry होगे क्योंकि adjustment है यहाँ stock देता है आपको closing तो इसकी भी दो जगाए entry हमने सीख लिया है no final dividend declared by the company company ने dividend दिया ही नहीं तो यह किसी काम का नहीं है ignore corporate dividend tax तो corporate dividend tax ignore करना है कुछ बच्चे इसको serious ले सकते हैं तो वैसे भी यह है ही नहीं अब slave us का part हमारा corporate dividend tax तो कोई मतलब ही नहीं बनता transfer net profit तो यह सबसे last में देखेंगा after text to general reserve prepare statement profit and loss account balance sheet as per schedule 3 जी हाँ हम as per schedule 3 कर रहे हैं तो मैं फटा फट से नहीं यहाँ एक balance sheet का format बना लेता हूँ और पीछे में statement profit and loss और फिर उसके पीछे में जाऊँगा क्या बनाने के लिए अपने वो सारे क्या कहते हैं उसे notes to accounts अब देखो सवाल करने का आपको बहुत important है कि आपको सवाल करने का एक तरीका पता होना चाहिए सर नहीं तो आप जब question करोगे न तो पहली बार तो अपने आपको भोलोगे सवाल को करने में क्या जमेला है और बहुत मन करेगा इस चप्टर को छोड़ दे कौन करेगा सवाल हर कोई बच्चा यही बोलता है कि कौन करेगा इतनी दिर में पागल थोड़ी एक ही question करेंगे पूरे exam में लेकिन सच्चा ही यह बच्चे करते हैं जभी तो out of marks भी आते है बच्चो के तो तो तरीखा क्या है सबसे पहले पूरी फॉर्मेटिंग करने नहीं है फॉर्मेटिंग में देखो जब मैंने पूरा questions पढ़ा हाला कि पूरे questions को पढ़ने में hardly एक से डेड़ मिनट गया लेकिन idea हो गया कि क्या क्या item है ठीक है ना तो जो जो item है उससे related में काम कर लूँगा जैसे सबसे पहला point लिखूँगा में equity and liability और दूसरा point इदर लिख देते हैं क्या होगा हमारा asset, equity and reliability और दूसरा point होगा हमारा assets आईए चलिए इसके बाद आजाएंगे यहाँ पर first point share holder fund share holder fund share holder fund के बाद इसके अंदर A और B part से हम start करेंगे और हाला की A part होगा और B होगा क्या होगा share capital and reserve and surplus इसके लिए note बनेगा तब noting अभी numbering नहीं डालना वो बाद में डालेंगे ठीक है इसके बाद दूसरा heading आजाएगा हमारा क्या आजाएगा दूसरा heading बताओ known current liability सर जैसे ही दूसरा heading आगे हमारा known current liability इसके बाद हमारा क्या आएगा इसके अंदर एक ही चीज आ रहा है अब ध्यान से देखो एक ही चीज आ रहा है और वो क्या रहा है सर हमारा long term debenture वाला part long term borrowing debenture वाला part आ रहा है ठीक है ना इसके बाद आ जाएंगे हम सर current liability में तीसरे पार्ट में आ जाएंगे हम current liability सर current liability में क्या आ रहा है आपका दो तीन आइटम है जैसे ट्रेड पेबल हो गया है ना जिसके लिए note बनेगा हम बना लेंगे बाद में ना जैसे आपका देखो इसके अंदर चार बाते होती है short term borrowing है नहीं फिर आता है trade पेबल तो हमारा उसको number one दे देते हैं उसको number one दे देते हैं ट्रेड पेबल उसके बाद दूसरा उसके बाद क्या आता है हमारा other current liability उसके बाद आता है short term provision तो दोनों लिखना है दूसरा देंगे other current liability और फिर तीसरा short term provision ये हमेशा होगा और ये तो हमारी तैयारी है question शुरू थोड़ी ना किया है हमने तुरे पहले preparation कर लो ताकि बाद में दिक्कत ना हो चलिए सर acids में अगर हम आ जाएं तो acids के अंदर first part हम लेंगे तो first part जो देखें अगर हम यहां पे आएगा हमारा सर क्या known current asset और known current assets के बाद देखा जाएं तो और क्या आने वाला एसर known current assets के बाद देखें तो इसके अंदर सब head बन जाता है है हमारा fix assets जैसे की a part fix assets अब इसके अंदर भी part बनते हैं इसके अंदर इस बात का ध्यान रखना है इसके अंदर हमारा बनेगा point जिसको हम P P E बोल देते हैं property planted equipment और two intangible assets चलिए अब भी part की अगर हम अब कुछ है नहीं इसके अंदर वैसे भी investment investment था नहीं तो अब हम सीधा कहां पहुंच जाना चाहिए हमें सीधा पहुंच जाना चाहिए number 2 पे that is current एक part इसके अंदर आएगा जिसको मैं लिख लेता हूं A के बाद B part B part आएगा क्या आएगा other known current asset आएगा ये कैसे आएगा preliminary expense वाल पॉइंट खीक न इसके बाद आजाते है हम second point current इसको नहीं visible हो रहा होगा चिंदा मत करना मैं visible अभी करा दूँआ थोड़ी दिर में अब इसके अंदर क्या क्या है short term देखो वह investment वगरा तो है नहीं तो इसके अंदर आप ध्यान से देखो तो एक तो inventory आता है तो number one a part नहीं one आएगा यह और यहाँ पे यह one था one fixed assets मैंने गलती तो नहीं लिए दिया ठीक है इसके अंदर आएगा a part क्या हमारा inventory sir b part आएगा हमारा trade c part आएगा cash and cash इसके बाद आएगा other current है ना अब इसा थोड़ा हो छोटा कर देता है fine heavy होगी depart other assets इस सवाल को जबाब करेंगा ना तो अपने आपको जरूर चेक करें इसमें तर अपने आपको चेक करने से मतलब कि कितनी देर में आप format बनाते हैं ठीक है ना कितनी देर में आप आप format को प्रिपेर कर लेते हैं यह चेक करना है अपने इसमें चलिए तो आप देखो एफ format ना थोड़ा गलत हो गया सर कैसे गलत हो गया मैंने लाइन गलत कीचा पूरा नहीं गलत हो गया यहां पर टोटलिंग में इसमें मत लिखना टोटल आप यह वाला पालम सर्फ यहां आएगा टोटलिंग में समझें का हैं नोट वाले में चूटल मत कर देना चलिए सब यह हमने अभी बैल इंस इट का इक ब्लैंक फार्मेट बनाया है मैं इसको नब ब्लैंक format कहता हूँ blank का मतलब क्या क्या item हमें use करना है उसके लिए ठीक है ऐसा ही अब statement profit and loss का blank format बना लूँगा मैं बच्चे कह रहे है preliminary other current का भी हम discuss करेंगे मैंने इस पर start लगा जया है adjustment number 11 तो मैं सारी बाते discuss कर लूँगा चिंता मत करो चलो सर अब एक बना लेते हैं हम क्या अपना statement profit and loss अब एक बना लेते हैं हम क्या note amount particular particular के बार आएगा हमारा statement profit and loss of harm और के सर अब इसके अंदर हमारा कुछ points था और ये ना हमारा कैसे चल रहा था जैसे की one other इसके बाद था इसमें दूसरा other income आप देख देख के मेरे साथ बताते जाहिएगा इसके बाद था total इसके बाद नंबर चार पे था हमारा expense expense के अंदर अब ये बी चलने लग गया ये था हमारा परचेज अब ये बी चलने लग गया था न अब ये था हमारा परचेज बी था हमारा inventory जिसको हम change in inventory बोल रहे थे change in inventory C पार्ट था हमारा क्या था employment benefit C के बाद D पार्ट था हमारा finance cost ये पार्ट था हमारा depreciation या amortization of depreciation बस ये था इसके बाद हमारा आ गया था total point number five total expense फिर हमारा point number six बना profit बिफोर टेक्स उसके बाद हमने minus कर दिया point number seven that is income tax फिर हमारा आता है point number eight profit after ठीक है अब इसके total के लिए हम पहले अब हम note बनाएंगे ठीक है एक एक करके note में मैं थोड़ा short form यूज करूँ और जो अकेला होगा न उसके लिए तो note बनाना ही नहीं है सीरी सी बात अकेल्या सा क्या मतलब है जिसके अंदर ज्यादा point नहीं होंगे उसके लिए क्या note बनाना चलिए सर पोसिस रहेगी कि यहां पर बन जाए हमारे सारे note लेकिन possible नहीं लगता मुझे तो सबसे पहले हमें note कैसे बनाना है पहले आपने यहां तक काम कर लेना मेरे points को अगर आप follow करेंगे तो आपका जल्दी हो जाएगा तो सबसे पहले हमने यह काम कर लिया क्या हमने question start किया नहीं हमने एक सबसे पहले क्या क्या एक balance sheet का format बना लिया एक PL का format बना लिया note के लिए line खीच लिया इतना करना है बहुत बच्चों का मन करेगा note number one share capital और start हो जाएंगे share capital लिखना वहाँ पे rhythm खराब होता है ठीक हम share capital क्या साम वाला question भी बता दे जिससे आपको थोड़ा असर लगे कि हां भाई हमें समझ में आ रहा है concept अभी तक ठीक है तो चलिए सर हम क्या करेंगे इसमें से मैं इसको मिटा देता हूं और इसको थोड़ा भड़ा भी कर देता हूं अरे यह रहने देते हैं मैंने इसके आगे लिखा हुआ है question बढ़ा कर दिया so that आप अच्छे से clear हो कि what आप exactly क्या पढ़ रहे हो इसको हटा भी देते है ठीक है इसको हटा दिया मैंने ताकि और अच्छे से clear हो हम पढ़ते जाएंगे और करते जाएंगा सबसे पहले है premises तो हमें नोटिंग में जाना है अब हमें यह चेक करना है कि premises के नोट बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए अगर इसके उपर depreciation वगरा है या फिर दो assets है तो बनेगा तो definitely हमारे पास दो assets है एक plant है एक premises है तो इसके लिए नोट बनाएंगे हम PPE का तो हमें ऐसे नोट बनाना है ऐसा नहीं कि हम क्या करेंगे कि बस भाई नोट बनाना चालो ऐसा बिलकुल भी नहीं करना आपने इस बात का ध्यान रखना है हम बनाएंगे किसका सर पीपी ए का तो कभी भी ऐसी गलती मत करना कि पहले आपने ये नोट बनाना है हमारे नमबर कर देंगा सर सीक्वेंस चलना चाहिए सर ऐसा होना चाहिए वो सिर्फ आपके मन के विचार है कि ऐसा होना चाहिए तो वैसा होना चाहिए भई एक्जामनर को मतलब है कि नोट आपके होने चाहिए सिक्वेंस में अगर करने लग गए हम तो साथ ये कुशन ही बस एक पेपर में अटेम्ट कर पाएं तो पहला नोट नमबर वन अभी नोट नमबर नहीं डालना देखो कैसे करो गया मेरी तरीके से करो गया पहला कोशन टाइम लूँगा नोट लिखके और जगह छोड़ दूँगा ताकि बाद में नमबरिंग हो जाए मैं पहले बना लेता हूँ पी पी ए आपने एक्जाम में पूरा लिखना है प्रॉपर्टी प्लान्ट एंड एक्टिमेंट ठीक है प्रॉपर्टी प्लांट एंड एक्टिमेंट चलिए सर इसके अंदर क्या लिखेंगे सबसे पहले था हमारा प्रेमिस इस सर्फ प्राइमिसिस क्या होता है अब हम एक बार ये भी चेक करेंगे कि इस पर डेप्रिसेशन है नहीं डेप्रिसेशन सर्फ प्लांट पर बोल रहा है प्राइमिसिस पर नहीं बोल रहा सर्फ प्रीमिसिस पर नहीं बोल रहा है नहीं बोल रहा है इसके उपर ठीक है amount देख लेंगे इसके उपर नहीं है तो इसे मैं directly बाहर लिख लूँगा इसके बाद था plant तो plant पे बोल रहा है तो इसको अंदर लिखूँगा amount क्या है देख लेतने फटाफट 30,72,000 और 33,00,000 रुपए तो इसको तो मैं लिखने वाला हूँ 30,72,000 और इसको अंदर लिख लेंगे 33,00,000 रुपए और यहां से less कर देंगे sir हम depreciation अब देखो adjustment हम साथ के साथ लेके भी चल सकते हैं और या फिर सबसे end में भी कर सकते हैं क्योंकि पूरा question अगर आपने पढ़ लिया है तो definitely आपको पता चल जाता है कि किस पे करते हैं तो इसके उपर है तो सबसे पहले हम क्या करने वाले है sir इसके उपर depreciation minus कर देंगे कितना था 10% था तो less कर देते हैं depreciation 10% that is 33,000 मैंने depreciation के note में यही लिखाया था कि in case आपको assets पे depreciation दे तो एक तो assets में से minus करिएगा दूसरा कहां बताया था आप लेके जाईएगा कहा depreciation cost के अंदर तो sir depreciation के अंदर अगर देखा जाए सवाल में तो सिर्फ एक ही point पे depreciation लग रहा है और है ही ने तो इसके लिए अलग से मैं note बनाऊंगा इस एक point के लिए depreciation का तो वो हमारे लिए beneficial नहीं है तो इस 33,000 को सीधा सीधा उठाके मैं depreciation के आगे लिखतूँगा तीन लाग तीस अजार 35,000 नहीं हो 32,000 लाग था तो तीन लाग तीस अजार समझे बाता अगर हमारा premises पे भी होता और plant और machinery पे भी होता तो मैं एक और note ड्रॉ करता किस नाम से depreciation के नाम से क्योंकि वहाँ पे कितनी बाते आ गई थी दो यहाँ पे कोई बात ही नहीं है तो इसलिए लिख दिया और इसके bracket में अगर आप लिख दो तो और्बेटर है किस पे है यह plant पे examiner समझ जाएगा plant वाला depreciation नहीं है समझे बात आप चलिए सर इसके बाद हम आते हैं अगले point पे totaling का process सबसे last में करेंगा हम ठीक है न एक ही बार में फटाफट से तो पहला point हमारा हो जाता है यहाँ पे खतम एक note तयार आप pencil से बना लेजिए pen से बना लेजिए एक format में ऐसे बनाते जाएए और करते जाएए ज्यादा सजाने के चक्कर में मत रहिएगा exam में बस अगला है note फिर से मैं इसको क्या करूँगा थोड़ा gap छोड़ दूँगा और note कौन सा बनेगा हमें वो तो question decide करेगा हम थोड़ी नडिसाइड करेंगे तो अगला point आता है हमारा stock तो यह है opening stock तो opening stock और closing stock का connection है change in inventory से है ना connection है change in inventory से तो यह मैं बनाने जा रहा हूँ change in inventory सर्फ change in inventory पता है क्या होता है opening stock minus closing stock opening stock यहां से minus कर देंगे तो हमें सवाल में opening तो given है जो यह stock है यह कौन सा stock है सर यह opening ही तो है 7,50,000 जब closing का number आएगा तो closing लिख लेगे 7,50,000 और चलो closing भी लही लेते हैं हमें closing पता ही है क्याप है ना question में दे रखा है यह देखो stock कितना है हमारा 9,50 closing का तो चलिए 9,50 भी लही लेते हैं टोटलिंग बाद में ठीक है ना अब यह adjustment वाला closing stock है तो double entry साथ के साथ है ऐसा नहीं बाद में करना है तो कहां जाता है यह inventory का part होता है कहां पे current assets का part होता है तो sir एक ही है ऐसा तो नहीं है WIP है square part तो बहुत सारा तो नहीं है तो सीधा जाके हम inventory के अंदर लिख देंगे कहां balance sheet में तो सीधा जाएंगे balance sheet और आ जाएंगे inventory में और यह अगर 9,50,000 इसके लिए भी note नहीं बनाना पड़ा तो दिमाग आपको लगाना है हमने इतने सारे note बनाए तो हैं लेकिन जरू पॉइंट पर चलें तो next point क्या कहता है सब next point कहता है debtor हाँ इसके लिए note बनाना पड़ेगा क्योंकि benefits वगएरा आ रहा था इसके अंदर सवाल में तो debtor है तो अगले note को बनाते हैं हम यह यहां खतम हो जाएगा अगला note है debtor note और थोड़ा gap छोड़ेंगे और यहां trade receivable और trade receivable के अंदर क्या जाएगा हमारा debtor सर कितने का debtor है हमारे सवाल में आप देखिए 8,70,000 अभी आपने noting बिल्कुल नहीं करना सर्फ observe करना है अब debtor के उपर मैंने adjustment हाला की पढ़ लिया था तो क्या था तर debtor के उपर आप adjustment अगर देखते हैं तो कहता है यहां पर के provision यह देखिए यहां से create 5% provision on debtor for doubtful debts तो 5% बनाना है सर बनाई देते हैं अभी लगे हां और यह वाला जो provision है कौन से वाला बताओ जो मैंने अभी पढ़ा है यह कौन सा provision है adjustment वाला कौन सा यह कितने जगह entry जाएगी दो कहां कहां एक तो देटर से माइनस और दूसरा बताओ अभी आपने लिखा था अभी समझा भी था अगर लिखा तो बताओ एक जाएगा balance sheet में सरी डेटर में से माइनस और दूसरा कहां जाता है बताईए comment में बताईए कहां कहां जाएगा बताईए comment में कहां कहां जाएगा दो जगह जानी है entry बिल्कुल other expense में तो जो adjustment कराए न वर recall होना चाहिए नहीं होता है अभी तो देख के करना पहली बार में आप सोचोगे न के नहीं देखेंगे नहीं देखेंगे तो वह गलती है आपको सबसे पहली बात तो पूरा देख देख के करना है चार से पांस सवाल हम देख के बनाएंगे क्योंकि टैनियर में मैंने आइटिंग 10 से 11 सवाल डाले है ठीक है और बुक में भी आपके इतने ही सवाल है लगवग लगवग तो काफी इनफ हो जाता है आपने अगर 15 सवाल की भी प्रैक्टिस कर लिए तो चप्टर गया पर यह तो लॉंग ट्रम प्रोविजन एक बच्चा कहा रहा है लॉंग ट्रम प्रोविजन अभी शेक लॉंग ट्रम प्रोविजन में कब से जाने लग गया प्रोविजन फोर वो ट्राइल वैलेंस वाले को मैंने बोला था आप देखिए अडजिस्मेंट जो कराया है करना है आपको और आप उठाने लग गए क्या आप उठाने लग गए हमारा balance sheet के format को ढूमने लगए कहां जाएगा provision तब तो गलत है आपका approach मैंने बोला यह कहां गीवन है adjustment में तो मैंने जो adjustment में note बनाया दो जगा देख लो एक यहां एक देखे हैं हम बात खतम उससे जादा नहीं सोचना आपको ठीक है तो सर एक तो चला जाएगा हमारा अभी बताया तो उसी के साब से मैंने note बना लेता हूं मैं कितने percent है 5% है सर तो 5% less कर देते हैं प्रोविजन सर प्रोविजन 5% 8,70,000 का अगर हम 5% निकाले तो 43,500 दूसरी entries की बताएं आपने के other expense में जाएगा और sir other expense में धीर सारा जाने वाला है चीज़े तो एक हमें note बना लेना चाहिए sir other expense का भी और other expense और दो बाते मैंने बताई थी other expense और एक reserve and surplus हमें सब बड़ा बनाना तो मैं ये दोनों column ना आधे में reserve and surplus और आधा other expense के लिए ही रखूँँगा note फिर यहाँ gap दे देंगे number डालने के लिए यहाँ gap दे देंगे number डालने के लिए तो यहाँ क्या लिखेंगे other expense इसे statement on profit and loss में लिखना था है लेकिन statement profit and loss के जाएगा other expense वाले पार्ट में अच्छा इसमें लिखना ही नहीं अच्छा e के बाद f बना देते है एक्स्पेंस और यह थोड़ा उपर उठा के ले जाते है ठीक है चलो तो sir other expense के अंदर जाएगा प्रोविजन फूर दाउटफुल देट्स यहाँ जाएगा प्रोविजन और दाउटफुल देट्स च्यार लाग प्रितिरतालिस हजर पांसो समझ मैं इस बात आपको मैंने दो जगए entry करी या नहीं करी पहले बताओ सभी बच्चे बताओ मैंने दो जगए entry कर दिया एक ही जगए है एक तो यहाँ से minus कर दिया मैंने एक हो गया और एक other expense में यह चला जाएगा पी एंडल के अंदर उठके total और यह चला जाएगा उठके balance sheet में तो हो गएने दो जगए तो हमें क्या मैंने सोचा कि मुझे note number one बनाना है नहीं सोचा क्या मैंने सोचा हम पढ़ते जाएंगे और उसके साथ करते जाएंगे अब इसके बाद अगला point देखें तो क्या कहता ह है हमारा next point है हमारा सर गुडविल और गुडविल के उपर ऐसा कोई हां adjustment ही नहीं है कुछ भी नहीं था गुडविल के उपर तो हमें इसके लिए कोई note नहीं बनाना सीधा balance sheet में put कर देंगे तो सर गुडविल सीधा कहा चला जाएगा intangible assets में कितने रुपे है धाई लाग 250 ठीक है नहीं कितने आगे है 250 समझ रहे हो बात को direct किस तरीके से करना है इसके बाद आते है bank bank के लिए भी कोई बात नहीं है यहां से कुछ भी नहीं है ऐसा कि bank में पैसा paid किया आया गया कुछ नहीं है तो direct लिख देंगे cash and cash equivalent में कितने 407000 समझ रहे हो बात को इसके बाद देखो call scenario, call scenario share capital के अंदर जाता है, call scenario कहां जाता है share capital और share capital भी है इसमें तो इसके लिए हमें एक note prepare कर लेना चाहिए, that is share capital note और share capital और share capital के अंदर share capital के अंदर सबसे पहले क्या लिखने है इसमें नोट में लिखने हम authorized capital लिखने पहले हम ठीका ना पिर लिखते हैं issued capital पिर लिखते हैं less call scenario minus कर देते हैं calls in area ये कुछ ऐसा format बनाया था, ये थोड़ा और short कर दिया हमें तो call scenario यहाँ question में कह रहा है, कितना कह रहा है call scenario 75 कितना है call scenario 75,000 तो इसे हम यहाँ लिख देंगे, minus करतेंगे, 75 बस, यहाँ लिख दिया, minus करकर जैसे जैसे points आएगा हम लिख देंगे उसको ठीक है, चलिए sir अब अगले point पे भी चल देते हैं अगला point है interim dividend, तो interim dividend क्या होता है, reserve and surplus में से minus हो जाता है, interim dividend क्या होता है reserve and surplus में से minus मैंने लिख वाया है, देखो अगर trial में हो तो क्या करेंगे adjustment में हो तो क्या करेंगे तो उस adjustment के हिसाब से चलना है तो यह reserve and surplus में से minus हो जाता है सर किसका रिजर्व अब बिल्कुल एक दम ना पूरा दिमाग यहां पर रखना है मैं क्या करने वाला हूँ यहां पर ठीक है ना पूरा माइंड यहीं कॉंसेंट्रेट होना चाहिए इसका थोड़ा अलगी स्टाइल है इसका तो सबसे पहले यहां पर पता ही क्या लिखते हैं हम लिखते हैं हम old profit old statement profit and loss जो भी होगा फिर यहां add कर देते हैं हम new मतलब पता ही क्या current year statement profit and loss ठीक है अब यहां से minus करना चालू करेंगे क्या minus करना चालू करेंगे interim dividend interim dividend करेंगे और दूसरा और क्या होगा थोड़ा gap देखे थोड़ा gap देखे हम अब क्यूद स्टेर्मिंट का मतलब स्रफ Fr hypoth नहीं होता है हम इर्जर्बन सर्फ परिस का मतलब capital reserve होता है हम इर्जर्बन सरफ अर्फ प्लस का मतलब beginner reserve होता है तो एक तो हो गया profit का part, profit के part के बाद कम से कम नीचे चार लाइने चोड़नी है आपको, देखो एक, दो, तीन और चार, साथ लाइने सिर्फ profit के लिए छोड़ना है, ठीक है मैं लिख भी देता हूँ, इसके लिए हमें साथ लाइने चोड़नी है, seven line, ठीक है, किसके लिए सिर या होगा capital reserve, तो soon ऐसे आगे जाएगा, तो मज़रे हो बात को, clear है यहां तक मैं क्या कहना चाहरा हूँ, तो इसको इस तरीके से format में बनाना है, तो पहले सबसे लिखोगे, पहले पुराना profit, फिर add करोगे नया profit, जो निकलेगा तो बाद में करेंगे न, फिर minus करोगे dividend, सर, final dividend होता, तो वो भी minus हो जाता है, यहां पे, और कुछ बोलता है, reserve में transfer करना, तो भी minus होता है, यहां पे, तो 2-3 बाते minus होता है, इसलिए मैंने बोला, यहां 7 line लेके चलो, उसके बाद यह, समझे, अभी आपको समझ में आ जाएगा, और भी, तो sir, interim dividend बोल रहा था, तो अगले point पर पहुंच जाते हैं, अगला point क्या कहता है, purchase, तो sir, purchase अकेला है, purchase क्या है, ना तो कोई इसके carriage inward है, बस अकेला है, अगर carriage inward होता, या फिर आपका होता क्या, purchase return, तब हम इसके लिए note बनाते हैं, हमने पूरा सवाल एक बार पढ़ने का यही तो फाइदा है, कि हम unnecessary के note नहीं बनाएंगे, दो मिनिट भले गए, लेकिन unnecessary के note नहीं बना रहे, मुझे पता purchase अकेला है था, कुछ इसमें था नहीं जोड ने घटनाने वाला, तो मैं direct purchase को purchase में लिख दूँगा, statement profit and loss में जाके, 18,50,000 रुपे, तो देखो मैं फटा फट लिख दूँगा, 18,50,000 तो हर किसी के अपने benefit है, ठीक है ना, समझ मैं बात आपको, इसके बाद आगे चलते हैं सर, आगे क्या given है, आगे given है preliminary expense, मैंने कहा इसके लिए मैं आपको note बता दूँगा, तो इसको मैं सबसे last में cover करने वाला हूँ, ठीक है, इसको सबसे last में cover करेंगे, क्योंकि वहाँ adjustment भी है, इसके बाद wages, क्या wages के अंदर कोई outstanding था, क्या कुछ कह रहा था wages के अंदर, तो जवाब है no, तो और wages के इलावा क्या salary भी है, हमारे सवाल में है, wages के इलावा salary भी है, तो यानि employee benefit में जाता और दो बाते हो गई, तो इसके लिए हमें क्या बनाने लेना चाहिए, note इसके लिए हमें क्या बना लेना चाहिए, note तो यहां तो मेरे पास जगे बचेगी नहीं note की, तो मैं अगले पेज का इस्तमाल करूँगा, note बनाने के लिए और कौन सा note बनाएंगे, कौन बच्चा बताएगा, कौन बताएगा बताओ, कौन सा note बनाएंगे, salary लिखना है मुझे यहां है, और wages लिखना है, तो कौन सा note बनना चाहिए, employment benefit, तो चलिए बना लेते हैं, बस लिखेंगे note, और यहां थोड़ा number डालने के लिए gap, employment, employment को double E से लिख देता हूँ, benefit, ठीक है, employee benefit के बाद, इसके अंदर क्या था हमारा, देख लेते हैं, इसके अंदर था सर, wages, wages था 7,71,000, तो हम wages लिख लेते हैं, 7,71,000 का, 7,00, वेजिस, 7,71,000, बाहरी लिख लेंगे, चलिए सब, नहीं हमें, अब देखो, salary पता चल गया, हमें भागना नहीं है, salary मिल जाएगा, उससे पहले तो general expense है, एक एक करके टिक करना है, आप क्या करते हो, exam के अंदर पहले wages सर, salary है, चलो अभी लिख लेते हैं, एक की साथ लिख लेते हैं, तो उस case के अंदर कर ये रह गया, तो फिर पूरे question में परिशान रहा है, तो match नहीं हो रहा, match नहीं हो रहा, उसके बाद फिर last में पतर सर था, अरे ये तो लिखा ही नहीं, आपने जितनी बरते वे, जितनी बार भी final account किया होगा, आपका balance sheet जब भी match नहीं होगा, तो उसमें गलती आपकी ही रही होगी, ऐसा कभी नहीं देखा होगा, कि question ही गलत था, एक आद परसंट की में बात नह हाँ, ठीक है न, तो इसके बाद हमारा किया general expense, general expense किसका पार्ट है, हमारा other expense का, और other expense के लिए already note बना रख था है, तो इसलिए मैं यहाली कर रहा हूँ, journal expense, जर्नल एक्समेंस सर जर्नल एक्समेंस के अंदर क्या है कितने अमाउंट है सर 69,000 69,000 चलिए सर इसके बाद आ जाते हैं सेलरी अब सेलरी आया है तो अब सेलरी ले जाएंगे 2,003,000 रुपे 2,003,000 रुपी इसके बाद सेलरी के बाद है बेडड़ेट्स कहां का पार्ट है देखो ट्राइल में गीवन है याद करो बेड़ेट्स का नोट बनाया था अगर ट्राइल में गीवन हो तो क्या करेंगे अजिस्मेंट में गीवन हो तो क्या करेंगे अब गीवन कहा है ट्राइल में तो ट्राइल के हिसाफ से बताओ कहा जाएगा यह सभी बच्चे बताओ बताओ जल्दी से ट्राइल में है तो कहा जाएगा जल्दी जल्दी बताइए statement profit and loss यानि पी एंडल और उसके अंदर other expense में बिल्कुल ठीक उसमें other expense में बिल्कुल ठीक तो चलिए सर आ जाते है other expense में क्या था हमारा यह bed debts bed debts अब सर इसके अंदर bed debts है सर bed debts में कितने रुपे हैं हमारे सर bed debts के अंदर 21,000 है bed debts के अंदर 21,000 है ठीक है bed debts के अंदर कितने हैं हमारे 21,000 रुपेस चलिए आ जाते हैं bed debts के बाद interest है और सर interest पता है किसका पार्ट है finance cost का पार्ट है यह तो आपको पता होना चीए कि interest किसका पार्ट है finance cost का और इस से related इस पर adjustment भी भी है half year interest due whatever तो हमें एक finance cost यहां भी है और एक adjustment के through भी आएगा interest हमारा तो यानि दो-दो हो जाएंगे तो इसके लिए क्या बना लेना चाहिए हमें note बना लेना चाहिए तो चलिए हमें एक बनाते है finance cost का note note और finance देखो इस सवाल के अंदर मैं बीच में बाते भी कर रहा हूं और आपको guidance भी देता जा रहा हूं कि सवाल की पहली है कि जल्दवाजी नहीं पहला काम दूसरा discipline अगर यह दोनों चीज़े आ गई तो सवाल आपका एक बार में मैच होगा तो ठीक है चलिए सर्थ इसके अंदर क्या था हमारा इसके अंदर था interest on dementia सर्थ इंट्रस्थ और डिवेंचर कितने रुपे के हैं तो वहां पीछे मैंने असी अजार था इधिंग से फिर फिर देख ले तेंग वार एक असी जैस और एक असी जैस और एक असी अंदर लिखेंगे इस पर adjustment है चलिए सर्थ इसके बाद इंट्रस्थ और डिवेंचर भी हो गया चलिए आगे बढ़ते हैं अगर दे रखाओ सवाल तो लिखना है नहीं दे रखाओ तो डेस डाल सकते हैं और अगर आप लिखना चाते हो तो इसूड के पटल को ही लिख सकते हों तो हमारे सवाल के अंदर दे रखा है चार लाक रुपए तो मेरे पास option है या तो मैं authorized capital चार लाक लिख दूँ या डेस डाल दूँ तो चार लाक वैसे issued capital का पार्ट है यहां डाल दिया हमने चार लाक रुपए खीक है 40 लाक है ओके 40 लाक है एक 0 और पढ़ा दिया और इसी 40 लाक को authorized के अंदर भी put कर सकते हो समझे बाता चलिए सर अगले adjustment पे जाते हैं 12% debenture अब debenture है हमारा किसका पार्ट सबसे पहले यह देखो तो सबसे डिबेंचर है long term borrowing का पार्ट debenture है किसका पार्ट long term borrowing long term borrowing में कुछ और ऐसा item है ही नहीं के लिखा जाए तो मैं क्या करूँ इसको क्या इसके लिए अलग से note बना लिया जाए नहीं बनाना चाहिए इसके लिए बिलकुल सही बात इसके लिए अलग से note बनाने की कोई वशकता ही नहीं है सर इसके लिए तो तो simple सी बात है long term borrowing में आप कितना लिख देंगे सर 30 लाख रुपए 30 लाख है ना 30 लाख रुपए और इसके bracket में लिखना चाहते है या नीचे तो नीचे लिख दीजिए बहुत बहतर होगा 12% debenture एक्जामनर एकदम खुश के इसने बच्चे ने सारी डिटेल बनाके दे दिया इसके बाद statement profit and loss बताओ ये क्या है statement profit and loss कौन सा statement profit and loss है पुराने वाला statement profit and loss है अगर ये पुराने वाला statement profit and loss है तो कहा जाएगा reserve and surplus में देखो मैंने बुला था old वाला भी और नए वाला भी तो old वाला गया तो यहाँ पर लिख देंगे 263 ये पुराने वाला हो गया ठीक ह वाला होगा इस बात का आपको ध्यान रखना है चलिए सर और आगे कहा आगे है इसके बाद आ जाते हैं हम किसके ओपर बिल्स पेवल बिल्स पेवल भी और क्रेडिटर भी दिख गया मुझे इंपर तो बिल्स पेवल है हमारा ट्रेड पेवल का पार्ट और यहां दो आइटम है तो हम इखटा नहीं लिख सकते हैं इसके लिए क्या बनाना पड़ेगा हमें नोट बनाना पड़ेगा इसके लिए बना लेते हैं एक ट्रेड पेवल का नोट बना लेते हैं नोट और ट्रेड पेवल ट्रेड पेवल ट्रेड पेवल ठीक है नोट बना लिया ट्रेड पेवल चलिए सर इसके अंदर क्या क्या लिखेंगे सर लिखेंगे हम creditor and bill table आ गया वैसे इसलिए मैं लिख रहा हूँ क्रेडिटर का जो अमाउंट है है 370 बिल्स पेबल का 370 और क्रेडिटर का 4 लाद तो 370 और 4 लाद क्रेडिटर का है 4 लाद और इसका है 370 चलिए सर आ जाते हैं आब इसके बाद हमारा है general reserve तो general reserve किसका पार्ट होता है reserve and surplus का तो बड़ी CDC बात है सर हमने बना रखा है note देखो general reserve कितने रुपे थे 285 है ना 285 285 इसको थोड़ा हाइलाइट कर दे अलग कलर से चलिए आ जाते हैं अब आगे कहां तक पहानी पहुंची है 250 है भाई 250 है क्या है 250 है गलत लिख करवा दिया 250 सर डिवेंच्यर इंटरस तो निकालेंगे बिलकुल निकालेंगे डिवेंच्यर इंटरस नहीं अभी बाद में adjustment जैसे जैसे पढ़ेंगे तो निकालेंगे तो अभी रह जाएगा अभी देखो फाइनल करेंगे यह 280 ही नहीं है 250 है यह 250 ठीक है 250 है इसके बाद आजाते हैं हम किस पे सर sales अब sales में ना तो sales return है अगर sales return होता तो हम note बनाते क्योंकि दो बाते हो जाते ही एक sales और sales return यहाँ पे sales return ही नहीं तो अब हम क्या करेंगे simply direct statement profit and loss में लिख सकते हैं एक तालिस लाख पचास अजार revenue from operation में से एक तालिस लाख पचास अजार correct चलिए sir इसके बाद आ जाते हैं अगला bed debts provision बताओ यह bed debts कहाँ पे है provision for bed debts कहाँ है बताओ देख के बताओ यह कहाँ है पहले तो यह बताओ यह trial में है यह adjustment में है trial में अब trial में given हो तो मैंने note लिखवाया हुआ है बताओ कहाँ जाता है trial में given हो trial में given हो तो कहाँ जाता है जल्दी बताइए सभी बच्चे trial में given हो तो कहाँ जाएगा बिल्कुल अधर इंकम में जाएगा मैंने लिखवाया इस्पेशली अभी बच्चे देखो कुछ बच्चे कह रहे हैं अधर एक्स्पेंस अधर एक्स्पेंस नहीं अधर इंकम ट्राइल बैलेंस में हो तो ठीक है न तो आपको अधर जिस्मेंट को बड़े ध्यान से जल्द इंकम में डाल देते हैं और अधर इंकम में क्या इसके अलावा भी कुछ पार्ट है अगर इसके अलावा कुछ पार्ट होगा तो हम बना लेंगे नोट अगर इसके अलावा कुछ ही नहीं तो नोट बनाने की अवशकता ही नहीं है तो अधर इंकम में चला जाएगा कितने रुपए था सर अधर इंकम में 35,000 35,000 आ जाई है 35,000 अधर इंकम में 35 और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जैसे सिंगल होता है ना तो यहां ब्रेकिट में भी लिख दिया अगर ये कि है किया तो एक्जामनर को और बेटर अंडेस्ट्रेंडिंग मिल पाएगा इस इसको बच्चा बोले सर अगर हम नोट बना देते हैं तो कोई गलती है को गलत हो जाएगा क्या कोई गलत नहीं होगा नोट बना सकते हो लेकिन बस टाइम आपका ज्यादा जाएगा ये फरत है बस ठीक है चलिए सर देखिए हम काम्याब हो गए काफी हद तक पूरे इसको एक एक करके टिक मार करके खतम करने में अब आ जाते हैं सर फटा फट से डेप्रीशेशन कौन कौन से अज्जस्मेंट कर लिए उसको हम कर टिक करते जाता है सर ये वाला हमारा डन हो चुका है अज्जस्मेंट वन अज्जस्मेंट टू प्रिलिमिनिरी एक्स्पेंस इसके एक जैसे बच्चों को नोटिंग करने में साहेता मिले 11 11 एडजस्मेंट प्री ली एक्स्पेंस कहलो या फिर अंडर राइटर कमीशन भी हो सकता है सर इसका क्या ट्रीडमेट होता है पहले तो यह समझ लेते हैं होता क्या है समझ लो देखो होता क्या है नॉर्मली कोई भी जो है ना कमपनी जो जैसे मानलो एक्स वाई जड लिमिटेड एक कमपनी बनाना है तो यह लिमिटेड शब्द ना अपने आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत महत्व है इस limited का तो अगर आपको ना x y z limited बनाना है ना तो limited लगाने के लिए पहले कुछ काम करना होगा सर इस limited शब्द को लगाने के लिए पहले आपको document तयार करना होगा तो document का मतलब जो इसे हम MOA कहते हैं और AOA कहते हैं अभी आपकी company बनी नहीं है लेकिन फिर भी आपने क्या करा यह document तयार कर लिया इस document तयार करने के बाद इसको आपको sign करवाना होगा CA से document तयार हो गया CA से sign हो गया इसके बाद फिर आपको यह document जाकर deposit करना है जो document sign करवा लिया अगला step होता है आपको deposit करना है तो देखो अभी आपको company के आगे ना limited लगाने की authority नहीं है नहीं लगा सकते limited क्योंकि अभी तो आपने document दिया ही है अभी तो आपने sign ही करा है फिर अब यह जहाँ deposit करा है वो पढ़ेंगे उसके बाद आपको notification देंगे आपको notice भेजेंगे कि आपका approved हो गया और मान लो यह जो document देने वाला काम और मेरे दिमाग में idea आया वो एक जनवरी 2023 से आया खीक है ना मान लो और फिर मैंने यह document बनाया पाँच जनवरी 2023 तक बना लिया मैंने ठीक है उसके बाद CA से sign करवा है तो बहुत busy इंसान है भाई यह तो तो यहां पे मैंने 22-2023 तक sign कर दिया इन्होंने जमा करवाने गया मैं 22-2023 तक उसके बाद फिर approval जो वहां से आया सरकार से वो आ गया मान लेते हैं 14-2023 में तो जब approval आएगा तभी तो मैं नाम के आगे कुछ लगा पाऊंगा तो जैसे approval आया ना फिर मैंने लगा दिया limited अगर approval से पहले limited आपने लगा दिया था तो आपके उपर इतने find इतने penalty लगाया जाएगा कि आप समझ नहीं सकते हो जो कि अपने company law में penalty chapter में पढ़ा भी हो शायद तो यह सारा procedure होता है अब देखो क्या हमारा CA जो है document जो बना फोटो कॉपी वाले ने बनाया क्या यह free में काम करेगा नहीं यह भी पैसा लेगा मान लेते हैं यहां पे पैसा लगा 500 रुपे जो CA ने sign किया यह भी free में करेगा नहीं इसने मान लेते हैं लिए 50,000 जो deposit कराने गए तो पैदल थोड़ी गए पैट्रोल वगरा यहां 500 रुपे तो यहां से यहां तक का खर्चा ना हो गया एक 50,000 लेकिन यहां तक के stages में दे खर्चे को बोलते हैं preliminary expense यानि ऐसे इस परकार के खर्चे जिस खर्चे को हमने company बनाने से पहले ही कर लिया हो उस खर्चे को क्या नाम देते हैं preliminary expense और यह खर्चे मैंने तो example लिया बहुत use expense होता है सर यह बहुत ज्यादा expense होता है क्योंकि advertisement वगरा publicity वगरा बहुत कुछ करन होता है तो government कहता है कि अभी तुम्हारी company बनी है एक अप्रेल को आप एकदम खाली खाली सा एक अप्रेल वाले साल में पहले साल में बताओ company बनाओगे तो क्या पहले साल में profit आजागा नहीं आता तो पहले साल में आपका वैसे ही मरा हुआ company है और उसके अंदर यह बहुत इसको एक बार में अपने statement profit and loss में ना दिखा के इसे पांच बार में दिखा दो कह दिया जैसे इसे दो बार में दिखा दो तीन बार में और आपको लगता एक बार दिखाना तो दिखा दो बाकी अपने इसको बांट के चलो तो अगर मैं इसे पांच बार में दिखाता दो सो रुपए का खर्चा आएगा पहले साल में तो मेरे P&L में जितना कम खर्चा उतना प्रॉफिट बढ़ के आएगा और प्रॉफिट बढ़ के आने का मतलब बिजनस ठीक चल रहा है हमारा तो इसलिए हम इसको preliminary expense को एक साथ ना दिखा के बाद में दिखाएंगे प्रॉफिट इसकर है इसको मैं कहा दिखांगा और कब लिख़ांगा कौन जवाब देगा क्या यह खर्चा नहीं है मेरा है कर चाजा तो क्या इसे हम दिखाएंगेंगेन work लेकिन हम अगले साल भी नहीं दिखाएंगे फिर 10,200 अगले साल दिखाएंगे फिर 10,200 ऐसे धीरे-धीरे करके दिखाएंगे तो यह जो खर्चा है एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ कि अगले साल में ठीक है तो यह एक साल का है यह तीन साल का यह चार साल का बताओ यह चार साल का प्रिपेड एक्समेंस है मैंने एडवांस नहीं दिया मैंने एडवांस नहीं दिया नहीं ये तो देखो ये कितने सालों में दिखाऊंगा गौर्मेंट मैंने पांस से डिवाइड किया है सर तो ये पांस सालों में जाएगा न ध्यान दो ये पांस सालों में जाएगा कैसे जाएगा पांस सालों में ये देखो ये रहा हमारा ये पहला साल दूसरा साल तीसरा साल चौथा साल पांचवा साल कैसे कहानी गुमे की पता है 51,000 खर्चा इसमें से माइनस 10,200 बच गे 40,800 रुपे और ये 40,800 हमारा पहुंच जाएगा सर कहां सर ये 40,800 पहुंच जाएगा अगले साल अगले साल के पी एंडल में फिर हम 40,200 थोड़ी दिखाएगे फिर दिखाएगे 10,200 अब बचा 30,600 अब 30,600 कहां ले जाएगे सर 30,600 को ले जाएगे हम अगले साल अब 30,600 में से फिर हम कितना माइनस करेंगे 10-200 क्योंकि equal करेंगे अब कितना आगए 20-400 सर 20-400 को कहां ले जाएंगे आप सर आप 20-400 को ले जाएंगे आगए और 100-10-400 कर देंगे अब अगली बार देखा जाए तो कितना होगा 10-400 और 10-200 10-200 अगली बार होगा हमारा अरे कहां चला गए 10-200 और 10-200 को माइनस करने के बाद 10-200 और 10-200 कहां पहुँच जाएगा यहां पे अब 2500 साल के अंदर हम 10-2000 देंगे तो मैं अभी फिलाल इस साल पे हूँ तो इस साल का ये वाला तो पार्ट होगे हमारा खर्चा और जो बागी ये वाला पार्ट हम लेके आएं यहां से कैरी करके ये तो हमारे लिए होगे अब आपको तै करना है कि ये करंट एसेट से ये लॉंग ट्रम और करंट और लॉंग ट्रम एसेट को डिफाइन करने के लिए बड़ा छोटा सा सिंपल सा है कि बारा महिने से उपर लॉंग ट्रम बारा महिने से कम ये समझ में आ रहा है ने आपको तो अगर ये बात समझ में आ गई तो बहुत रूटसे आपको पता चल गया कि प्रिलिम्निरी एक्स्पेंस जितना इस बार बोला जाए राइट ऐव करने के लिए यह जो बोला गया न है कि इसको इस बार दिखा दो तो that is right off करने के लिए तो जितना बोला गया ना right off करने के लिए वो तो p handle का part हो जाता है statement और जितना right off नहीं हो पाया वो चला जाएगा हमारा other known current assets क्योंकि वो लंबे समय के लिए ठीक है तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ अगर मैं यहाँ पे लूँ अगर मैं यहाँ पे लूँ तो इसके अंदर अगर preliminary expense होगा तो दो जगह होगा आपका given या adjustment की बात करते हैं investment में given हुआ तो आप एक क्या करोगे statement profit and loss और एक जाएगा सर balance sheet पहले आपको लेके जाना है statement profit and loss में ठीक है statement profit and loss में कहां लेके जाओगे other expense में ध्यान रखना कहां लेके जाओगे other expense में other expense other expense जैसे मैं ले लेता है example other expense में कितना है preliminary expense 51 लिख दिया आप इसमें से less कर दोगे इसी example को base मान लेना आप इसी में से less कर देंगे sir current year का that is आगया 10,200 अब बच्चा कितना हमारा अब बच्चा कितना 40,800 अब ये जो 40,800 इसे ले जाना है अपने balance sheet में इस 40,800 को आपने ले जाना है कहा है सर इस 40 को ले जाना है इस balance sheet के अंदर और balance sheet में भी कहां ले जाएंगे sir balance sheet में भी ले जाएंगे हम other non current asset other non current assets में ले जाएंगे समझ रहे बात हूँ ये ले जे अब आपको यहाँ पे मेरे हिसाब से अगर ये बाते समझ में आ गई तो मैंने preliminary expense पे star बनाया था अब यहाँ दे रखा है 50,000 ठीक है समझना आप मैं यहीं पर लिखे आता हूँ यहाँ पे दे रखा था कितना हमारा 50,000 और sir 50,000 में से देखा जाए तो यहाँ कहता है right of यानी right of का मतलब इतना पी एंडल में दिखाना है इतना statement profit and loss में दिखाना है समझ रहे हो बात आप right of का मतलब 5000 ही दिखाना है तो 5000 पी एंडल में से अगर हम दिखा देंगे तो बाकी जो 45,000 बच गया कहां चला जाएगा sir other known current acid इसका एक और alternative option है आप reserve and surplus में negative में भी दिखा सकते है alternative तो हम जब आएगा ना तो वो दूसरा alternative तब देख लेंगे ठीक है अब ही यह तो 5000 में से तो यह इस तरीके से होने वाला है तो sir आईए क्योंकि यह other expense के अंदर लेके जाना है तो आते हैं other expense में लेके हमने बड़ा बनाया था क्या लिखेंगे preliminary expense preliminary expense sir यह कितने का है that is 50,000 और question के adjustment में था इसको करना है 5000 राइट ओप तो माइनस राइट ओफ पांच हजार पांच हजार राइट ओफ करना था आप एक चीज़ ध्यान रखेगा यहां पर थोड़ा सा गड़बर भी कर सकते हो आप के 5000 राइट ओफ करके कहीं ऐसा मत करना कि यहां 45 दिखा देगा हो सकती ऐसे गलती और जो कि अक्सर मैं भी कर देता 55 क्योंकि वो तो 45 दिखा दिया यहां पर तो इसका मतलब क्या होगा आपने statement पर 45 दिखाए जबकि यहां कितना दिखाना है आपको पांच तो आप यहां पर राइट ओफ वाले amount को minus कर दो या राइट ओफ वाले को direct दिखा दो या फिर मैं इसके अंदर क्या करूँआ यहां पर ऐसे कर देता हूँ राइट ओफ ना लिखके मैं लिख देता हूँ या एक काम करते हैं हम balance sheet में चलें क्या पहले balance sheet में कर ले या नहीं balance sheet के note ने बनाने से बचेंगे हम कर देंगे carry forward to next year कुछ बच्चे confused ना हो जाए बताओ कितना आगे जाएगा 45 next year चला जाएगा यह तो यहां पर आ जाएगा हमारा 5000 मैंने ऐसे कर दिया है समझ में आ जाना चाहिए बाकि इसका करने का तरीका ये भी था कि मैं एक note बनाने से बस बच रहा हूँ क्योंकि मैं यहां पर जो है ना जो मैंने लिखा है यहां पर other known current assets यहां पर मैं सीधा 45,000 put करना चाहता हूँ नहीं तो मुझे इसके लिए note बनाना पड़ता और ऐसे दिखाते है इसके bracket में लिख देता हूँ मैं पचास हजार में से माइनस 5000 किये मैंने आप ऐसे भी दिखा सकते है इसको ठीक है ना तो बहुत सिंपल सी बात है जितना पार्ट राइट ओफ होगा वो पी इंडल में च इसके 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 लिए था और यह बुक के रिलेटेट से कर रहे है तो सिंपल सी बात है अगर मैं अज़स्मेंट के उपर जाओ तो क्या करना है सर अगर प्रिल्मिनरी एक्स्पेंस हुआ तो जितना पार्ट राइट ओफ बोला जाएगा उससे कहा दिखा देंगे हम स्ट in case of adjustment not given not given then all amount so in statement and profit and loss account ठीक है so in statement and profit and loss account जो बच्चे इसको note करेंगे बाद में note कर लिए चलिए सर आगे बढ़ जाते हैं ये भी adjustment कर लिया अब provision for tax आप याद रखना provision for tax हमेशा total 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 के बाद होगा और दो note ऐसे हैं जो सबसे last में बंद होगे एक reserve and sir plus और एक आपका provision for tax या short term provision जिसे कहलो note अगर बनाया है तो सबसे last में जाएगा आगे कहता है no final dividend और stock वाला भी हो गया आप देखो तो almost सारा हो गया और एक part रहता है हमारा ये तो अब देखिए फटा फट से हमारे दो adjustment pending है अगर मैं mark कर दूँ नहीं यहाँ पर एक तो income tax income tax आप तब तक नहीं निकाल सकते जब तक के आपको profit नहीं पता लगता तो बाद में होगा और एक ये वाला कहता है के transfer करना है 5% of net profit का तो sir 5% of net profit का भी तब तक नहीं कर सकते जब तक के आपका profit फिटना पता चाल जाए तो ये दोनों बाद में होना है ठीक है तो हम अब totaling का process start करने वाले हैं totaling में इसका totaling नहीं करना सिर्फ note का totaling करना है आपने सिर्फ note का तो 33,00,00,00 में से अब देखें note का totaling भी कैसे करना है ये भी एक 8 है कुछ बच्चे फटा फट जल्द बाजी के चक्कर में गलती कर देते हैं तो note का totaling में करने जा रहा हूं कौन सा मार कर लें चलिए ये ले लेते हैं 39,00,000,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, आठ लाग, ताठ लाग, बैयाले सजार, चलिए अब इसका total कर लेते हैं, ताथ पचास माइनस नोपचास, दो लाग और वो भी माइनस का, पेसेंस रख के करना है, पहले rule फॉलो करेंगे हम, आठ सातर माइनस, आठ लाग, चब़िस हजार, पानसो, चार लाग, माइनस, 75,000 40,000,000 में से 75 49,000,000 25,000 अब यहां पे भी टूटल कर लेते हैं 43,500 69,21 और 5,000 38,500 और रिज़र रैंसर फ्लैस का नोट बंद नहीं होगा अब फिलाल के लिए ठीक है ना? चलिए आगे हाजाते हैं 97 4,000 आप भी टूटलिंग कर लिजए कई बार मैं 0 बहुत बाद छोड़ देता हूँ एक अड़्जस्मेंट रहे गया भी डिबेंचर वाला ना? चलिए बताते हैं भी और इसको भी कर देता हैं 4,000,000 अब देखेंगे आप मेरे अगर अड़्जस्मेंट को ध्यान से देखें ना? तो यहाँ पे जो डिबेंचर दे रखा था तो मैंने कहा था आपको कि अगर कोई इंट्रस का रेट दे अंदर तो मतलब अड़्जस्मेंट है अब इसके अंदर दो बाते हो सकते हैं कि और इंट्रस का स्रिफ रेट दिया और कहीं इंट्रस नहीं दे रखा तो तो पूरे साल का आउट्स्रेंडिंग मान के कर दो अब इंट्रस का रेट और कहीं इंट्रस तो नहीं दे रखा तो देखें इंट्रस का रेट भी दे रखा है आपको और उसके साथ साथ इंट्रस भी दे रखा है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कितने राक रुपे का था तीस लाग का इसके लिए करना होगा 12% हमारा जो डिबेंचर है न वो है 30 लाख का इसका मतलब इस 30 लाख रुपे पे 12% के ब्याज होगा तो इंटरस्ट बनेगा आपका 30 लाख पे 12% यानि 12 बटे में 100 तेट इस आपका 3,60,000 और आप जब चेक करोगे तो पहले से इंटरस्ट 1,80 दे रखा है इसका मतलब सर 3,60 का टूटल बनता है 1,80 पहले से दे रखा था एड हो जाएगा Outstanding expense यापका हो जाएगा हमारा 1,80 और बच जाएगा सब जाके बनेगा टूटल 3,60,000 और इसकी Double Entry कहां कर देंगे Outstanding expense का Other Current Liability अकेला एक ही है तो नोट बनाने की कोई अवशकता नहीं लगरी मुझे तो Other Current Liability में मैं 1,80,000 पुट कर दूँगा और bracket में लिख दूँगा Interest ठीक है? Clear? चलिए अब इसका भी टूटल कर लिया अब सभी का टूटल कर लिया अब देखो आपके लिए नोट बनाना इतना आसान हो जाएगा जिसके आगे amount नहीं है उसको numbering देते जाओगे देखना जिसके आगे amount नहीं है लेकिन लिखा तो है न एक number दो number इसके आगे amount है तो हो गाई नहीं इसके आगे नहीं है तो कि इसके आगे हाँ इसमें है तो नहीं देंगे इसमें भी नहीं देंगे इसमें भी नहीं देंगे इन्वेंटरी में भी नहीं देने वाले ट्री डिसीवेवल में नहीं देने वाले एक ट्री डिसीवेवल में नहीं है तो कितने पांच नंबर और इसके आगे है अधर करेंट assets other current assets में कुछ आया ही नहीं है ना कुछ तो नहीं आया इन other current assets में नहीं आया तो इसका देना ही नहीं नहीं तो 5 नमबर तक नोट हो गया आगे चलो सर अब इसके आगे नहीं अमाउंट है तो so that मुझे number लिखने की जोरत नहीं है बाकी के बाद यहां तक समझ मैं आएंब जहां जहां number लिखा है वहां वहां amount को float करते जाओ और numbering करते जाओ तो PPE को क्या number दिया है अपने PPE को क्या number दिया है PPE को 4 number दिया है तो सबसे पहले PPE था नंबर 4 अब बाद में numbering लिखेंगे समझे आप इसके बाद अगला क्या है हमारा change in inventory तो change in inventory को क्या दिया है यह रहा change in inventory 6 नंबर 6 समझे रहे हुआ इसके बाद क्या है trade receivable check करो trade receivable को क्या number दिया आपने trade receivable 5 नंबर दिया है तो अब लिखेंगे 5 अब share capital को क्या number दिया, एक ही होता ही है always, अब other expense को क्या number दिया देखो, no number दिया है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, no, इसके बाद क्या है, revenue, तो यह हमेशा 2 होता है, तो 2 number, इसके बाद आगे आ जाते हैं, हमारा क्या है, employee benefit, कितने number दिया है, statement profit and loss में चेक करते हैं, employee benefit को हम हमारे लिए यह का, 7 number, इसके बाद आ जाते हैं, आगे हम, finance cost को क्या number दिया है, 8, यह आगया, 8, अब आगया trade payable, trade payable को क्या number दिया, यह तो balance sheet में पता चलेगा, number दिया भी या नहीं दिया मैंने, trade payable, 3 number, 3 number, कहा गया sir, 3 number, अब noting भी चलेगे, अब amount को भी उठा उठा के फटा-फट से लिख देना है, तो employee benefit में 9,74,000, अब बताते जाएगेगा, इहीं पर है, 9,74,000, employee benefit, 9,74,000, इसके बाद है हमारा finance cost 3,60, finance cost 3,60, इसके बाद, trade payable है, trade payable है हमारा 7,70,000, यह तो balance sheet में जाएगा, trade payable, note number 3, 7,70,000, अब आ जाते हम, आगे कहाँ पे sir, PPE, 60,42,000, balance sheet में, 60,42,000, इसके बाद आते हम, change in inventory, minus का 2,00,000 है, तो आप यहाँ पे भी आपका minus में ही लिखना है आपने, ध्यान रखेएगा यह, ऐसा नहीं कि minus में नहीं है, plus में ही आएगा, यहाँ पे भी किस में आएगा, minus में भी आएगा, यह भी हो गया, जिस पे हो गया ना, मैं टिक मारता ज यह भी हो गया, इसके बाद आजाते हैं, इसके उपर, share capital, 49,25,000, note number 1, 49,25,000, 39,25,000, इसके बाद आजाते हैं, यह भी हो गया हमारा dancer, इसके बाद आजाओ हमारा क्या, other expense, 138,500, 138,500, इसके बाद reservation surplus तो भाईया बाद में जाना है, सारे हम जगे लिख चुके हैं, अब हमारा P&L का balance sheet से कोई तालुक नहीं होता, पहले P&L बनता है, फिर balance sheet बनता है, त पहले इसका total कर लेते हैं, इसके तालिस और 35, कितने होगे 41,50,000, 41,85,000, अब इसका total कर लेंगा फटा-फट से, देख लेते हैं, क्या हाता है, 18,50,000, minus 2,00, plus 9,74, plus 3,60, plus 3,30,000, plus 1,38,500, यह आगया सार, 34,00, 34,00, 52,500, अब हमने minus कर देंगे 41,00, क्योंकि यह बनता है, हमारा क्या सर, यह बनता है, 3 में से minus करना है, हमें 5 को, total, तो income और खर्चा minus करेंगे, इसमें से minus करेंगे, तो क्या है का 41,00, 85,000, that is, आपका आगया 73,25, यह बनता है, साथ लाख, सर्ड़ी, पच्चिस एक ही जिरो है, यह बनता है, यह बनता है, साथ लाख, 32,500, पहले यहां तक बताओ, सवंज में आया की नहीं है, सर, क्या आज morning कल क्लास होगी, सर, क्या आज morning, हाँ, अभी मैं send करूँ है, इसको पीडियाफ तो, डॉली मुझे समझ में नहीं है, सर, क्या आज morning की class होगी, morning की class ले रहा हूँ, मैं तो 9 बज़ जैसे class ले रहा हूँ, उसमें, सामझ में नहीं आया है, मुझे क्या पूछ ठीक है, अब अब देखो income tax, हाँ, income tax यह देखो, income tax दे रखा था 35%, तो जो यह answer आया है ना, इसकी उपर 35% निकालेंगे, तो 35% किसका, इसका, 73, 2500 का, इस बात का ध्यान रखना है, तो इसके उपर 35%, that is आगया आपका, यह adjustment था, यह आगया 25, 365, इसकी double entry पता है, कहाँ चला जाता है, मैंने बताया था, एक तो जाएगा यहाँ पर, और दूसरा चला जाएगा भी, बताया था, कि short term provision में, तो short term provision में, अकेला यह जाएगा, आपकी इच्छा है, तो note बना लीजिए, otherwise direct लिख सकते हैं, क्या लिखते हैं, क्या लिखते हैं कि short term provision में, 25, 365, 25, 65, 25, 25, 25, चलिए सर, यहाँ तक आ गया, किसी को कोई दू, हाँ, नहीं, वहाँ सही लिखा, यहाँ गलत लिखा है, क्योंकि मेरे calculator में देख रहा हूँ न, 25, 365 है, यहाँ गलत लिखते हैं, अरे, ठीक है, किरिया, अब इसमें से इसको माइनस करेंगे, तो जब मैं इसमें से माइनस करूँ गा, तो कहाएगा, 75, 25, 35, तो यहाँ गा, 47, 6, 125, ठीक है, अब यह 47, 6, 125 है, ये वाला पैसा पता है, कहाँ चला जाएगा, ये चला जाएगा, रिजर्वेंसर प्लस में, ये नए वाला प्रॉफिट है, करेंटियर का प्रॉफिट, यह कहा आ जाएगा कहा था लिखा था हमने पहले ही फूर सेवन है जैवन सिक्स वन टू फाइफ अब एक और अजिसमेंट रह गया था सर पहले वाला अजिसमेंट डन कर चुके हम एक यह अजिसमेंट रह गया है कहता है ट्रांसफर फाइफ पॉर्चेंट तो हमेशा याद रखन जो 5% जनर्रिजर्ब में ट्रांसफर होगा ना जो यह आया है ना हमारा इसका 5% ट्रांसफर होगा फिर से देखो जनर्रिजर्ब में कौन सा पैसा हुआ जनर्रिजर्ब का मतलब मेरा पैसा हमें कहीं हटा कर रख रहा हूँ बाद में जुरत पड़ेगी तो वही पैसा हटा 5% तो मैं इसका 5% निकाल लेता हूँ यानि इसी का 5% भी बोल सकते हूँ जो कि आगे हमारा 223 असी 6 यानि सर 23,806 रुपय आ गया और वापस से यहीं एड कर देना है जनरिजम में फिर से देखें इसमें बच्चों को काफी दिक्कत रहती है जो जनरिजम वाला पॉइंट है एक तो नए वाले प्रॉफिट जो निकल के आएगा उसी के उपर यहीं पर माइनस करना है और इसी नोट के अंदर जनरिजम में एड कर देना है क्योंकि आप समझो क्योंकि प्रॉफिट कम हो जाएगा जनरिजम में जिरो छे तो आप समझ सकते हो गया अब कि इसको मैंने सबसे लाश्ट में क्यों बोलो क्योंकि इसमें सबसे लाश्ट में काम आ रहा है ठीक है न चलिए सर अब इसका टोटलिंग कर लेते हैं यह भी माइनस का है तो यह आ गया छबिस 476125 माइनस 6,00,00 और माइनस 23,806 यह आ गया 115 115 319 अब जब इन दोनों को टोटल करेंगे यह आ गया हमारा 38 9125 अब जो यह 38 9125 आया क्या है यह रिजर्वेंसर प्लस नोट नमबर क्या डाला है 2 तो आ जाते हम इसके 38 9125 अब सब कुछ आ चुका है कुछ रहे गया आप चेक करो सब कुछ आ गया ना इसके अंदर अमाउंट भी चेक कर लो इसके आगे भी आ गया इसके आगे आ गया इसके आ गया इसके आ गया इसके आ गया अब टूटलिंग का प्रोसेस कर लेएं 49 लाग 25 अजा 30 लाग 25 63 75 यह आ गया 85 लाग 85 लाग 25 500 अब इसके को टूटल करेंगे यही आना चीए भी या देखो इतनी मेनद तो कर लिए हमने अब यही नहीं आए तो फिर दुबारा करेंगे ठीक है 60 यही आ रहा है हमारा तो बच गए दुबारा करने से 85 25 85 25 अब आपके इफ और बट बता दीजिए बस मुझे सर टूटल गलत है किसका टूटल की बात कर रहे है हर्दिक 11 52 पैसट किसका टूटल है 11 55 देखो मैने तो मैच भी कर दिया चेक कर लो हर्दिक इखेबार सर एक अमाउट एड़ कर रहे हो उसी को सर एक ही अमाउट एड़ कर रहे हो उसी को लेस कर रहे हो आप सर जनर्र रिजर्व की बात करो बिल्कुल सही सर रिजर्व एंड सर प्लस में एक पंदरा दो सो पैसट पता नहीं बच्चे कहां कहा रहे हैं मैंने तो सही किया और मेरा मैच भी हो गया आप नहीं नहीं एक बाद ध्यान रखना मैं कई बार बरवली कुछ और बोल रहा हूँ लेकिन मैं लिख कैलकुलेटर से रहा था और टोटलिंग कैलकुलेटर से किया था मैंने तो उसकी मत सोचेगा एक बाद टोटल कर लीजेगा आप इसको मैं भी कर लेता हूँ 2-63 मैं बिल्कुर सही लिखा है आप दुबारा टोटल कर लीजेगा कोई बात नहीं है कई बार क्या होता है मैं तो कैलकुलेटर पे टोटलिंग सारा एक बार में लेके चलता हूँ तो मैं इस पर से देख देखके लिखता हूँ देखो preliminary expense में क्या होगा, देखिए, तरफ preliminary expense में क्या होगा, preliminary expense में statement profit and loss में क्या होगा, जितना होगा, minus हो जाएगा और जितना minus होगा न, वो पहुंच जाएगा balance sheet में, यानि simple सी बात है, कि मैंने यहाँ पे थोड़ा सा, ऐसे समझो, कि preliminary expense कुछ बच्चे बाद मैं note करेंगा तो दिक्कत होगी, तो मैं यहाँ पे थोड़ा change ही कर देता हूँ, preliminary expense, statement profit and loss में, other expense में, right of amount, आप सही है, कि other expense में आपको नो right of amount दिखा देना है, और इसके अंदर कौन सा amount दिखाना है, balance amount, ठीक है, balance amount, correct, balance amount, तो हमारे अब इसको ध्यान, अगर आपको पता चलता है, इसको तो मिटा दे, फिर arrow को कोई काम कहीं नहीं रहा, arrow तो, तो देखिए, preliminary expense कितना था, हमारा right of 5,000, तो 5,000 रुपे statement profit and loss में चला गया, और balance assets में आ गया, तो balance assets में आ गया, कहां पे हमारा, other non current assets में आ गया और 5,000 रुपे चला गया हमारा कहां पे, चेक करिए हमारा 5,000 यह आ गया है, ठीक है, balance sheet प्रिएंडर learn करने का एकी तरीका है, 5 यह सवाल कर लो, आप देख देख के कर लो, बेसक देख देख के कर लो, मैं यह नहीं कह रहा है कि आपको बिना देख के करना है, आप देख दे चीज़ देख के करिए, आपको automatically learn हो जाएगा, management की नहीं है, सर 47,725 क्या आया, एक बार बता दो, कहां आया, यह profit आया, इसमें से हमने क्या करा, देखो less कर रखा है हैं, चुरो नहीं किया तो कर देते हैं, इसमें से इसको minus किया, तो यह आ गया हमारे, ठीक है, और यह कैसे आया, इसके उपर 35% calculate करने के बादेख, PDF आपको content में ही मिल जाएगा, अभी मैं save करूँगा, फाइल, फिर मैं वीडियो को भी upload करूँगा, फिर आपको PDF भी available हो, ठीक है न, बुक में कुछ journal format में, हाँ, journal में पहले दो है, आप सबके पास tenure आ जाएगा, बुक के question भी मैंने, उसमें कुछ है, उसके अंदर provision for tax की journal entry है, और एक है हमारा manager remuneration के उपर है, और एक दो छोटे छोटे से और point है dividend के उपर, जिसमें journal entry करे हुए है, starting के एक दो, तो मैं starting के एक दो last में cover कर रहूँ है, ठीक है, तो एक question हमने किया, definitely इसके अंदर हमने time जादा लिया, लेकिन, जिस बच्चे ने सुरू से last तक देखेग आने इस video को, वो ये नहीं कह सकता, कि sir, ये समझ में नहीं आ रहा, लेकिन ये कह सकता है, कि sir, lengthy लग रहा है हमें, क्योंकि मैंने धीरे धीरे एक-एक step wise कराया है, जिस बच्चे को एक समझ में आ गया न, adjustment आ गया, उसके लिए chapter end हो जाता है, उसको तो अगले question पे देखो, अगले question को अगर आप देखते हो, तो मैंने adjustment में इसलिए उस दिन time लगाया, यहां के सारी बाते आपको पहले से आती है, इस item को transfer करना भी आ रहा है, इस item को transfer करना भी आ रहा है, इस item को transfer करना भी आ रहा, इसके बाद क्या कहता है, inventory पता है, provide income tax कर लिया, corporate dividend tax पहले, corporate dividend tax ये आपका plant and machinery पे 15%, depreciation patent पे 5%, outstanding rent कैसे करना है, outstanding salary को कैसे treat करना है, provide benefits कैसे आपको करना है, board of director recommendation payment, recommendation की जगा पे इसको भी काट के मैंने final कर दिया आगे मैं, 15% दिया है, और transfer 5% जनरिजब, यानि आप इसके अंदर मैं बोलू ना तो 95% पार्ट आपको पता है, इसमें, सर्फ डि करके जितना भी हो सकता है, न करना, prepare statement, profit and loss, तो देखो 2009 में आया, 15 में आया, 16 में आया, क्या पता है, 23 में भी आ जाया, ठीक है, तो उसके हिसाब से लेके चलना आपको, सर, पिछली बार का question paper solve करा दो, जिन बच्चों ने tenure लिया होगा, पिछली बार का question paper मैंने already solve करके डाल दिया है, उसका solve paper का solve कर, अब मैं tenure की question आगे लेके चलूँगा, maximum, तो उसकी चिंता मत करिया, उसके अंदर मैं cover कर लूँगा, पिछली साल का question paper मैंने solution तो लिख के तो कितने question और भी करते हैं, इसमें dividend के साथ है, हम ये question try करेंगे, कितने बच्चों ने ये वाला question try किया था, question करने के लिए दिया था, बताईए कितने student ने किया try, good evening, हम जी आपने किया question, चलो फिर मैं कर देता हूँ, आज जितने बच्चे ऑफ-लाइन वाले सारे रेजिस्टर चेक कर आगे जाएंगे, चलिए, जैसे last class में हमने किया था न, मैं तो forment बनाई रहा हूँ, इतने आप भी एकदम फटा-फट से बना लो forment, so that, कि हम कर पाएं, equivalent, चलिए, पहले question भी मैं पढ़ता जाता हूँ, कहता है हमें, V Limited का, 31 March 2015 का information given है, जिसके अंदर, Inventories, Opening stock है, Purchase दे रखा है, Wages दे रखा है, Carriage दे रखा है, अब ये Carriage कौन सा Inward है, ध्यान रखना, जब कुछ ना बोला जाए, तो ये Carriage Inward होता है, और furniture दे रखा है, salary दे रखा है, rent दे रखा है, और expense है, debtor, plant and machinery, cash at bank, patents, bills receivable, purchase return दे रखा है, यानि सर, purchase के उफर है adjustment, sales भी है, discount receive है, surplus, ये surplus बताओ कौन से वाला है, ये surplus कौन से वाला है, old वाला, ये कौन से वाला है हमारा, old पुराने वाला, share capital दे रखा है, creditor दे रखा है, general is the bills payable, ठीक है, इसके बाद कहता है, inventory, closing stock पता है हमें, income tax, ये तो सबसे last में होगा, income tax वाला, बस मैं एक पढ़ रहा हूँ, corporate dividend tax, अब नई वाले में देखोगे, तो नई है ये, मैं काट देता हूँ, ये है ये नहीं पार्ट अब, है न, ये हमारा पार्टी नहीं है, मैंने हटा दिया, इसको, इसको ध्यान नहीं देना, ठीक है, corporate dividend tax है नहीं, depreciation plant एंड मसीन दी ठीक है, furniture पे 10% ये भी लगा लेंगे, patent पे 5% ये भी लगा लेंगे, outstanding rent है, rent के उपर adjustment है, outstanding salary है, ये भी कर लेंगे, provide 550 doubtful debt, ये भी हम adjustment कर चुके हैं, the board of director payment, director ने payment किया, recommendation मैंने काट रिया है, payment किया 15% dividend, तो अब 15% किस पे करते हैं, dividend हम करते हैं, जो हमारा equity share है, उसके उपर 15% किया जाता है, जो कि हमारे पास कितना है सर, हमारे पास सर, sundry expense, other expense के अंदर जाएगा, तो इसके उपर जाएगा हमारा किस के उपर सर, share capital 1,005 पे 15%, that is 15,000 रुपे, transfer 5%, तो देखो question बहुत simple है, again, मैंने देख लिया, अंदाजा लगा लिया, कि किसके note बनने नहीं बनने में, blank format फटाफट से बनाने लगता हूँ, आप भी बनाएगे फटाफट, आज इसको time के साथ करेंगे, हमारा time क्या हो रहा है, साथ बच के तीन मिनट हो रहा है, कितनी देर में खतम करते हैं, जल्दी जल्दी आप भी फटाफट बनाएगे, जितने बच्चे नए जोइन हो रहे हैं, वो भई उनको ये chapter समझ में अभी नहीं आएगा, उनको starting से करना पड़ेगा, Tuesday से new chapter स्टार्ट कर रहे हैं, तब उनको नया समझ में आने लगीगा, हमारा first part है equity and liability, equity and liability, इसके अंदर जाएगा हमारा a part, नहीं यह नहीं one जाएगा पहले, one होता है हमारा, shareholder, fund, a part जाएगा share capital, b part जाएगा reserve and, surplus ठीक है, सर अब second part क्या लिखेंगे हम, क्या यहाँ debenture है, debenture का कहीं दूर दूर तक नामो निसान नहीं है, तो सीधा आजाएगा current, liability, ठीक है, सीधा क्या आगया हमारा, समझ रहे हो कैसे आए current liability, क्योंकि बीच की चीजे है ही नहीं, तो सीधा हमने वो नीम दे दिया, current liability में क्या क्या आएगा हमारा, एक आएगा trade payable, creditor था, other current, other current asset, और एसेट क्यों लिख दिया, liability, और C आएगा, provision for, बिल्कुल, बिल्कुल, अगले पर आजाते हैं हम, second पर, यह आजाएगा यहाँ total, इसके बाद second पर आजाएगे हम, second क्या रहेगा हमारा, asset, assets के अंदर हमारा सबसे पहला point रहेगा, known current assets, देखो question आपको पहले पढ़ लेना चाहिए, आप देख रहे होगे फाइदा में को tension नहीं है, question पहले पढ़ने का फाइदा मिलेगा, सर क्या फाइदा मिलेगा question पहले पढ़ने का, पहले question पढ़ने का फाइदा यह मिलेगा, कि कितने आपको gap छोड़ना है पता चल जाएगा इसके अंदर A part आ जाता है हमारा A के अंदर first point आता है हमारा PPE और second आ जाता है हमारा intangible और तो कुछ था ही नहीं investment वगर है जैसे कोई चीज मैंने देखने को नहीं मिले तो मुझे पता था भई अब आ जाते हैं सर्व second point पर second point भी कुछ नहीं है तो सीधा अब जो चलेंगे हम देखो कितना आसान हो जाएगा यह second के बाद हम चलते हैं सीधा second पर और second आएगा current current assets sir current assets में क्या क्या आएगा अभी देख लो current assets में जो आएगा ना वो आएगा number one number a inventory number b b क्या आएगा हमारा cash and cash sorry trade receivable c cash and cash equivalent यह जी यह लो यह आगा थोड़ा visualize कर दिया आपको चलिए जी ठीक है ऐसा ही हम क्या बना लेते हैं sir P&L P&L बनाते हैं अगले पेजब चलिए P&L का मतलब statement profit and loss और मैं उमीद कर रहा हूं कि आप सब भी बना रहे हूं है साथ के साथ सिर्फ इंतिजार नहीं कर रहे हूं है कि मैं करूआ आप सभी मेरे से स्पीड में बना रहे हूं है फॉर्मेट नोट अमांट पर्टिकुलर इसके बाद यहां पर क्या चलता है numbering हमारा sir यहां पर चलता है हमारा रॉमन में वन revenue from operation second other income third total fourth expense और expense के अंदर points आ जाते हैं a purchase b change in inventory c employee benefit d finance cost e depreciation and and f other expense इसके बाद आता है हमारा निकल के पांच total so total के बाद क्या आएगा हमारा six point आएगा हमारा profit profit tax seven point में हम क्या माइनस कर देंगे tax और eight point जो generate होगा वो होगा profit after tax ठीक है ना चलिए एक एक adjustment करते जाएंगे और note भी बनाते जाएंगे मैं note के लिए भी पहले ही काम कर लेता हूँ थोगा इसके अंदर मुझे उमीद है काफी note नहीं बनने वाला कर भी पहले ही पहले ही जाएंगे झाले ला हम लाएंगे इसके खख़ लाएंगे एक जाएंगे को इसके बनाते माव़े चल्प रगवा उनाते चलाएंगे इस वार इसी पेज पर बन जाएगा यह चलिए सर नोट बनाने का क्या तरीख है हम एक एक करके कोश्चन पढ़ेंगे और करते जाएंगे मैं इसे मिटा के क्लीन कर देता हूँ ताकि मैं टिक मार्क लगा पाँ सबसे पहला पॉइंट है इन्वेंट्री इन्वेंट्री कहा जाता है सर चेंज इन इन्वेंट्री हमेशा माइनस प्लस होता है तो आपके पास या तो inventory का note बना लीजिए या तो फिर आप profit and loss में ही क्या करिए minus plus कर दीजिए, दोनों option अविलिबल है, या तो आप क्या करिए, बना लीजिए note या profit and loss में ही minus plus कर लीजिए, दोनों option आपके पास available है, तो sir हम क्या करें, हम note बना ले क्या, बना लेते हैं चलो नोट हमें लिखना है पहले नोट और चेंज इन इन्वेंट्री इन्वेंट्री ठीक है ओपनिंग इस्टॉंग और अल्दो इसको बिना बनाए भी बात बन सकती है कितने का है सर 75,000 आगे देखते हैं परचेस 2,45,000 परचेस कितने का है 2,45,000 तो सर परचेस का भी नोट बना लिया जाए क्योंकि इसमें परचेस रिटन भी मैंने देखा था परचेस यहां जाएगा परचेस 2,45,000 इसके बाद है हमारा वेजिस वेजिस किसका है एंप्लॉई बेनिफिट का क्या वेजिस के अलाबा सेलरी भी है जी हाँ तो एक और नोट बन जाएगा एंप्लॉईमेंट बेनिफिट नोट एंप्लॉईमेंट को डबल ई लिख रहा हूं बेनिफिट और सब के नीचे लाइन खीजे तो बहतर है नोट के नीचे ना इंप्लॉई बेनिफिट में पहले क्या लिख लें हम वेजिस सर इस पे भी अड़जिस्मेंट था तो मैं तो अड़जिस्मेंट बाद में करता हूं 30,000 रुखें कितने आगे 30,000 इस पे हलाकि मैंने देखा है आउटस्रिंडिंग था अब वेजिस के बाद क्या गीवन है सर कैरिज अब कैरिज को ना दो जगे दिखा सकते हैं या फिर दूसरा ओप्शन है अधर एक्स्पेंस में दिखाईए आप यह आपके उपर अविलिबल डिपेंड करता है कहां दिखाएंगे सर पर्चेज में क्यों एड होगा यह इक बार बता देना है क्लियर वीजुल है आप सबी को सर प्रोविजन की जगे शौट ठरम प्रोविजन आएगा हाँ वो मैं कर दूँगा कोई दिखाटने पहले आप बता दो एक बार क्लियर वीजुलिटि अविलिबल है आप सबी को बुक का नहीं अभी ये टेनियर की कुश्चन्स करा रहा हूं मैं बुक में मिल जाएगा आगे पीछे कहीं होगा ये थोड़ा सा बलर है एक मिनट रुकिएगा बस बच्चे कह रहे हैं थोड़ा सा बलर है चलिए अब देखे क्लियर है नाव सेम ही है या फिर क्लियर है बता दे किया रहा है सर बुक के कुश्चन्स सिक्स है बिल्कुल सिक्स हो सकता है मैंने और वहाँ भी एक्जाम में आये हुए कुश्चन्स कर रहा है क्लियर है सर ओके चलिए कम टूदा पॉइंट आप भी ना देखते रहिएगा सामने मुबाइल लैप्टॉप है रजिस्टर होना चाहिए पैन होना चाहिए और फटा-फट आपको साथ के साथ नोटिंग करके चलना चाहिए क्योंकि आपको पता चल गया है फटा-फट मेरे से तेज आंसर निकालना है आपको इसके बाद क्या गीवन है सर्फ पर नीचर गीवन है अब मैं क्या बोल रहा था कि केरीज को दो जगे ऑप्शन पूट कर सकते हैं या तो आप परचेज में एड़ कर दीजिए या अधर एक करें ला ठाइब कर दो जो एक वाधा रहे हैं तो आपको फूट करवाना पड़ेगा पांस रुपर इसके वाला लेगा चोड़ने का यह टेमपो पे जाएगा तो भएब मेर पास दो ऑप्षन है या तो मैं क्या करों अगर मेरे पास कार वगएर है तो मैं उस कार में डालक के लिया हुआ है तो अगर मैंने उसको दिया तो वो क्या करेंगे 50,500 का बिल बनाके दे देंगे तो जो अब ये वाला जो कैरीज मैं बता रहा हूं ना 50,500 पांसो के परचीज का पार्ट है लेकिन मैं कार में ले आया है पेट्रोल का खर्चा है ये भी कैरीज लगा लेकिन ये अधर एक्समेंस पर डाल देंगे तो सर हम कैसे जज्जमेंट करें कि कौन सा किसका पार्ट है कौन सा किसका पार्ट है इसलिए मैंने बोला कि आपको जहां इच्छा करे दिखा दो मेरा य कोनों बात यह समझ में आ गया कि कहीं भी जाएगा अल्टीमेटली खर्चा तो जूड़िके नेट प्रॉफिट आना है ना उसमें तो कोई दिक्कत तो होगा नी तो आप कहीं भी दिखा सकते हो तो मैं इसको अब ही ना भी कहा दिखा आप बता हो पर्चेश सानु परचेश में बोला था पर्चेश करदे था नो दोनों जगह दिखाना है, यह ध्यान लखना है, कहले है इसके बाद अगले पॉइंट पे आते हैं सर, अगला इसके बाद है फर नीचर, फर नीचर पी पी इप्रापटी प्लांट एड क्यूप्मेंट का पार्ट एक सतरह हजार तो एक नोट बना लेते हैं पी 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 इपी सर, प्रापटी प्लांट एंड एक्यूप्मेंट क्या लिखा था, फर नीचर इतने रुपे का था, बुक के अंदर बच्चे कह रहे हैं छटा कोश्चन है, देख लिए ना एक बाद, कितने था, पंदर, शतरह हजार चलिए सर, कि अगले पॉइंट पर आते हैं, सेलरी, पर नीचर के बाद सेलरी, कितने का है, पिछटर सोगा, चलिए जी सेलरी भी लिख लेते हैं, तो इंप्लॉई बेनिफेट माएगा, सेलरी, कितने का, सेवेंटी फाइव, हंड्रेट, सेलरी भी, टिक करते जाना, आप भी का दाया नीचर, आते हैं, सेलरी बीख लेते हैं, यहां मैं अने तो अब अदर एक्सपेंस, आपको बताया था, अदर एक्सपेंस का बड़ा होता है, थोड़ा सा नोट है ना, नोट अदर एक्सपेंस, अधर एक्सपेंस अब अधर एक्सपेंस में क्या रहा है हमारा रेंट कितने रुपे का रेंट है बताओ इसके उपर अंदर रख रहा हूं और अध्यस्मेंट है चलिए अगला हमारा संड्री एक्सपेंस यह भी अधर एक्सपेंस का पार्ट है 16,950 16,950 अधर एक्सपेंस संड्री एक्सपेंस 16,950 आईए इसके बाद क्या है डेटर किसका पार्ट है ट्रेड रिसीवेबल का इसके उपर अध्यस्मेंट है इसलिए एक बना रेंगे हम ट्रेड रिसीवेबल यहां बनाया जा सकता है नोट ट्रेड रिसीवेबल ट्रेड रिसीवेबल में क्या हैगा सर डेटर कितने का है डेटर सर डेटर कितने का है डेटर 27-500 27-500 कलिए सर डेटर के बाद क्या गीवन है हमारा प्लांट एड मसीनरी 29,000 रुपए तो आज यह पी-पी-ई के अंदर लिखेंगे प्लांट एड मसीनरी थोड़ा लाइन छोड़के प्लांट एड मसीनरी प्लांट एड मसीनरी कितने 27,500 रुपए ठीक है चलिए प्लांट एड मसीनरी के बाद आते हैं cash and cash equivalent का बनेगा क्यूंकि dividend का याद होगा जब dividend payment करते हैं तो मैंने बोला एक bank से minus कर देना और एक क्या करना अब सर एक dividend दिखा देना आप अर्जिस्मेंट देखो तो हम cash and cash equivalent का भी note बनाएंगे 29 है 27,500 किस ने लिखवा दिया थे 29 हजा अच्छा ये था 27,500 39 हजा इसके बाद क्या है cash and cash equivalent इसका भी note बना लेते हैं cash and cash equivalent किसने का है cash and cash equivalent बताओ आपके भुक का ही question है नंबर भी बता दिया है मैंने थे फोड़ा different है ओके ओके चलिए हम थे plant and machinery लिख चुके है पेंतालिस तीन सो cash at bank था ना cash लिख दिया bank था अभी कर देंगा ठी इसके बाद patent 4800 तो यह होगा intangible assets एक और note बनेगा हमारा intangible और इस intangible के अंदर क्या जाएगा patent कितने का patent कितने का 4500 patent 4500 4800 भई अरतालिस सो इसके बाद आगे देखा जाए तो bills receivable 5000 तो हमने note पहले से अल्रेडी बना रखा है trade receivable का यह देखिए तो यहाँ पर मैं नीचे लिख देता हूँ BR कितने का है 5000 बस question खतम होने वाले यह 3-4 purchase return कहां से minus हो जाएगा 1000 तो less purchase return 1000 है दस हजार है 10 हजार इसके बाद चलिए purchase return के बाद sir fifth question कराया था answer 10 year में कुछ अलग दे रखा है वो पुराने थे answer नए वाले answer चेक करिए आप sales sales 3-4 तो revenue from operation इसमें कुछ है नहीं करने के like तो मैं directly लिख सकता हूं इसके बाद discount रिसीव अधर इंकम का पार्ट है और कुछ अधर इंकम है नहीं तो directly रिख देतें इसके बाद discount रिसीव के बाद old profit and loss है तो reserve and surplus का सबसे बड़ा note बना लेते हैं यह तो इतना ही रहेगा note यह के नीचे का सारा वही रखेंगे रिजर्व कि एंसर प्लस कि इसके बाद है सर क्रेडिटर सत्रह हजार पांसो रुपय का तो क्रेडिटर किसका पार्ट है ट्रेड पेवल का यहां बिल्स पेवल भी और क्रेडिटर भी है तो एक note और बनाना पड़ जाएगा क्रेडिटर का ट्रेड पेवल का जनर जब प्रॉफिट लॉस भूल गया इसमें old प्रॉफिट लिखना भूल गया कितने का था एक लाध पंदरा हजार और शेयर लेक लागता है कि पंदराजार कि इसके बाद तर मैंने यह बनाया क्यों था इसके बाद है हमारा शेयर कैपटल एक लाग का कुछ थाई नहीं डारेक लिख देते हां अटाओ इसको सर्फ एक लाग है लिख दिया हमने बनाना चाहते हो अल्दो कोसिस करना शेयर कैपटल का नोट बनाओ कुछ नहीं दे रखा था मुझे नहीं लगा मैंने डारेक लिख दिया ठीक है ना इसके बाद आगे दिखा दे तो क्रेडिटर जनर रिजब 15500 तो एक और नोट बना ल आएगा एक आएगा क्रेडिटर और एक आएगा बिल्स पेपल सर्क्रेडिटर कितने का है कि क्रेडिटर 17500 बिल्स पेपल साथ हजार 17500 और जनर रिजब 15500 तो जी आर हम थोड़ा हटके लिखते हैं 15500 तो लीजिये जी सारा का सारा हमने पॉइंट कवर कर लिया ये वाला अब इसके बाद अजस्मेंट कहते हैं 88,000 का इंवेंटरी है तो सर्फ दो जगह जाएगा आप चेक भी करना अपने नोट्स में न अजस्मेंट को जैसे मैंने अजस्मेंट लिखा है वैसे करना है तो आपका इंवेंटरी क्लोजिंग कहा जाता है दो जगह एक चला जाता है हमारा एसेट के अंदर एक चला जाता है चेंज इन इंवेंटरी में तो इसलिए मैं यहां पर डारेक्ट लिख रहा हूं 88,000 और एक नोट के अंदर ले जाऊंगा चेंज इन इंवेंटरी के अंदर माइनस कर देंगा 88,000 less closing stock closing stock कहलो inventory कहल 88,000 totaling का process हम बाद में करते हैं ना इसके बाद आ जाते हैं पहला adjustment हमारे done दूसरे पर आ जाते हैं provide income tax सबसे last का part होता है इसके बाद depreciation पे 15% plant and machinery पे 15% furniture पे 10% तर दो जगह एंटरी जाएंगे तो plant and machinery पे furniture पे कितने था plant and machinery पे था हमारा 15 और furniture पे 10 तो furniture पे 10 तो less depth 10% 1700 और यहां से भी less depth 15% कितना होगा 15% कितने होंगे 4350 अब क्योंकि depreciation दो हो चुके हैं तो इसलिए हमें इसके लिए भी एक note बनाना पड़ेगा किसका depreciation का पिछले सवाल के अंदर depreciation एकी था तो note नहीं बनाया था तो इसका note बनाना पड़ेगा किसका depreciation का मुझे लगता है यहां पे मुझे जगह मिल जाएगा इसके लिए तो so that मैं यहीं पर बना लेता हूं इसके लिए note depreciation एक लग गया plant and machinery पर और एक लग गया furniture पर लग गया हमारा 4350 और furniture पर लग गया हमारा 1700 पेटेंट पर कहता है पांच परसेंट है अब देखे ध्यान से बैसे पेटेंट एमोटाइज होता है लेकिन सवाल में कह रहा है पेटेंट के उपर कितने परसेंट है हमारा 5% मैं एक बार इसको और क्लियर कर देता हूं ताकि आप दुबारा पढ़ पाओ ठीक है यह लो मैं दुबारा क्लियर कर दिया मैंने तो सर यह वाला पार्ट हो चुका है डन टिक मार दिया depreciation plant and machinery done दोनों जगे कर चुक दो सो चालेस रुपे और यहां पर depreciation आजाएगा पेटेंट पर दो सो चालेस है ठीक है डेप्रीशेशन पेटेंट बिल्कुल इस पर आजाएगा पेटेंट थोड़ा उपर के लिए कर नहीं हुआ है कि अगे चलिए सर कि अडिय souven्ट पूरा डन हो चुका है यह कहता है आफ्यन रेंट आटसो रुपए आउट सेंडिंग चैलरी 900 रुपए तो सर आउट सेंडींग रेंट आट सो रुपए तो सर आउट सेंडिंग रेंट है और सेलेरी है तो रेंट तो अधर एक्सेंस में हो जाएगा प्लस और सेलेरी इहां पर हो जाएगा प्लस ऑउट्सेंडिंग रेंट कितना था और यह कितने थे dhwelle entry कहां चला जाता है अधर करेंट liability में, so that मुझे लगता है कि अब एक और note बन जाना चाहिए, that is other current क्योंकि दो चीजे हो गई न, other current liability की, तो एक और note बन जाएगा तो 800-900 सही लिख दिया मैंने, 800-900, तो मैं इसके लिए note कहां बनाऊं मैं इसके लिए मेरे पास space नहीं है, note नहीं बना पाऊंगा so that मैं यहीं पर लिख रहा हूँ आप समझ जाएगा 800-900 आपने note बनाना है इसका, समझ रहे बात आप ठीक है न, मेरे पास एक और page पर जाने से better है कि आपको यहाँ पर मैंने लिख दिया है तो यह 1700 रुपए लिख भी देता हूँ ठीक है आपको बस समझ भी आना चीए main चीज है न, चलिए यहाँ से बाद में plus कर लेंगे, यह भी done हो गया provide 510 रुपए doubtful debt ठीक है सर, doubtful debt पे 510 रुपए, debtor यहाँ लिख रख है minus में bet debt कितने 500 दूसरी entry, other expense में चले जाएगा कितने 510 रुपए, ठीक है न, चलिए सर, आगे आ जाते है क्याता है, board of director recommendation payment 15% recommendation word को मैंने काट दिया है, payment करता है board of director payment करता है 15% per annum तो 15% per annum payment करने का मतलब है share capital पे, इसके दो जगए entry जाता है एक तो हमारा payment अगर करने है अगर सिर्फ recommendation होता तो कोई मतलब ही नहीं था, इसका यह footnote में जाता है मैंने recommendation word काट दिया है, ठीक है तो यह दो जगए entry जाएगी, एक तो चला जाएगा हमारा कहा, profit and loss में से माइनस हो जाता है, reserve and surplus में से देखिए, adjustment खोल के आपको देख रखता है और दूसरा क्या होता है, bank में से मैंने star भी बनाया था, bank में से माइनस हो जाएगा, यह देखिए, मैंने करवा रखता है आपके पास register है, आप open करिए, आपको clear मिलेगा, मैंने यहां तक courses किया है, कि जितना भी हो सके मैं बता हूँ, देखिए, क्या बताया था, dividend होगा, adjustment में क्या करोगा, statement profit and loss में से माइनस हो जाएगा, profit before tax के अंदर से, अरे, यह कौन सा बता रहा हूँ है, उससे पहले था, कौन सा है, इविदेंट पांच है, डिविदेंट का, अच्छा, यह रहा है, हाँ, adjustment में हुआ, तो less हो जाएगा, आपका current year के surplus में से, जो balance sheet के अंदर हो जाएगा, और balance sheet में से less हो जाएगा, cash and cash, equivalent में, तो दो जगह जा रहा है न, तो अब हम भी इसे दो जगह ले जाएगे, इसको हमें wait नहीं करना, तो दो जगह लेके चलते हैं, 15% बोला हुआ है, आप ध्यान से देखिए, कहता है 15%, 15% कैसे निकालोगे, that is आपको निकालना पड़ेगा, dividend share capital एक लाख है, एक लाख का आपका 15% निकालोगे, दो की dividend आएगा, that is 15,000, दो जगह लेके जाते हैं, एक reserve and surplus में से minus करेंगे profit में से, तो sir, reserve and surplus, old profit, new profit, इसके बाद less होता है, इसके बाद less होता है sir, क्या less होगा dividend, कितने 15,000, और दूसरा cash and cash equivalent में से less dividend, कितने 15,000 होता हैं, समझे बाद हम, कोई दिक्कत है यहां से, clear है, चलिए sir, यह adjustment भी कर चुके, last कहता है 5%, यह adjustment सबसे last में होगा, और एक income tax का adjustment सबसे last में होगा, अगला process क्या होता है, हमारा सारे totaling कर लेते हैं, फटा-फट से, दो total को छोड़ के, एक ही total छोड़ते हैं, basically reserve है surplus को, फटा-फट से बहुत तेजी में total करते हैं, तो आप करते जाएगे मेरे सास्ता, ताकि, 75,000, minus 88,000, minus 13,000, posting का काम बाद में कर लेंगे, यह जगा 2,45,000, 250, minus 10,000, तो यह आगया, 23,69, पचास, तेज, 69, पचास, ठीक है, अब आजाते हैं यहां पे, that is 30,000, और पिछेत्तर सो, 84,00, 30,000, 38,400, यह एकर 27,500, 26,99, थोड़ा छोटा दर्गा उपर ले जाते हैं, और यह टूटल कर लेते हैं, 31,990, चलिए, यह कितना हो गया, 17,000, 10% लेस्ट करके, 15, 15, 39,000, into 15%, 24,600, आप सभी भी करें, 24,650, टोटलिंग करें, 49,950, यह 48, कितने आगे, 22,000, 260, 22,60, BP, 17,500, प्लस 7,000, तासस 24,500, प्लस 7,500, प्लस 7,500, अभी नोट नमबर नहीं डाला, हमने, इसके बाद, कैस और कैस, 45, 300, माइनस 15,000, तीस, तीन सो, डेप्रीशेशन, तेटालिस सो, पचास, सतरा सो, दो सो चालिस, 62, नब्दे, टेंजिवल, 48,500, 45, इसे तो बंद करना ही जी है, सब टूटल कर लिया, अब जिसके आगे अमाउंट है, उसको छोड़ देंगे, बाकी को नोट दे देंगे, तर इसके आगे अमाउंट है, छोड़ दो, इसको नोट एक, इसके आगे, नहीं है, दो, इसके आगे है, इसके आगे, ये तो नहीं डालते, क्योंकि डारेट आ जाता है, ठीक है, इसके आगे, तीन, इसके आगे, चाथ, इसके आगे है, इसके आगे, पाँच, इसके आगे, छे, चलिए सर, अब आ जाते हैं, इसके, साथ, इसके आगे आठ, अच्छा, इसके आगे साथ, इसके आगे आठ, इसके आगे नो, पाइनिस कॉस्ट था ही नहीं, ये दस, ये ग्यारा, बस, ठीक है prestavan noting करते जाते हैं, change in inventory को क्या न्मबर दिया है, तराठ, है ना इसके बाद परचेस को क्या नंबर दिया है साथ कितना असान हो जाता है इंप्लॉई बेनिफिट को नौ ट्रेड रिसीवेबल को पीछे चेक करते हैं ट्रेड रिसीवेबल को दिया है पांच पीपीई को क्या दिया है मैंने तीन दिया है शायद तीन पीपीई को दिया है मैंने तीन अधर एक्स्पेंस को क्या दिया है मैंने ग्यारा इसके बाद ट्रेड पेवल को क्या दिया है मैंने ट्रेड पेवल को क्या दिया है दो cash and cash security को क्या दिया है मैंने 6 intangible assets को क्या दिया है 4 reserve and surplus को क्या दिया है noting भी डल गई अब सबका amount हर जिका उठा के रख देते हैं ताकि हम final stage पहुंच पाए यहां गया 13000 रुपे minus का तो चलिए यहां 13000 minus का परचेस तेईस उनसट पचास पचास employee benefit 3800 trade receivable 3190 पी पी यी उन्तालिस नौसो पचास 39950 पी पी के बाद other expense हमारा 22260 other expense के बाद हमारा trade payable चौबिस हजार पान सो ट्रेड पेबल हमारा आएगा 24,500 इसके बाद ट्रेड पेबल के बाद आ जाते हैं cash and cash equivalent है 30,300 इसके बाद है हमारा intangible assets 45,60 पेंटालिस साथ correct अब चलिए सबसे पहले profit and loss पूरा कर लें total income 34,000 3,40 प्लस 3,000 34,300 34,300 correct अब total कर लेते हैं इसको 23,69 माइनस 13,000 यह 10 number depreciation रही गया ना यह है depreciation कहा है कहीं तो बनाएं तो था अच्छा यह बीच है 62,90 यह आगया प्लस 38,40 यह आगया यह आगया अच्छाइस 9,90 माइनस कूर 343 35100 टेक्स रेट देख लो अब इसके उपर अब इस टेक्स लगाने का टाइम आ गया कितने परसेंट है 35% इसके उपर 35% निकाल लेगे 18800 18500 यह माइनस हो जाएगा जब इसको माइनस करेंगे तो आ जाएगा 34515 और यह आ जाएगा हमारा करेंट टियर का प्रॉफिट जैट इस 34515 अब लास्ट रिजिस्मेंट कहता है 5% रिजर्व में भी भीज दो सर तो 5% रिजर्व में तो जो यह 34515 आए ना यह वाला 34515 इसी का 5% निकालेंगे तो इसका 5% आ जाता है 1725 तो यहां से less हो जाएगा less general reserve 1725 और यहां add हो जाएगा general reserve 1725 समझे अब आजाएगा यह 15,000 15 तो note number 1 50,015 रुपे यह आजाएगा हमारा 50,015 सर सारा note लिख दिया अब इसको total कर लो एक लाग तो अब इस पान सो आजाएगा तर यह आगा 1762 15 तर इसका भी total सेम आना चाहिए 49 provision for tax तो रही गया है ना provision for tax रहे गया सर provision for tax हमने यहाँ निकाला था 18,585 रुपे 18,585 रुपे अब यह दुबारा होगा तोटल 17,62 17,62 माइनस 18,585 totaling आप भी करना 15,76 नहीं यह गलत total हो रहा है आप भी total करना 18,585 रुपे चाहँ रहे हैं 194 800 साथ दोनों साइड मैच को चलिए क्लियर तो देखिए इस कोश्चन को करने में हमें लगा करीवन 45 मिनट अगर एक्जाम में इस कोश्चन को करने में हमारे 35 मिनट में हो जाते हैं से वैसे तो आपको आदा घंटा दिया जाता है लेकिन अगर 30 से 35 मिनट में हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है आपकी परफॉर्मस बहुत अच्छी चल रही है इसका मसलब क्योंकि यह कोश्चन टाइम टेकिंग है और इस कोश्चन को टाइम रिडियूस करने का कोई तर होत है बहाना बना रहे हैं क्योंकि सीमपल से बात औरत है बाकी बच्चे भी करके आएंगे आपको फ्रैक्टिस करने हैं मैंने डिया जो अभी नशक और रिआ है इस 10-year के अंदर कितने question डाले हैं मैंने और book के अंदर कितने हैं देखना book में कितने हैं इतने question practice के लिए हैं कि अधारा इलिस्ट्रेशन है अधारा नहीं वह पांच या छे से तुछ आठाट है दस बारा आपके book में हैं किंब आपकर में की आपके अरहा हैं यहीं है वह इंगर आप ए रईफ आपके आपके झा कि अबिटा पता हैं यह हमें तो और 10 year में एक मेरत ही mistake रहे गया last में जो बच्चे देख रहे होंगे यहाँ पर मैंने क्या करा था मैं बता देता हूँ provision for doubtful death मैंने short term provision में डाल दिया जो थोड़ा सा mistake कह लोगो mistake है मैंने यहाँ वाला करा है यह correct है यह book के आपको करके आने है exam के अंदर खेक है इस बात का ध्यान रखना यहाँ पर गलती से skip रहे गया जल्दी जल्दी बनाने के चक्कर में पिछले आले question में था ही नहीं dividend मैं dividend की बात कर रहा हूँ provision for dividend आपका परपोस डिविडेंट की बात कर रहा हूँ इस tenure के अंदर क्या है जो नए वाला आपका tenure आया हुआ है इस tenure में क्या करा मैंने short term provision में डाल दिया जो कि पिछले साल तक ड़ला करता था इस साल थोड़ा change आया है वहां से हटाना भूल गए उसको कहां से minus कर दिना है cash से बस बाकी कोई changes नहीं है तो एक बार फटा फट बताईए कोई डाउट किसी को किसी adjustment में अगर डाउट है तो पूछिए सर ये point समझ में नहीं आ रहा पूछिए अगर आपको सब कुस समझ में आ रहा है तो फिर पूछने वाला सवाल काम आ गया भी पहले semester two का मैं बना रहा हूँ corporate का तो वो आप ले लीजे नॉर्मली मैं वैसे आपको अलग से provide कर वाद हुआ सर रिजर्वेंच सर्प्लस देखे सब बच्चों का रिजर्वेंच सर्प्लस में doubt होता है रिजर्वेंच सर्प्लस कैसे करते हैं ध्यान रखिएगा रिजर्वेंच सर्प्लस में सबसे पहले पुराना profit होता है फिर उसके अंदर नए वाला profit जोड़ता है फिर उसमें से minus हो जाता है dividend उसमें से minus हो जाता है general reserve को transfer और जो general reserve को transfer minus हुआ है वो चला जाएगा हमारा general reserve में add हो जाएगा देखिए हमारा क्या हुआ है यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर मैंने general reserve को क्या करा है यहाँ से less करा और यही चीज़ same amount यहाँ के क्या कर दिया add कर दिया dividend एक यहाँ से less होगा दूसरा cash and cash equivalent से minus हो जाएगा यह रहाए एकता PLL वाला slide आपका इसमें मैंने बारा गुष्चन आपके इस टेनियर में डालेगा यहाँ पर रहे गया थोड़ा सा चलो कोई नहीं अगले वाले में यह नहीं होगा और वो तो हर बार रहे प्रिंट होना होता है क्या दिखा थे सर मैं recorded class कर रही हूं तो doubt clear कब हो सकता है आप live class में आके doubt ले सकते हैं और chapter के साथ साथ चले बाकी number जो दे रख है उस पे आप call करके सीधा doubt कूछेंगे तो sort out नहीं होगा उनसे बोले कि आप सर से time लेके एक बार बता दिजिए कि किस time available होगा वो मेरे से discuss करके time लेगे फिर coordinate बन जाएगा वह आपका सब्सक्राइब करता है तो अगर होता ना जैसे कि पहले क्या लिखा था अगर मैं यहां पर कर दूँ के बोड अफ डिरेक्टर ने रिकमंडेशन किया है डिवेडेट 15% नो इंट्री सर को इंट्री नहीं होगा इसका दिविविडेट वाले में लेकिन मैंने यहां बोला ज्रान पूज कि यह क्या यह बारेगा शेर कापटल पर परसंटेज निकाला हमने जो की निकल के आया 15,000 अब यह 15,000 दो जगा जाएगा एक cash में से minus क्यूछ पैसा दोगे और एक कहां से minus हो जाएगा हमारा एक minus हो जाएगा हमारा profit and loss, reserve and surplus के profit and loss में से minus हो जाएगा येस चलिए वो टेक्निकल कुछ इशू आ गया था तो अगें वेरी वेरी गुड इवनिंग हमने लास्ट के अंदर एक सवाल कर लिया था और आगे एक और कुशन करते हैं अगर मैं आपको बताओं तो अब जितने भी मैं कुशन करने वाला हूं शुरू के 4-5 कुशन दो एक कॉंसेप को छोड़के ये सर्फ मैं आपके साथ प्रेक्टिस कर रहा हूं कुछ नया नहीं सिखाऊंगा आपको क्यों क्यों कि सारे कॉंसेप्ट हम आल्यड़ी डन कर चुगे हैं एक मिनटा अब क्या हुआ? चलिए अब ठीक है? पता नहीं क्या इंटरनेट का इशू आ रहा बार बार तो जितने भी बच्चे थे मैं वही कहना चाह रहा था कि जो नए बच्चे है उनको इस क्लास में बेनिफिट नहीं मिलेगा उनको पहले पुरानी वीडियो देखना पड़ेगा अब रहा सर कुछ बच्चों का मैं कमेंट देख रहा था लेकिन उसमें कुछ इशू आ रहा था कि सर चप्टर कब खतम होगा तो मैं बताओं तो मैंने लास क्लास में भी और उससे पिछले क्लास में कुछन किया सर्फ आपको न करने का मैं तरीका बता रहा हूं सर्फ मैं आपके साथ प्रेक्टिस कर रहा हूं आज दो सवाल करेंगे और वो भी एक as a practice को ही treat में करने वाला हूँ बाकी जो questions है आपने करने होगे extra concept कुछ नहीं रह गया कि मैं इसमें आपको करवाओं चलिए ठीक है नाव आपके सामने question है पहले इस question को हम पढ़ लेते हैं क्या कहता है सर ये question कहता है the following information आपको SS limited का given है थोड़ा small है लेकिन कोई बात नहीं करते हैं थोड़ा सा manage थोड़ा manage कर लेते हैं इसको शलिए आपको क्या क्या गीवन है shares गीवन है डिवेंचर गीवन है याद रखिए 10% डिवेंचर गीवन है इसका मतलब adjustment hidden है opening stock और मज़े की बात देखिए purchase और sales कहता है कुछ बच्चों को तो पता है सर जो debit में लिखा होगा वो purchase होगा और जो credit में लिखा होगा sales होगा पर जिन बच्चों के पास commerce नहीं होता फिर भी वो आते है तो उनको पता होना चीए कि इस तरीके से भी हमें trial balance से सीखना पड़ेगा इसके बात आगे देखें तो क्या है और हमें return given है अब समस्या यह होती है देखिए यहाँ purchase return बोल दिया कई बार सिर्फ यहाँ पर return लिख देगा और debit और credit में अमाउंट होगा तो हमेशा याद रखिएगा purchase अगर debit होता है तो उसका return उसका opposite side जाएगा यानि credit में जाएगा और sales credit होता है तो उसका return उसके opposite side में जाएगा यानि debit में जाएगा तो यहाँ पर हाला कि purchase return कह दिया तो देखो credit में दिखिया आपको carriage invert दे दिया इसमें wages दे दिया salary, rent, sundry, expense, discount अब discount में कुछ नहीं बोला लेकिन है credit में तो क्या है ये receive है ये ध्यान रखिएगा interest paid debenture पे मजाने वाला ये वाला interest पहले interim dividend paid surplus ये कौन सा है पुराने साल वाला अगर यही surplus आपका 75,000 debit में given होता तो इसका मतलब जानते हो क्या होता loss होता ये सारी चीज़े छोटी छोटी बाते हैं लेकिन आपको पता हो न अच्छिए exam के लिए debenture redemption reserve ये एक reserve है जिसे DRR कहते हैं हम आगे सीखेंगे general reserve है plant and machinery, pp, furniture given है, patent, trademark given है, debtor and creditor, debit वाला debtor, credit वाला creditor, bills receivable, bills payable given है, advance payment of tax, ये assets होता है, sir advance payment of tax, assets होता है, कौन सा है जैसे short term loan and advance, cash and bank, ये सारी जानकारी है, adjustment देखते हैं कहता है कि closing stock दे रखा है, हमें आता है, कहां करना है, on the date of outstanding amount कहता है कि closing date outstanding rent दे रखा है, sir ये भी पता है हमें, outstanding salary ये भी पता है, half year debenture interest due ये भी निकाल लेंगे, make a provision doubtful debt ये भी पता है, plant and machinery पे depreciation ये भी हम जानते हैं, furniture पे ये भी हमेर पता है, patent trademark पे ये भी जानते हैं, the direct recommended, the director recommended, equity dividend 25% including, 25% including interim dividend, तो मैं recommendation के जगह पे मैं यहां पर थोड़ा बदलाव करूँँगा, question में आपके according, चुकि ये पुरानी चीज़े हैं, तो थोड़ा अपडेटर नहीं हुआ है, transfer 10% ये चलो ठीक है, transfer 11.25 ये भी provision for corporate dividend tax, ये सर हट चुका है, तो मैं काट देता हूँ, तो मतलब कुछ चीज़े मैं alter करूँआ इस सवाल में, provision for income tax 50%, तो सारी बाते जानकारी हमें, इस point of view से given है, हमें कहीं ना कहीं पहले पता था और थोड़ा बहुत सुना हुआ है, अब पूरा question पढ़ने से पता होता है, हमें एक idea लग जाता है, कि हमें किस हद तक format बनाना है, लेकर आप सोचोगे सर हम एक बार बनाई लेंगे, दीरे-दीरे कर लेंगे, तो नहीं वो सबसे बड़े mistake है, तो हमें पता चल गया किस हद तक format बनाना है, तो चलिए मेरे साथ साथ, मैं आप जो बच्चे सुरू से class ले रहे हैं, मैं बोलू है, बनाना चालू कर दो, मैंने question पढ़ लिया है, जो offline में भी बैठे हैं, फटा-फट से बना लो, और मैं उमीद करूँ है, मेरे से पहले बन जाना चाहिए format, जल्दी speed में बनाई है, पी एंडल और balance sheet एक दम speed में, मैं slow-slow बनाता हूं, फिर भी द लेकने कौन पहले बनाता है, नोट, वन, equity and liabilities, equity and liabilities, चलिए सर, इसके अंदर first, shareholder, साफ-साफ लिख रहा है, देखो, मैं भी साफ-साफ लिख रहा हूं, और मैं चाहूं तो पहले ही एक बार format को copy कर सकता हूं, आप जानते हैं इस बात को, लेकिन मैं इसलिए करता हूं आपके साथ-साथ, और पूरा map fresh इसलिए करता हूं, ताकि आपको भी अंदाजा लगे कि भी इस तरीके से किया जा सकता है, ठीक है न, तो फटा-फट से, कु दो पाठ हो गए, सर क्या इसमें नोन करेंट लाइबलिटी आएगा, जी हाँ, डिवेंचर है, लाइबलिटी इसके बाद, इसके अंदर आएगा, एपार्ट, लॉंग ट्रम बोरुएंगे, लॉंग ट्रम इसके बाद लिखेंगे तीसरा पॉइंट, करेंट लाइबलिटी मेरा बैलेंच शीट बनने वाला है, आपका भी बनना चीए, फटाफट पैन पैंसिल निकालके लिखते जाएए बस, दिले ना करें बिलकुल भी, इसके अंदर, ट्रेड पेवल, ट्रेड पेवल, अदर करेंट, सी शॉट्रम प्रोविजन, बस भाई बनने वाला है, प्रेकिन्ट, एस्ट, फस्ट पाट, नोन करेंट एस्ट, नोन करेंट एस्ट, इसके अंदर, इसके अंदर भी एक डिवीजन है, प्रॉपर्टी, प्लांट, एक्किप्मेंट, और दूसरा, और तो कुछ थानी, मैंने पढ़ लिया, इसलिए मुझे पता है, और आपने भी साथ के साथ पढ़ा तो पता है, बी पाट, बी भी नहीं है, कुछ भी नहीं है यहां पे, आ जाईए, सेकिंड पाट, कुर्ण एसड के अंदर, कुर्ण एसड के अंदर, ए, इं norm 10 बूंपर्णर्ना बूर फूर करे दि वियर फेलמל प्रणेश्ट मेंख ए बूच य्वाच में ए यच तर्फ ए ए पिक ड ररे टार ए जौ डर्ख में juvenile लोन एंड एडवांस और ए अदर करेंट एसे देखिए ये सारे जितने भी कोश्चन हैं मुझे बोलने की जुरत नहीं है आपको पता ये एक्जाम में आये हुए हैं और इन फेक्ट ये भी सवाल आया हुआ एक्जाम में तो इंपॉर्टेंट है नहीं है ये पता है अगर इस टाइब के सवाल हो पा रहे हैं हमसे इसका मतलब एक्जाम में हम कर पाएंगे चलिए अब पी एंडल भी बनाई लेते हैं लगे हाथ अगले पेज़ पे स्टेट्मेंट प्रॉपिट अन लॉप्स देख लो भाई मेरा फॉर्मेट बनने वाला है क्या आपका बन गया जिन बच्चों का बन गया बहुत अच्छी बात इनका नहीं बना वो भई स्पीड बढ़ाओ और जो बच्चे नहीं हैं वो तो पहले पुरानी वीडियो को देख के कवर करेंगे चलिए इसके अंदर चलेगा वन रवेन्यु प्रॉम तू अदर थ्री तोटल फोर अब एक्स्पेंस के अंदर बड़े सारे छोटे छोटे पार्ट से है ए परचेज बी चेंज इन इन्वेंटरी सी बताओ क्या होता है एंप्लॉई मेरे साथ भी बोलते रहे ना बेनिफिट डी फाइनेंस कॉंस्ट अब क्या आएगा अब क्या आएगा अब आएगा टोटल पोइंट नमबर फाइब टोटल फिर आएगा हमारा पोइंट नमबर शिक्स प्रोफिट बिफोर टेक्स फिर पोइंट नमबर पोर लिख दिया यह तो मेंगा इससेवन इंकम टेक्स एट नमबर फिट अब नोट भी बना लेते हैं देखो अब नोट भी बना लिया कितने बच्चों का फॉर्मेट बन चुका है है बिल्कुल एडवांस payment ऋफ income short term लोन एडवांस on डाल देंगे के short term loan and advance बांस टेक्स है वो बोस्तर बने liquid ten years का answer और पुराने वाले तेंस जे डोनों ऐब रहा है नहीं फर ciao समें तोड़े बहुत मैंने चेंचरी करें हैं पुराने के साथ उसमें परक मिलेगा और उसकी चिंता ना करें वह आंसर मैं आपको प्रोवाइड कर दूँआ लूक्स ना करें करें तरु यह सारि किली तको करने का क्या तरहिए घ्यानày सिंपल एक पॉइंस पढ़ेंगे और कि मारते जाएंगे और करते जाएंगे तो सबसे पहला point क्या है मारा सबसे पहला point आपको दिख नहीं रहा तो अभी दिखा देते हैं कि बड़ा करते हैं आपके लिए यह आपके लिए बड़ा हो गया और बड़ा adjustment तो बाद में करेंगे ना और बड़ा पहला point है equity तो सर equity के उपर कोई adjustment नहीं है मैंने शुरू से last तक देख लिया तो आपकी इच्छा है कि आप इसका notes बनाना चाहते हैं तो बनाईए और इच्छा नहीं करता है तो मत बनाईए बागी regular college वाले बच्चे अपने professor से एक बार पूछ ले कि सर हम ऐसा कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं वह जैसा suggestion करेंगे क्योंकि paper वह वहीं पर circulate होता है कहीं नहीं चेक होता है तो वह बता देंगे तो मेरे हिसाब से एक के लिए हम नहीं करेंगे बागी बना भी दोगे तो कोई बुराई नहीं है मैं सीधा यहां लिखने वाला हूं 5,000 लाग इसके बाद 10 percent debenture यह भी अकेला है और कोई loan नहीं है तो long term boring में लिख दूँगा मैं 10 percent debenture और यह भी दे रखा है हमें 2,000,000 लाग चलिए यह भी हो गया यह भी हो गया opening stock यह हमारा changing stock का part होता है तो हम एक note बना लेते हैं सबसे पहले note क्या note का नाम लिखेंगे number अभी नहीं change in inventory सबसे पहले opening stock और minus कर देते हैं हम यहाँ पर closing stock बताइए opening stock का value क्या था जिन बच्चे के पास tenure है निकाल लेजिएगा opening stock है हमारा 375 और यह किताब में भी infect question है जहां तक मुझे याद आ रहा है 375 चलिए जी आ जाते हैं आगे purchase and sales तो purchase and sales रिटन है तो इसके लिए तो बन जाएगा sales रिटन कहीं सवाल में दिखानी तो direct आ जाएगा तो sales 14 लाग रुपए है तो हम सीधा लिख लेते हैं sales पहले 14 लाग रुपए revenue from operation 14 लाग और एक note और बना लिया जाए पाइसर नोट परचेज यहां पर लिखेंगे परचेज और माइनस आएगा परचेज रिटन परचेज बता दिए कितना है नो लाग पच्चेस अजार चलिए सट्टिक मार कर लें चलिए हो गया परचेज रिटन है पचास अजार परचेज रिटन पचास अजार और इस काम के अंदर ना सबसे main point क्या है discipline मैं अपने discipline को break नहीं करता मुझे पता है कि क्या amount कहां लिखना है उसकाद मेरा मन कर रहा है कैरीज भी पता अधर एक्समेंस का वेजी सुजी से एक बार में कर दे लेकिन मैं systematic चलूँगा अब आ गया कैरीज के लिए एक note बन जाएगा अधर एक्समेंस का हाला कि इसको दो जगह मैंने बताया था या अधर एक्समेंस में डाल सकते हो या फिर purchase में add-on कर सकते हो इसक other expense और यहां पर है carriage amount कितने का है कितने carriage संट आलिश सो पचास के जले है इसके बात देखा जाये तो बच्चे क्या कहने तर मेरा वैसे ही करा था मैंने वैसे ही करा था ओके purchase में डे नागद बच्चे कुछ कह रहा है पर च्छे में कर दो कदो उपड़ दो कुछक में उफन ठोटल है को एक तो सेलेरी पे था और एक रेंट पे था तो वेजिस है तो वेजिस क्या है हमारा एक लाग पचास हजा तो इसके लिए नोट बना लींगे एम्प्लॉई बैनिफित नोट इंप्लोई रेनिफिट him क्या हो गयात बैनिफिट सर शेर क्या है यहाँत suspect le tecnología कितने रुपे था एक लाग सर इस पर अड़ेस्मेंट है अंदर रख लेता है और सैलरी देता है 37,500 अड़ेस्मेंट जो कहता है वो पता है किस पर है सैलरी के उपर है और वेजिस पर नहीं था तो सैलरी के उपर है 37,500 37,500 चलिए तिक मार्क लगाया नहीं लगाया लगा लेते हैं रेंट अदर एक्स्पेंस का पार्ट है 20,000 इस पर अड़ेस्मेंट है रेंट थोड़ा नीचे यहीं लिख लेते हैं और अंदर लिखेंगे 20,000 रेंट के बाद आ जाते हैं संड्री एक्स्पेंस 46,750 तो संड्री एक्स्पेंस 46,750 46,750 इसके बाद देखा जाए तो क्या है मारा डिसकाउंट अब डिसकाउंट को चेक करो कौन से वाला है रिसीव यानि अदर इंकम की बात है अदर इंकम अकेला यही है तो हम एक ही लिख देंगे 15,000 रुपे में अदर इंकम में कितने 15,000 चलिए आईए एक मार्ग लगा लगा दिया डिबेंचर इंट्रस ये किसका पाठ है फाइनेंस कोस्ट का इसके उपर चूकी अड्जश्मेंट है यूँ की अड्जश्मेंट इसलिए नोट बना लेंगे कैह हमारा फाइनेंस कोस्ट कितना दे रखा था दस हजार finance cost एक मिनिट note finance cost finance cost में interest कितना है interest amount 10,000 इसके बाद क्या कहानी होगा हम देखेंगे बाद में हाँ जी आपका discount कहा जाएगा discount क्योंकि credit में है income है तो other income का part माना जाएगा अगले point पे आ जाते है interim dividend interim dividend क्या होता है हमारा dividend जाता है हमारा दिमाग लगाओ दिमाग लगाओ reserve and surplus में से profit में से minus होता है interim dividend तो इसलिए मैं interim dividend के लिए एक बना लूँगा सबसे बड़ा note note reserve and surplus इसमें सबसे पहले क्या लेते हैं मैं अपने language में लिख रहा हूँ फिर हम क्या add कर देते हैं लेकिन आपने पता ही क्या लिखना है statement profit and loss last year और statement profit and loss current year मैं सिर्फ आपको याददास दिलाने के लिए नया पुराना सिखा रहा हूँ ठीक है न तो सर इसके बाद इसमें से जो total होता है यहां से minus होता है क्या इंट्रिम डिविडेंट कितने रुपे का था इंट्रिम डिविडेंट कितने का है भाई साब बस दस हजार रुपे इंट्रिम डिविडेंट कि अरे बाई साब पैंटालिस हजा रही है सही से देखो भाई इसके बाद अगले पॉइंट पे जाएं तो सर प्लस पुराना प्रॉफिट 75,000 75,000 यह है पुराना प्रॉफिट 75,000 इसके बाद डी आर आर यह भी रिजर्वेंट सर प्लस का पार्ट है 78,500 इसको थोड़ा दूर लिखेंगे डी आर आर 78,500 ततततर था तततर था 78,500 कुछ बच्चों को ना यह साइड वाला नहीं दिख रहा होगा मैं दिखा दूँआ चिंता मत करना इसके बाद है जनर रिजर्व 59,000 तो इसको तो हम अलग से भी लिखेंगे इसके बाद थोड़ा गैप देखें नहीं यहीं पे जनर रिजर्व जी यार्ट कितना 59,000 ठीक है जिनको नहीं दिख रहा ना साइड वाले कुछ बच्चे बोलेंगे सर मेरा नहीं दिख रहा है तो चिंता ना करो मैं थोड़ा साइज रिडियूस कर देते हैं आप नहीं तो फिर सोचते रोगे कब दिखाएंगे कब दिखाएंगे सवाल इतना असान है ना ये असान का चप्टर ही असान है ये भी हो गया ये भी हो गया प्लांट एड मसीनरी तो सर इसके उपर डेप्रीशेशन है तो क्या बना लेना चाहिए नोट का नाम क्या होगा नोट प्रॉपर्टी प्लांट एंड एक्विपमेंट पहला प्रॉइंट है प्लांट एंड मसीनरी कितने रुपे काय भी है भाई साहब एक लाख 45,000 एक लाख 45,000 इसके उपर अडज़िस्मेंट है तो तीन लाइन छोड़ना है आपको फिर है फरनीचर कितने का था 85,000 इसे भी टिक मार्क लगा लेते हैं पेटेंट पेटेंट तो हमारा इसके उपर अड़्जस्मेंट है इसलिए एक बनेगा इंटेंजीबल एसेट्स 24,000 का पेटेंट पेटेंट नोट इसमें आ जाएगा और यहां तो इंटेंजीबल आएगा इंटेंजीबल एसेट्स इसके बाद आएगा पेटेंट कितने रुपे 24,000 चलिए सर पेटेंट के बाद टेटर एड़्जस्मेंट है और क्रेडिटर पे नहीं है तो क्रेडिटर तो डारेक्ट लिख देते हैं ट्रेड पेवल में ऐसे क्रेडिटर और बिल्स रुसीवेवल बिद्स पेवल भीत अब तो नोट बनाना पड़ेगा अब नोट बनाना पड़ेगा तो मैं यहां बना लेता हूं नोट किसका कि अज़ेटर पेपो पहले ट्रेट्रेड रेसीवेबल ट्रेड रिसीवेबल इसमें क्या बनाओगे सर डेटर एक बना लेगे ट्रेड पेबल तो भाई साब यहां पे काम बनने वाला है नहीं अगले पेज जाना पड़ेगा चलिए चलते हैं तीन पेज पर थोड़ा काम बढ़े जाता हुआ है कुश्चन आप सभी के पास है और अल्डेटी कंटेंट में भी डाल दिया था जो मुझे बताया गया वो बता रहूं इतनी जगे की जुरत नहीं पड़ेगी फिर भी सेफ एंड साइट ले रहे हैं नोट ट्रेड पेवल यह रहा सीधी लाइन क्या लिखें सर इसमें ट्रेडिटर चलिए बताईए क्रेडिटर का अमाउंट 87 500 चलिए इसके बाद डेटर का भी अमाउंट बता दीजिए क्योंकि टिक तो उसी पर लगाया था 137 500 चलिए आ जाते हैं टिक देखो रूल ब्रेक नहीं करना मुझे पता है आगे मैं पूछ सकता था लेकिन पहले टिक लगा हूँ हूँ है बी आर बीपी 33 और 43 तो सर बी आर है 37,000 तो यहां नीचे लिखेंगे बी आर 43 43 अब या 33 और बीपी के लिए आगे चले जाएंगे बिल्स पेवल 43 चलिए आगे चले एडवांस इंकम टेक्स तो भाईया यह सीधा जाएगा शॉट्रम लोन एन एडवांस का पार्ट है यह तो सीधा मैं लिख देता हूँ शॉट्रम लोन एन एडवांस में यह आ जाएगा सर 39 500 49 500 रुपए अब यहां आगया कैश एट बैंक यानि कैश और कैश इकुलेंट इस पे अड़्जस्मेंट डिविडेंट पेड वाला लग जाता है तो कैश और कैश इकुलेंट बना लेते हैं नूट कैश और कैश इकुलेंट बताईए कैश कितना है चार लाग तीस अजार चलिए सर अब अड़्जस्मेंट डिके करके खतम करेंगा ओके चलिए इसको उपर कर दें थोड़ा चलो भाई चलो अड़्जस्मेंट दिखाना है इनको कुछ अड़्जस्मेंट अल्टर करूँगा नई वाली में अल्टर कर चुका हूं अल्टरी में देखें क्लोजिंग स्टाउक पूर लैक पॉर्टी थाउसन तो एक तो आ जाता है हमारा इन्वेंटरी में अकेला इसलिए चार चालिस और दूसरा चेंज इन स्टाउक तो चेंज इन स्टाउक में माइनस कर देंगे सबसे पहले यही था चार लाक चालिस हजार माइनस का पहला अरजस्मेंट डंजी डं अर्ट अर्जस्मेंट डं सेकंड अंदा क्लोजिंग डेट आउटसेंडिंग रेंट चार हजार एड आउटस्टेंडिंग आपका सेलरी 4500 तो एक और नोट बन जाएगा अदर करेंट लाइबिलिटी तो सबसे पहले रेंट में भी जोड देंगे और सेलरी में भी जोड देंगे तो आज आईए रेंट अदर एक्स्पेंस के अंदर होगा तो एड आउटस्टेंडिंग रेंट और सेलरी में जोड देंगे एड आउटस्टेंडिंग सेलरी अब बता दीजी आउटसेंडिंग सेलरी क्या है है रेंट कितना है और सेलरी कितना है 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 और इसका एक और नोट बनेगा अधर करेंट लाइबिलिटी अधर करेंट लाइबिलिटी नोट अधर करेंट लाइबिलिटी अधर करेंट लाइबिलिटी चलिए सर अधर करेंट लाइबिलिटी आउटस्टेंडिंग रेंट पेंतालिस सो आउटस्टेंडिंग सेलेरी पेंतालिस सो और यह है चार जा चलिए दो अड़्जस्मेंट डन कोई बच्चा ऐसा हो जिसे दोनों के अड़्जस्मेंट में कोई डाउट हो बता दीजी अभी दो अड़्जस्मेंट कर चुके हैं किसी को डाउट रापी ही लन है कि देखो आपका क्या है एडवांस एडवांस टेकस एडवांस को मतलब सरकार को तो advance दे रखा है तो इसलिए short term loan in advance में डाल देता है, यह अगली बार adjustment लग जाता है, बाकी आप बोलते हो ना, इसके उपर detailed discussion pending है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसमें ज्यादा बोलने से भी बच रहा हूं, क्योंकि आप starting में देखेंगे 10 year में ने, तो मैंने इसलिए के question डाले ह है, दूसरा और तीसरा position जो है, चीक है, सर अगला, half year due, debenture पे, तो सर debenture था कितने का, दो लाग का, दो लाग पे कितने percent, 10 percent, that is ब्याज बन रहा था, और आपने देखा कि 10,000 अल्रेडी paid कर रखा है, तो 10,000 क्या बनेगा, आउट्सेंडिंग समझ में आ रहा है, total कितना बनना था, 20, 20 में से 10 कर रहा था, तो आउट्सेंडिंग कितना हुआ, 10,000, तो 10,000 आउट्सेंडिंग दो जगे entry चली जाएगा ये, सर आउट्सेंडिंग इंट्रस कहां जाता है, finance cost के अंदर जाता है, और finance cost कहां है हमारा, ये रहा, plus outstanding interest, एक तो finance cost में चला गया, ये P&L में, एक liability में भी जाएगा, और liability में कहां जाएगा, other current liability, outstanding interest, चेक करो, यही लिखवाया था, क्या कुछ और लिखवाया थो नहीं था कहीं मैंने, चेक कर सकते हो, थोड़ी सी भी confusion, आप note निखा लिए, note के अंदर काफी हद तक मैंने कोसिस किये, कि जो चीज़े, usually use होती है, सब डाल दिया, बुक में ढूंडना पड़ेगा, अंजली, बुक में question ढूंडना पड़ेगा, मेरे को मुझे भी नहीं पता, मेरे को याद है कि लगबग ऐसा question देखा था, यही लिखा है जो मैंने किया, adjustment में, ठीक है, चलिए, अगले point पे आ जाते हैं, make provision doubtful debt, मज़े की बाद 2550 रुपे amount दे दिया, दो जगए entry, एक debtor से minus, एक other expense, तो चलिए सर, debtor से minus करते हैं, debtor से minus, provision, बाइस सो, पचास, दूसरा other expense में, other expense में, provision, for doubtful debts, कितने रुपे, बाइस सो, किसी को doubt यहां तक हो तो बता दो भाई, और मुझे नहीं लगता मेरी समस्ते कि इसमें कोई doubt होना चाहिए, कि विल्कुल वही चीज़े आ रही है बार-बार, depreciation plant and machine अभी पूछ लेंगे, 15%, 10% और 5%, चलिए, 15, 10, 5, तो PPE less depreciation 15%, less depreciation 10%, और यह कितना हैगा, 21, 750 और 1 less depreciation 5%, यह तीनों चला जाएगा, depreciation में तो एक note बना लेना चाहिए, note बना लिया, furniture 8500, depreciation on patent 1200 रुपे, ठीक है ना, फिर इन सभी को जोड़के लिख देंगे, ठीक है, चलिए, उसे, अगले point पर आ जाते हैं, क्या लिखता है, कहता है, अब इसके अंदर मैं कुछ बदलाव करने जा रहा हूं, जिस बदलाव को आपको समझना है, कहता है, दा director recommendation, इसे काट दिया गया है, इसे काट दिया गया, नहे वाले 10 येर में, अल्रेड़ी मैंने साइद काट दिया हूँ, इसे, है तो और भी कुछ चीज़े काटी होगे, डिरेक्टर recommendation की जग़ा पर दा डिरेक्टर चल जाएगा वैसे recommendation ऐसा नहीं है, कहता है, equity dividend 25% including interim dividend, कहने का मतलब भाया, equity पे जो dividend दिया जाएगा, वो 25% दिया जाएगा, अभी बताते हैं, equity पे जो dividend दिया जाएगा, इसे मिटा देते हैं, 25% दिया जाएगा, तो सर, equity जो था हमारा, कितना था equity, 5 लाग, और 5 लाग पे मैंने announcement कर दिया, 25% dividend, that is, एक लाग, 25,000, जिसमें से हम पहले ही dividend पेड कर चुके हैं, कुछ, कहता है, including interim dividend, यानि जो पहले दिया है, उस सब को मिला के, एक लाग, 25,000 होगा, समझना बात को, इसका मतलब, सर, यहाँ से माइनस, आप पहले से ही interim dividend दे चुके हूँ, कितने का दे चुके हैं, सर, इंटरिम dividend देखो ना, कितने का दे दिया है, देखो इदर आपने का दे दिया है, कितने का? 45,000, इसका मतलब, सर, 80,000 रुपे का और dividend देना है, fresh, 80,000 रुपे का और dividend देना है, fresh, इस adjustment को एक बार मैं यहां पर कुछ बात करना चाहूंगा सभी जवाब देंगे मेरा equity share capital है मान लेते हैं 10 लाग dividend जो देना है मान लो देना है मेरा 15% और interim dividend है interim dividend है मेरा 50,000 मुझे बताईए कि dividend जो है वो कितना होगा कौन बच्चा बताएगा dividend कितना paid होगा interim dividend मैंने लिख दिया है कितना लिखा है 50,000 कौन बताएगा dividend कितना paid होगा कौन बताएगा dividend कितना paid होगा यह concept नों पूरा एकी बार में खतम कितना होगा एक बच्चा बोल रहा 3500 चले इसे दस लाग कर देते हैं confusion नहों ठीक है दस लाग कर दिया गुन गुन का कहना है सर असी हजार payment कर दीजिए साथ लाग पचास हो जाएगा पंपनी तो डुबा दिया आपने डेड़ लाग फिर किसी का कहना है एक लाग चले हर किसी का अपनी opinion और कुछ बच्चों की मन के अंदर question मार तो भाईया जब ऐसे बोलता है डिविडेंट सिर्फ 15% इंट्रिम इसका मतलब होता है ये तो अलग मिलेगा और ये अलग मिलेगा यानि right answer is एक लाक पचास अजारा और ये पचास अजारा लग मैंने बोला था डिविडेंट और कितना देना होगा और पूछ रहा था मैं आपसे एक है चलिए एक और सवाल हो जाए एक और सवाल हो है चलो मैं यहां पर स्रिफ आपका कॉंसर्प बिल्डप कर रहा हूं कि माने लिजिए एकुटी शेयर क्यापटल अगें दस लाग का है कि इंट्रिम डिविडेंट मैंने दे रखा है पचास अजार का और डिविडेंट पेड है डिविडेंट पेड 15% excluding इंट्रिम डिविडेंट तो मुझे बताईए और कितना डिविडेंट देना होगा और कितना डिविडेंट देना होगा बाई जितने बच्चे लाइव फटा फट जवाब दे दिजिए बस गुन-गुन कहती है डेड़ लाक हेमान्शू एक लाक सार्थक डेड़ लाक भाई साब एक जवाब सुनोगे एक लाक सत्तावन हजार पांस रुफ है यह गणित से परे आंसर था यह जी हां सही जवाब है डेड़ लाक मैंने कहा कि जो मैं डे 15 परसेंट पर चेंट एक्स्क्लूडिंग इंट्रिम डिविडेंट एक्स्क्लूडिंग मतलब यह वाला तो मिलेगा इसके अलावा 15% मिलेगा इसका मतलब सही जवाब कितना होगा तेड़ लाक रुपए सही जवाब कितना होगा तेड़ लाक जिन बच्चों ने दिया एक और पॉइंट चलिए एक और पॉइंट अब देख सें कौन बच्चा कामियाब होता है मैंने कहा इकुटी शेयर कैपितल धाट द нॲाक इंट्रिम डिविडेंट ठाटीज्बच टिमुदिं ंंक्लुड़िंग में इंट्रिम सा दिविडेंट तो बताएं और कितना डिविडेंट कारूँगा और कितना डिविडेंट पेड करेंगे पचास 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 हर किसी का जवाब पचास एकदम सही यानि तोटल आप जो डिविडेंट पेड करना वाले हो तो एक लाख रुपे पेमिंट करने वालों या परसंटेज के माध्यम से मैं दस परसंट भी बोल सकता था लेकिन एक लाख रुपे इंक्लूडिंग इंट्रिम डिविडेंट है मतलब सर ये एक लाख रुपे में ये पिछला जोड करके होना चाहिए तो पचास पहले पेड कर चुके तो पचास और पेमिंट करना पड़ेगा सर यानि इसका मतलब आपको समझ में नहीं आया हो तो एक बार मैं नोटी बना देता हूं को मेरा मन कर रहे हैं डिविडेंट सर तीन तरीके से एक्जामनर आपको यहां घुमा सकता है तीन तरीके से सवाल पूच्छा जा सकता है नमबर वन है कि एक कुटी शेयर कैपिटल कि दस लाख कि इंट्रिम डिविडेंट एक लाख और मैंने कहाँ डिविडेंट पेड यह फाइनल डिविडेंट पंद्रा परसेंट आंसर एक्स्ट्रा डिविडेंट मतलब और एक्स्ट्रा का मतलब और एक्स्ट्रा डिविडेंट आंसर आएगा तेर लाख रुपे सेकिंड पॉइंट एक्स्ट्रा कापिटल दस लाख डिविडेंट एक लाख इंट्रिम है यह Interim Dividend है Final Dividend Final Dividend 15% Excluding Interim Dividend Answer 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 10,000,000 और Paid करेंगे Third Point Equity Share Capital या मैं थोड़ी मेहनत कम करूँ Third Point Same Question तो Sir Answer Same बस एक सब्द को change Including Answer पचास अज़ार Answer तो तब भी अलग से देना ही देना है जहां including बोला हो तो वहां adjustment minus plus करके करते हैं तो मेरे वाले सवाल में भीया आप मुझे बताईए कहता है के 25% dividend paid करेंगे और including interim dividend की भी बात कर रहा है तो मैंने यहां पर सवाल के अंदर यहां मिटा देता हूँ मैं अब मुझे जवाब दीजिए कि मैं कितना pay करूँगा मेरा equity share capital सर्फ पांच लाग है और इसके उपर 25% dividend है that is हमारा बनेगा एक लाख 25,000 कौन बच्चा बताएगा के मुझे और dividend कितना paid करना होगा और dividend कितना paid करना होगा कौन बताएगा बताईए सवाल आपके सामने मैं हट जाता हूँ 80,000, 80,000, 80,000, 80,000 और 80,000 यानि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को समझ में आ गया क्या करना है 80,000 इसलिए सिर्फ इतने छोटे से point के लिए हमने थोड़ा सा समय लगाया लेकिन clear हो गया यानि सर 80,000 की adjustment लगानी होगी 80,000 और paid करना होगा तो दो जगाए entry जाएगा adjustment वाले का कहां एक तो reserve and surplus से minus cash and cash equivalent से minus 10 year के अंदर थोड़ा error है यहाँ पे क्या error रह गया कि मैंने short term provision में दिखा दिया ठीक है तो यह चला जाएगा reserve and surplus में 80,000 आपने बता दिया तो हम मैं कुछ करी नहीं रहा लेकिन फिर भी कुछ बच्चों सोच रहोंगे कैसे जवाब दिया 80,000 तो भईया 45,000 interim dividend minus कर दो interim dividend इस तरीके से सारे बच्चों ने जवाब दिया 80,000 तो चलिए सर इसके दो जग़े treatment दो जग़े कहां कहां treatment एक minus हो जाएगा reserve and surplus में से dividend कितने रुपे 80,000 दूसरा cash and cash equivalent में से आज़े यह सर cash and cash equivalent minus 80,000 लीजिये जी adjustment done अगले adjustment की तरफ चलते हैं एक पेज बीच में extra आगे ना अगले adjustment की तरफ चलते हैं कहता है 10% transfer करना है journalism है यह तो सबसे last में होगा है ना transfer 11,525 DRR reserve में 11,525 diventure redemption reserve में transfer करना है तो क्या करें सर तो सेम जैसे general reserve वाला point होता था वैसे ही करेंगे तो मैं यहां से minus कर दूँगा सर DRR कितने 11,525 रुपए और सर DRR के अंदर वापसी से और सर मैं DRR में वापसी add कर दूँगा और DRR में वापस एड़ कर दूँगा नियू 11,525 और यह पहले पुराने वाला था 78,500 तो कुछ बच्चे यह ना सोचे के हम यह continue है यह तो यहीं खतम इसकी कहानी उपर वाले की खतम नीचे वाली की अगली यानि जैसे general reserve यहां से minus करते थे फिर वापस DRR में add कर देते थे सेम DRR की बात बोला तो DRR फिर यहां से minus करेंगे और वापस यहीं add हो जाएगा यह reserve का पैसा होता है जो हमें profit में से निकाल के reserve में डालना है तो भाया यहां से यहां तक का जो area है ने यह area यह profit है इससे निकाल दिया और यह reserve बनाए जा रहे है तो इसमें डाल दिया फिर इसी बात इसको थोड़ा और clean करने के लिए मैं अलग कर देता हूं थोड़ा चलिए सर profit and loss तो सबसे last में होगा न कहता है corporate dividend tax नई वाले में यह हटा दिया गया है क्योंकि था ही नहीं पुराने वाले बच्चों को दिखेगा तो इसे काट दे corporate dividend tax काट दें इसे तो मैं उन सभी बच्चों को कहना चाहूंगा कि वह यह फ्लेवस इतनी जल्दी जल्दी revise कर रहे हैं do-o वाले चलो कोई नहीं आपको पता तो चल गया नई वाले में है क्या चेक करके बताओ नई वाले में हटा दिया हम ले पुराने वाले में था तो पुराने आले बच्शे की परिषाने बसी चप्टर में बदलाव है और बाकी किसी चप्टर में कहीं सोचते है यार पुराना ले लिया क्या करेंगा श चैप्टर में चेंजेश हुआ है कि नोट मैं इसका कोई नोट नुहीं इसका नुट नंबर वन इसका कोई नुट नुट नंबर दो अधर कारंट यह डारेक्ट ATHER North टis में इसका नोट नमबर पांच इसका छे इन्वेंट्री है ने इसका साथ इसका आठ इसका है नी अधर्था नी आठ के बाद इसका है नी इसका है नी इसका है नी इसका नो इसका दस इसका ग्यारा इसका बारा इसका तेरा इसका चौदा और तो कुछ है चलिए हैं, टोटलिंग का प्रोसेस, माइनस प्लस फटा फट से निकाल लिजिए कैलकुलेटर, 3,75,44, माइनस, माइनस 65,000 बोला, किस नोट में जाएगा, नोट इन्वेंटरी 10, 65,000 माइनस, साथ के साथ लिखता जा रहा हूं, अगला क्या आएगा, 9,25, माइनस 50, 8, 75,000, प कितना आसान है, एंप्लॉई बेनिफिट कौन सा नोट है भाई, 11 है तेरा नंबर, चलिए सर, 1,500,000, 1,92,000, चलिए आजाए, 1,92,000, इसके बाद अगला फाइनस कॉस, भाई, तेरा क्या है नंबर, 12,20,000, और आजा भाई, 20,000, इसके बाद इधर आजेते हैं, अदर एक्स्पेंस, अदर एक्स्पेंस, 47,50, और 24,000, त्रिपल सेवन, यही है ना, चेक करना, पचास, तेरा भाई, नोट नंबर, 14, चेक करो, यही है, ट्रिपल सेवन, पचास, ला, ट्रिपल सेवन, पचास, चलिए सर, यह भी डट, ठिक भी मार देते हैं, डट, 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 इसे बाद में, पीछे जाना पड़ेगा न, इसे भी पीछे जाना पड़ेगा, चलिए अब इसका भी कर लेते हैं टेंजिबल कितना आएगा 24,000 में से जाएगा 22,800 आ जाते हैं 22,800 नोट नमबर क्या था वो देखते लिख लेंगे भाई तु बीच में क्यों आ जाता है 22,800 ये रहा 22,000 नोट नमबर छे नोट नमबर छे ठीक है PPE नोट नमबर पांच एक लाख पेंतालिस है नहीं माइन से तई से करेंगे ना एक तेइस दो सो पचास है ना और ये चिएत्तर अब टोटल एक निन्यानवे साथ सो पचास एक निन्यानवे साथ सो पचास PPE एक निन्यानवे साथ सो पचास एक निन्यानवे साथ सो पचास शलियो सर अगला पॉइंट Reserve and Surplus तो last में जाएगा ठेक है न Trade Receivable 1.37 500 2.50 1.35 2.50 और 33,000 और 33,000 1.68 2.50 Trade Receivable 1.68 2.50 Trade Receivable Note No.7 1.68 2.50 Note No.7 Note No.7 चलिए ये भी डन ये भी डन आगे आ जाते हैं Trade Payable 87 84,000 1.30 500 1.30 500 Note No.2 क्या है? 1.30 500 Note No.2 1.30 500 Note No.2 Note No.2 3.50 पचास हजार नोट नमबर आठ एक दो तीन को सर्णोट नमबर आठ नोट नमबर आठ अधर लाइवलिटी कि इस चार हजार 4510 फडर 18,500 हो नोट नमबर अठारा हजार पांसो अधर नहीं क्या था यह अधर करेंट लाइबिलिटी अठारा हजार पांसो नोट नमबर तीन एक दो तीन नोट नमबर तीन बहुत हैवी फाइल होगे स्लो काम कर रहा है अब इसके बाद 31,450 नोट नमबर डेप्रिशेशन का क्या था एक दो एक ही था भाई डेप्रिशेशन का नोट नमबर सर्थ 13 क्या था 31 नोट नमबर 13 डाल देते हैं चलो 13 अब बस इसका टोटल टोटल इंकम 14,15,000 अरे ये क्या आगया चलिए भाई यहां क्या हो गया इसका टोटल 8,75 माइनस 65,000 प्लस 192 प्लस 20 एक तिस चाथ सो पचास एक तो तीन पचास ग्यारा लाग एक तिस हजाद तो सो माइनस अठाइस अरे तिस सो फिफ्टी परसंट टेक्स है तो फिफ्टी परसंट 141900 माइनस 141900 करेंट येर का प्रॉफिट चेक कर आंसर चेक कर सकते हैं आंसर में कोई कमी नहीं होगी 141900 141900 अब इसको सॉल्व करते हैं पिछहत्तर हजार 141900 और इस 75,000 141900 माइनस 45,000 माइनस 80,000 माइनस 11 1525 अभी तो एक भी चीज और माइनस होगा क्या जन्नर रिसर्व कितने परसंट था 10% का सर किसका 10% करेंट येर के प्रॉफिट का 10% अरे तो करेंट येर का प्रॉफिट का 10% निकाले तो 141900 तो क्या आगया भाई 45 आप भी कैल्कुलेट करना मेरे से गलती हो सकती है 66185 ठीक है और यहां जी आर एड हो जाएगा नियू 59,000 प्लस 14190 फिरतालिस एक्सोनब्य पर इतियत्तर एक्सोनब्य अब इन तीनों का जोड जाएगा यहांसाट एक्सोनब्यस नाइड डबल जीरो टूफाइग यहत्तर एक्सोनब्य बाईस चुराणवे सो नोट नमबर टू बाईस चुराणवे सो एक है सर बाईस तू लेक्ट ट्वेंटीनाइन थाउजन फोर हंड़ इसको हम नाम देंगे नोट नमबर वन चलिए सर अब इसके बाद हमारा जो टेक्स है टेक्स की भी तो एंट्री करनी है टेक्स कितने का निकला था 141900 141900 141900 अब भाई साब अब सबसे मुश्किल घड़ी यही है चलिए पांच लाग यह आगया बारा बीस तीन सो चलिए बारा बीस और इसमें लड़ाई में हम जीदे गए नए वाले टैनियर में चेक कर लिजे बैलिन सीट के टूटल में फरक रहेगा क्योंकि एक अड़िजस्मेंट हमने शॉट टरम प्रोविजन डाल दिया बाकि नेट प्रॉफिट बिल्कुल करेक्ट है उसमें चेंज़स नहीं होगा कोई जी टेक है बाई साब किसी को दिक्कत सर एक बार तेरा लाग बैलिन शीट है इस बार भी अरे भारत नहीं भावेश मैंने कहा कि जो टैनियर के अंदर है न हमने प्रोविजन पो टेक्स को कैश में माइनस करना चाहिए था लेकिन दिमाग से जल्दी जल्दी में बनाने के चक्तर में हमने कैश में से माइनस नहीं किया उसे प्रोविजन पो टेक्स में ढाल दिया है इस वज़े से आंसर में बैलिन शीट के टोटलिंग में फरका आएगा अगर बोलेगा से सर अगर हम 10 year से करे तो क्या number मिलेगा मैं को 1 नहीं मिलेगा तो जो correction कराना है वो तो मैं कराई रहा हूँ तो आपको चिंता क्या करना है ठीक है किसी को कोई doubt कोई दिक्कत कोई परिशानी हो तो बता दे कह रहे हैं सर 2550 होगा provision for other expense provision में 2550 होगा 2550 बच्चे कह रहे हैं किसने गलती करवाई 2550 देखने क्या लिखा है ये देखो एक बच्चे ने देखो गलती पकड़ ले सर ये 2550 होगा और इस गलती को करने की वजह से आपके दिमाग में एक दिमाग के अंदर एक question mark raise होगा सर अगर 2550 था तब match कैसे हुआ आपका तो देखो ऐसे exam में भी होता है तेरा balance sheet match हाँ मेरा match लेकिन है क्या ये गलत क्योंकि आपने डैबिड और credit में दोनों same impact लिया है इधर भी आपने 2250 लिया है और इधर भी आपने कितना लिया है 2250 का same impact लेने की वजह से आपका balance sheet टैली होना तैह है तो आप सभी क्या करेंगे एक बार मैंने ये question कर लिया अब ये आपकी duty दे देता हूँ कि इसको दुबारा question जो भी बच्चा करेगा न वो 2550 से करके टैली करना किससे 2550 सर तो फिर हमारा net profit भी गलत आ रहा हुआ जी हाँ आप देखो इसके कहां कहां इसके परिनाम आएंगे other expense गलत आएगा net profit गलत आएगा provision for tax गलत आएगा हमारा आप बोलोगा सर एक गलती के कितने नंबर कटेंगे अब चेक करते जाना net profit गलत profit before tax गलत profit after tax गलत tax गलत balance sheet गलत तो दे कहां नंबर तो एक छोटी से mistake की वैसे इतने सारे गलती है तो चार पांच नंबर देंगे पंद्रा में साथ को तो इसलिए क्या सभी बच्चे ये बोल रहे हैं कि मैं ये कर पाऊंगा और यहां भी क्या लेना है 2550 क्यूंकि मैं इतना सारा change करूंगा तो बहुत changes हो जाएगा आप कर लेंगे क्या इसको बता दीजा फटा-फट बच्चे कह रहे हैं ये चैप्टर गलत भावेश कर रहे था मैं बहुत देड़ से बता रहा था आप देखी नहीं रहे थे अच्छा कमेंट इतने सारे आते जा रहे थे उपर उपर जा रहा था चलिए कोई बात नहीं आप इसे कर पाएंगे जो मैंने correction लगाया है चलिए ठीक है डन